समी करण और सर्व समी का क्यूं यही ना इसमें थोड़ा सा मुझे लगता है मैंने आपको उल्टा बताया था क्या गाना सुन लिया आप लोगोंने कौन कौन सुना था बैया अच्छा वो कौन सा गाना था अच्छा है आप लोगोंने सुन लिया सर्व समी का क्या मैंने इसमें आपको एक बात बताया था कि यह जो समी करण है ना इन दोनों में अंतर बताया था एक बहुत अच्छा कल मैंने दो वर्ड लिखा था अगर आप लोगोंने देखा होगा जो कल जुड़े थे जी अब वी तो मैंने कहा था कि कुछ ऐसे होते हैं भाईया जो एक के लिए समर्पित होते हैं कुछ ऐसे होते हैं जितने मिल जाए सब के लिए समर्पित होते हैं इसमें क्या है इधर देखिए जो समीकरण होता है यह किसी एक निश्चित रासी के लिए ही सटिस्फाइड होता है है सब समिक chased सब के लिए होती है मतलब बब क्याना में इनके जो ईचरपद सब के लिए सब के TS यह कैसे देखा था टाना दिख्यष एजैसे अकर मैंने समीकरन लिखा यक्ष का स्कॉयर फ्लस फ्लस फाइव कि बराबर कर नख़ तो देखो भाई यहां पर यक्स का कोई एक निश्चित मान होगा उसको रखने पर यह दोनों पक्ष बराबर होंगे मैंने कल बताया था ना आपको जो लोग देखे थे अच्छी बात है आप आज दूबार नहीं बताने वाला हूं समझो यानि यह इतना लायल इतना वफ़ादार इतना समझदार है कि इसका केवल एक ही बैलू हो सकती है एक से अधिक नहीं हो सकती है लेकिन इधर सर्वसमिका म ठीक है इक्वल यक्स का स्कॉयर प्लस एक इसमें आप यक्स का कोई भी मान रखो सब बराबर मतलब कुछ भी हो सब हजम है इसमें समझ रहो करके देख लो इसमें यक्स का कोई भी मान रख दोगे यह किसी भी बैलू के लिए सटिसफाइड है कुछ भी रखो इसमें लेकि पूरी तरह से क्या है पति वरता है और पतनी वरता है समझ रहो कि नहीं एकदम हंड़ेट पर्थेंट दूद का दुला हुआ चलो दिखाते हैं कैसे कि इसमें only only एक वैलू आप रख सकते हो यक्स की जिसके लिए दोनों पक्ष बराबर होंगे इसमें आप कुछ भी रख सकते हो इसकी पूरी समझ के लिए आप कल वाली कलास देखना जो नहीं देखें तब बहतर समझ में आएगा क्योंकि आज मैं उतना जदा फिर नहीं बोलूंगा वह बाते ही थोड़ा साजी प्राइब के लगती है आप देखो कैसे अगर मैंने इसम स्कमान एक रख तो क्या आएगा यसा बराबर एक रखने पर नहीं नहीं को सटिस्वाइट नहीं कर रहा इसका मान नहीं हो सकता है नहीं हो सकता है लेकिन इसमें इसमें तो कुछ भी देखो वन रखो इसमें यक्स की जगा पे वन रखो वन का स्क्वाइर प्लस वन यह वन का मल्टीपल करोगे अंदर में वन हो जाएगा प्लस इसमें करोगे वन हो जाएगा यह वन प्लस वन बोलो बराबर हुआ कि नहीं हुआ कि नहीं हुआ न इसमें एक एमान होगा जो दोनों पक्छ को संतुष्ट करेगा उसके अलावा दूसरा कोई हो इनी सकता है बिद्वान जन्नम जन्नम का साथ आ हमारा तुमा और गाना सुनेरर पुराणे जमाने ब करलाग इसमें कुछ हैंसा ही लागू आ को इसमें अगर हम यक्स कमान तीन रख एगा से दो दो नहीं रखें घошी करें देखो यक्स तीन रख यह 9 प्लूसगमाच बड़ाबर नौ यह 14 does not equal 9, बराबर नहीं है न, बोलो नहीं बराबर न, लेकिन इनमें रखो, इनमें सब बराबर हो जायेगा, मैंने आपको कल ही बताया था, कि जो सर्वसमिका होती है, वो अग्यात बैलू के किसी भी मान के लिए संतुष्ठ होती है, इसमें आप कोई भी मान रख सकते हो, सब सब एसेप्टेड है, समझ रहे हो, यह वो होते हैं जो कहते हैं न, हर किसी के होने वाले होते हैं, समझ रहे हो, इसमें कोई भी मान रख दो, सब आ सकता है, जैसे देखो, तीन रखना है न, यक्स की जगा पे तीन रखी है, यह तीन का स्क्वायर प्लस तीन, यह हो जाएग बोलो हो रहा है कि नहीं बराबर हो रहा है कि नहीं इसमें सिर्फ यक्स का एक मान होगा जो दोनों पक्ष को बराबर करेगा बताओ कौन सा समी करण में यही एक सबसे बड़ा मूल मंत्र है आप सीख जाओ समी करण अग्यात रासी के किसी एक मान के लिए संतुष्ट होता है लेकिन सर्व समी का अग्यात रासी के कोई भी मान के लिए संतुष्ट हो जाती है बई हो जाता है और हो जाती है दोनों के नामी से अस्पष सब्सक्राइब करें तो यह आइस्क्रीम खाया आपको नहीं दिया तो मैं क्या करूं उसमें मैं आइस्क्रीम दिलाने आउँ आप लोग समझे अपना लपड़ा हमारे खोपड़ी पर मतला यह सब का बात ठीक है यह लोग अपनी सारी बाते मुझे सेयर करके ना परिसान कर देते हैं वही अपनी बात अपने पास रखो जाके आप लडाई करो इसमें यक्स का मान दो रखिये यह दो का इसक्वायर प्लस 5 इक्ल नाइन यह 4 प्लस 5 इक्ल नाइन नाइन इक्ल नाइन यानि यक्स के मान 2 के लिए ये समीकरण क्या है सटिस्फाइड है दोनों पक्ष बराबर है बाकी आप इसमें भी रख दो 2 तो इसमें ये भी एसेप्ट हो जाएगा कुछ भी रखो इसमें ये 2 का स्कॉाइर प्लस 2 ये 2 दुना 4 प्लस 2 इक्वाल ये 4 प्लस 2 6 बराबर 6 बोदो सापधको समझ में आ गया ना आ गया समझ में यानि समीकरण वो है जो अग्यातरासी के किसी एक मान के लिए संतुष्ठ होता है जबकि सर्वसमिका वो झाल सी किसी एक मान मतलब किसी भी मान के लिए हर एक मान के लिए सटिस्फाइड होती है बस इतना अंतर है बाकी हम बढ़ते हैं अब आगे आगे बढ़ते हैं सुनिये अब लिखिए कल मैंने आपको समीकरण का परकार बताया था ना उपासना परजापती जी विमलेस राज इमरान सुलेमानी जो जुड़े हैं टाइम से जुड़िये कलास में समय से आईये ठीक है अधा गंटा बाद नहीं सारी मज़ा वाली बात तो निकली गई आप बीच में का करो गया कि आप लोगों में से कोई सर्बसमिका का एक्जामपल बताएगा बोलिये कोई सर्बसमिका का एक्जामपल बताएगा कि नहीं आप कोई भी बताओ एक जल्दी से फिर आगे बढ़ें हम कुछ और करें मैं एक टॉपिक डिटियल में पढ़ाओंगा पहले आप दोनों में अंतर समझ जाओ बस आज आज के बाद जिससे दुबारा ना पूछना पड़े आपको भूले ना इफ लिए कल मैंने आपको एक प्राजेवकर यह ऐक जामप़ दीया था यह एंक कि इससे आज कल हर कोई परचित होगा कोई नई आप बताया था इंघ्र होते हैं न Sevड वालो य होते हैं और कुछ ङई स्पल सा है समझ गए ना कि नहीं कि फीजा खान ने बताया बहुत अच्छे फीजा खान बेरी गूड हां सही है कि यह बिल्खुल कि एक और बता दें काथ दो चलिए सुनिये जैसे देखिए समी करण में जैसे मान लीजी मैंने एक और ले लिया वाई का स्कॉर माइनस का फाइव 44 यह क्या है एक equation है यह वाई के किसी एक मान के लिए ही satisfied होगा मतलब वाई का कोई एक ही मान होगा जो इस समी करण के लिए suitable होगा लेकिन अगर मैं एक सर्वसामिका रख दूँ जैसे कि देखिए हां बहुत अच्छे मिष्टर एक काई स्कॉर माइनस का बी काई स्कॉर एक प्लस बी और ए माइनस बी भी एक सर्वसामिका है बिल्कुल आपने सही कहा इसमें यक्स सुरी देखो यहां पर वाई है यहां प हमें आपने इसका तो मतलब लग जा रहा है को एक जैसे बना दे रहा हूं सुनो है यह यह वाई का स्कॉर मायनस का स्कॉर इक्वल वाई प्लस वन और वाई माइनस वन आप देखो भाई यह समिकरन है इसमें यक्स का कोई भी मान सविकार नहीं है और यह सर्व समिका है तो थोड़ा उल््टा बोल रहा हूं यकसनी wai ठीक है why इसमें का कोई भी मानस अभीकार नहीं है मतलब्स हर एक मानस भीकार नहीं है लेकिन इसमें वाई का कोई भी मान रख दो दोनों पक्ष बराबर होगा मैंने कल आपको यह पताया था ना कि कुछ लोग परसनल जिंदगी में भी ऐसे होते हैं जो सब के होने की कोशिस करते हैं वो किसी के भी नहीं हो पाते हैं और जो किसी एक के होते हैं वो सब के हो जाते हैं तो कुछ ऐसे कंडिसन है इसमें समझ रहे हो ना आओ देखो मैं बताता हूं इसमें वाई का कौन सा मान रखें कि दोनों पक्ष बराबर आए रखे देखो वाई का मान एक रखने पर तो यह वन का स्कॉायर माइनस 5 इक्वाल 44 तो 1-5 इक्वाल 44 माइनस का 4 इक्वाल 44 यानि हम कह सकते हैं कि वाई का मान एक नहीं हो सकता इसमें नहीं हो सकता बिल्कुल नहीं हो सकता है इसमें वाई का मान एक रखो तो एक का स्कॉायर माइनस एक का स्कॉायर इक्वाल 1 प्लस 1 और यह 1-1 ठीक है यह 1 का स्कुराइर 1 का स्कुराइर 1 माइनस 1 इक्वल 112 इन टू यह भाईया हो जाएगा जीरो यह जीरो बराबर जीरो देखो इसमें यह भी सोविकार हो गया ना मैंने कहा ना यह ऐसे प्राणी है इनकी लाइफ में जो भी आए सब एसेप्टेड है समझे रहे हो ना अभी मैंने कल एक बड़ा जीव टाइप का एक्जमपल ऐसे बताया था ना कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके जीमन में जो भ के लिए नहीं होते हैं यह किसी एक के लिए होते हैं यह सब के लिए होते हैं इसमें कोई भी मान रख दो आप वाई का कोई भी मान रख दो दोनों पक्ष हमेशा बराबर आएगा लेकिन इसमें सिर्फ एक मान होगा कोई जो खोजना पड़ेगा और वो जब मिलेगा तभी यह दोनों पक्ष बराबर होगा अन्यथा बराबर नहीं होगा है है अक्ундसेयरीन चलों गए कि अब इसमें वाइब कि अमान मुझे अदुन कोई इसका रियल वाला मान खोच सकता है जिसके लिए यह बराबर है पताई ये ये किसके लिए इंतजार में है जरा बताओ तो आप लोग वाई कमान इसमें दो रखो तो ये हो जाएगा दो का स्क्वाइर हमें लग रहा है आज वो भी देख रही है का मने मन गरिया रही कह रही देखो मेरी बुराई हो रही ये देखो 4 हो जायागा माइनस 5 इकोल 44 माइनस 1 इकोल 44 देखो 1 रखने पर भी और 2 रखने पर भी इसमें दोनों पक्ष बराबर नहीं आया है ना दोनों पक्ष बराबर नहीं आया लेकिन इसमें रखके देखो इसमें रखके देखो भाई इसमें सब accepted है समझ रहे हो इसमें कुछ भी रखतो तुम दोनों पक्ष हमेशा बराबर आएगा जैसे मैंने आपको कल एक्जामपल बताया था कभी भूलना नहीं अभी एक्जामपल समी करण और सरवसमी कावाला एक्जामपल कभी भूलना नहीं जैसे एक चोटा समय और इसमें एक्जामपल जोड़ दूँ मान लीजिए देखिए एकर लोग का एक्जामपल देने पर लोगों को बुरा लगता है इसलिए मैं बता रहा हूं आप लेते हैं कि आप एक गल्स हैं आप क्लास में पढ़ते हैं साथ में बॉइज बी यहीं सब लोग है बहुत सारे लोग हैं और वहां से आपने क्या किया कुछ बॉयज के नंबर लेके आये बई कि चलो आज हम फ्रेंड बनाएंगे इन लोगों को उसमें से कोई भी लेके कि आए वन्टु आल मैं यह नाम किसी का नहीं बोलूंगा दो का लेक्जिया है मानलो ठीक है और कितने लोगव होने लेकर आया मानलो सात लड़कियों ने राया दो लड़कों का नंबर अब भाई सातों ने फोन किया दोनों को बारी बारी एक सब को एसेप्ट करते चल गए ह और एक दूसरा वाला नहीं मेरे पार टाइम नहीं मेरे कोई और भी है समझ रहे हो तो यह कौन है यह सब एसेप्टेड करने वाले हैं और यह इधर नहीं सिर्फ एक के लिए समझ गये ना अब नहीं बूलना कभी से अब मैंने एक जाम पर थोड़ा उल्टा बताया है अक्सर ऐसा होता कम है इसलिए बताया जिससे लोग खुश हो जाया थोड़ा नाराज ना हो इसमें वाई कमान तीन रखो कमान तीन रखिये इसमें इसमें तीन रखके देखिये तो भाई तीन रखो गए तो यह 3 का स्क्वायर माइनस 5 इकवार 44 यह 9 माइनस 5 इकवार 44 यह देखो 4 इकवार 44 यह बडाबर नहीं आया यनि इसके लिए भी यह गलत है यह फोर के लिए भी एसेप्टेड नहीं है लेकिन इसमें रखके देखो इसमें रखके देखो इसमें सबसेप्टेड है मैंने बताया ना अभी एक्जांपल सातों वाला अब वहां ब्वाएज की जगा पर गल्स कर लो बात सीधी हो जा जो मैं बताया था भी ठीक है यहाँ पर तीन रखो वाई कमान तीन रखने पर तीन प्लस एक और यह तीन माइनस एक यह नव हो जाएगा माइनस एक वन यह फोर और यह इंटू टू तैको एट और यह चार दुना आठ बराबर आया ना बोलो बराबर आया ना अब इसमें भाई कोई भी मान तुम रख लो समीकरण में सिर्फ एक ऐसा मान होगा जिसके लिए वो बराबर आएगा लेकिन सर्व समीका में कोई भी मान तुम रख दो उल्टा फिद्धा टेढ़ा मेड़ा अच्छा खराब सब बराबर होगा अब समझे नहीं तो इसके आगे आपको सीधे प्रभू समझाएंगे अब नहीं बताऊंगा मैं मैंने इतना ऐसा ऐसा एक्जामपल दिया कि लोगों को भूलेगा नहीं जामपल तो नहीं भूलेगा मैत भले बूल जाए कि यादो जी एक है कह रहे हैं आगे भी बढ़ें ज्यादा आगे ना बढ़ो भई चलिए तो इसको मिटा दें हो गया आप लोग सीख गए अब अब अगर सीख गए हो इतने ही इमानदार हो तो अब यह बताओ इसमें अब लोग समीकरण है कि सर्वसामिका है एक अब मैत में में बात करना तो किने लोग इक्र में कितने लोगिकष इसमें चाहिए कहीं भी मिल रहा हो मुख तुमें लेना चाहिए एक्सपिरियांस अब कोई नहीं बोलेगा तो अब हेडिंग डालिए अब यह सब समीकरन वाले हो गए सर्वसमीका वाला कोई नहीं बचाया अब अब यह ना आप लोग अपने कलास में जा करके पहली बुझाना अपने फ्रेंड लोग में फिर वाद में उसको मतलब बताना देखो इधर साइड में समझो हम तो भाई सर्वसमीका वाले में हैं समझ रहे हो ना चलो देखो आप समीकरन के परकार अयसा नहीं है कि समीकरन में सब साही ही होते हैं इसमें भी परकार है समीकरन के परकार लिखिए टाइप आफ एक्वेशन अभी रोना भी पड़ेगा मैंने जूट बोल रहे हैं मुझे पता है सब जूट बोल रहे हैं मैंने एक्जांपल जो बताया सही बताया था लेकिन ज्यादा हो रहा है आप चलो पढ़ाई बात करते हैं सर्वसमीकरन नमबर एक लिखिए सरल समीकरन दुगात समीकरन मुख्धा चार प्रकार के होते हैं सरल समीकरन दुगात समीकरन हाँ एक चीज़ और मैं थोड़ा छोड़ दिया जो अभी हम लेके समीकरन चल रहे थे उसमें एक्जेक्ट मान साथ होगा ठीक है समीकरन को सटिसफाइड करने के लिए जो बैलू थी उसकी सेबन थी ना एक कम ना एक ज़्यादा याद रखना उसको कर लेना चाहिए ठीक है क्या होगा भाई यह साथ होगा साथ सेबन अभी जो मैंने लिखा था इक्वेशन आडेंटी तिंचा ट्राई किया था उसमें सही मान साथ होगा सेबन सेबन रखोगे दुनों बराबर जाएगा अगला क्या इसमें घात समीकरण फिर घात समीकरण और यह यन घात समीकरण इसे बोल सकते हो अगर तीन से अधिक हो गया थो यन घात समीकरण ठीक है आप सुनिए समीकरण में कैसे पहचानेंगे कि सरल समीकरण है इन्हें लीनियर इक्वेशन बोलते हैं क्या बोलते हैं लीनियर इक्वेशन बोलते हैं इंगलिस में इंगलिस में भी बताना जरूरी है क्या क्या कह रहा हूं आप लोग इंगलीस में बताना चाहिए तो लिख लो चाहें तो linear equation बोलते हैं इसे कात्यों एक ऐसा equation जिसकी घात एक हो maximum power 1 हो उसे क्या बोलते हैं linear equation बोलते हैं जैसे example के लिए सबसे पहले मैं यही बता रहा हूं जैसे 7x plus 5 equal 9 यह एक linear equation है ठीक है क्या है यह सदल समिक करण है एक और भी देख लो जैसे मानलो 5 b minus 3 equal 0 यह भी एक linear equation है क्या आप में से कोई भी एक linear equation का example अपनी तरफ से बना के बताएगा बटाओ सालनी सर्मा जी बहुत सही है very good सालनी सर्मा सालनी उपद्ध है सालनी बिसकर्मा और सालनी मिस्रा कौन है वह चार-पांच लोग एक ही नाम से हैं तो मैं एक ही नाम बोलूँगा सभी लोग समझ जाना अपने अपने लिए लडाई नहीं करना आपस में वैसे यह नाम बहुत मतलब आगे क्या बोलूँ में बहुत मतलब अजीब टाइप का मतलब मतलब मैं लाश्ट में बताऊंगा क्या इसना का मतलब क्या है मैं क्यूं बोला ऐसा और तूफान वचाने वाले लोग होते हैं इस नाम के बस इतना जाने लोग चलो यह समझे अभी दर समझे इसका एक्जम्पल आप लोग बताते जाना दुगात समी करन इसे क्वाड्रेटिक की कोईशन बोलते हैं ना क्या बोलते हैं क्वाड्रेटिक की कोईशन बोलते हैं इसमें तमी करन की जो घात होती हो मैक्सिमम दो होती है दो से ज्यादा नहीं होने चाहिए ठीक है जैसे देखो यक्स का स्कॉयर प्लस फाइफ इक्वाल नाइन कुल मिला करके आप यह जान लो भाई इसमें जो मैक्सिमम पावार हो वो दो होनी चाहिए बस सिर्फ दो होनी चाहिए दो से जादा नहीं जैसे एक इक्जामपल यह हो गया एक मान लो वाई का स्कॉयर प्लस वन इक्वाल वाई यह भी आपका दुभाद समीकरण हो गया थीक है यक्स का स्कॉायर प्लस फोर एक्स प्लस फोर इक्वल जीरो यह भी आपका दुघात समीकरण हो पहले आप समझे लो समीकरण कितने परकार के होते हैं वो एक्जाम्पल के साथ फिर आगे बढ़ेंगे अगला है तिर घात समीकरण मिस्र घात क्या है भी दुघात में और होता है मिस्र घात समीकरण तब उसे ए networks Each minute कि अर्चीज में आजकल सुध और सुध होता है आपने देख्वा होगा मिलता है न तो उसमें लिखा रहता देशी सुद्ध घी यह से तो बात छोड़ो बहुत सारी मिठाईयों की दुकानों पर लिखा रहता सुद्ध देशी घी से निर्मिद मिठाईयां यहां पर यह लिखने की जरूरत क्या पढ़ती है पताओ अधिकतर जो मिलता है वह सुद्ध ही होता है इसलिए सुद्ध लिखा रहता न तो इसमें समीकरण में भी दुखात वाले में सुद्ध दुखात समीकरण भी है और असुद्ध वाला भी है असुद्ध को नहीं बोलते मैत में मिश्रित बोलते हैं ठीक है सुनो अगर आपके परिक्षा में आ गया एकजामपल के लिए मान लो एक है नंबर में आ गया कि सुद्ध दूइघात समीकरण लिखिए सुद्ध मतलब एकदम पेवर वाला इंगलिस यही तो बोलते हैं कुछ और बोलते हैं भाई लोग हसते थे मैं पेवर बोलता था सायद कुछ और बोलते हूं सुनो तो यह सुद्ध गहात समीकरण है एकदम प्यूर यह मिसरित वाला है यह भी मिसरित वाला ओपर वाला अब इसका मतलब समझो कैसे अगर किसी समीकरण में दुई घहत वाला पद तो है साथ में और कोई पद इसमें नहीं है मतलब दुई घात के बाद एक घात का या तीन घात का कोई और दूसरा पद नहीं है तो वो सुद्ध दुई घात समय करने इसमें देखो है यक्स स्कॉायर भी है प्लस फोर एक्स है तो फोर एक्स में एक घात है यानि दुए घात वाला भी है और एक घात वाला पद भी है तो यह मिफरित है यह सुद्ध नहीं है समझ रहे हो ना जो लोग इसमें सिंगल है वो सुद्ध है और जो डबल हो गए वो मिफरित हो गए सुद्ध नहीं बचे हैं समझ रहे हो अब जो जो सुद्ध हैं बता दो कौन-कौन सुद्ध हैं इसमें कितने लोग हैं इमानदारी से बोलना नहीं तो दोनों लोग देख रहे होंगे तो गड़बड हो जाएगा फिर गड़नी अब मायत से आप लोग की क्या हो जा रहा है मतलब वो क्या बोलते हैं कि अब यह भी पूछ सकते और अपने सातियों में वाई तुआ आप लोग सुद्ध समी करना या मिस्रइद मिस्रित हैं कौन से हैं इस फिए कुछ लोग तो पहले साही बताने लगए मारकर मैं बहुत पर लेते हैं थोड़ा सा रुक जाए एक मिनट कि ऐखिए लैंग्वेज न चाहे मैठ की हो चाहे हिंदी की हो चाहे इंग्लीज की हो अगर आप कोई भी चीज़ सीखते हैं तो आप उसमें बात कर सकते हैं मैत की भासा में आप हर चीज बोल सकते हैं बस आप पढ़ने पढ़ना तो सीख जाए मज़ेदार तरीके से तब कि यह सब के सब भाई तो फिर अब के सब सुद्ध ही हैं तो फिर और लोग कहां से आ गई है सब चलो छोड़ो जाने तो इस पर बात नहीं करना जाद आप नहीं तो ओबर हो रहा है कि आप लोग एक सुद्ध दुइघात समी करण का एक्जामपल दीजिए देखिए एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूं जैसे अगर एक आई स्कॉयर है प्लस नाइन है इक्वाल जीरो है इसमें जो वेरियाबल है सिर्फ एक है ओनली वन है और कोई दूसरा वेरियाबल नहीं है तो यह सुद्ध दुइघात समी करण समझी गए ना लेकिन अगर मैंने इनी के बगल में इनकी पडोशन को लिख दिया यह देखो बी स्कॉयर प्लस बी और प्लस थ्री कॉल जीरो अब यह सुद्ध नहीं है वाई क्यों क्योंकि यह दूसरा तो है लेकिन इसमें एक घात वाला भी एक टम्स है एक वरियाबल है तो यह क्या है यह असुद्ध नहीं बोलेंगे इसको मयत की भासा में मिसरी तो बोलेंगे ठीक है या फिर मिस्र बोल सकते हो आप मिस्र घात समी करना ठीक है इसमें इसमें 90 परसेंट आप असुद्ध है और 10 परसेंट आप लेकिन लोग बोलते नहीं है चल यह छोड़िए जाने दीजिए इजट बची रहने दीजिए थोड़े थोड़ी थोड़ी तो फिर घात वाले का एक जम्पल क्या है फिर घाट समिकरण क्या होता है एक ऐसा इक्वेशन जिसकी मैक्सिमम घाट तीन होती है जैसे देखो अगर मैंने लिखा यहाँ पर 5 यक्स का क्यूब प्लस 3 यक्स का स्क्वाइर प्लस यक्स इक्वाल नाइन यह क्या है यह तिर घाट समिकरण एदा है यह समुक्ता है यह कि घाट समिकरण है जैसे आप ऐसे तो यक्स का स्क्राइर प्लस यक्स प्लस यक्स का क्यूब इक्वल 0 यह वहाँ का समीकरण का मतलब है कि यहन का मान कुछ भी हो चक्ता है जैसे यक्स का पावर यान प्लस 5, यक्स प्लस 9 इक्वल 0, यहां पर यक्स की घात 10 भी हो सकती है, 8 भी हो सकती है, 5 भी हो सकती है, 25 भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, कुछ लोग यह कहेंगे कि यह है, भई साब सुनो, इसमें तो 3 घात भी है, 2 घात भी है, एक घात भी है, कितने घात का समिकरन माना जायेगा 6 बता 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 एक बड़ा अच्छा point मिला है एक मिनद इधर देख़ू फैज् visually अपशचा फाइफ है य प्लस य पावर तीन है प्लस जीरो है एक जीरो नहीं दस है बराबर जीरो यह निए खात का समिकरन माना जाएगा वह आपने मुहाबरा सुना था बच्पन में जिसकी लाठी उसकी भैंस कि अब कुछ लोग भैंसा नहीं देखे होंगे तो बगवान जाने क्या है वह चलू नहीं देखो गूगल पर सर्च करना मिल जाएगी तो जो सबसे बड़ी घात होगी समी करण अब उतने ही घात कमाना जाएगा गाउं में जो सबसे बड़ा होता है न वहीं उसी के नाम से लोग ज्यादतर जानते हैं वह फलाने गाउं क्यों परधान जी को सब जानते हैं और कुछ लोग तो ऐसे परधान हो जाते हैं जिनका कभी जिन्दगी में परधान दूर दूर तक नाता नहीं होता हमारे गाउं में भी एक लोग थैस उनको लोग परधान बोलते हैं पूरी जिन्दगी मर जाते हैं बोलते बोलते हैं लेकिन वह कभी परधान नहीं हुए तक उसका मज़ा कुछ और ही है इसमें से भी किसी के घर में कोई परधान है कि नहीं होंगे जरूर भाई इमानदारी से काम करवाइए खाईए लेकिन थोड़ा-थोड़ा खाईए चलिए ज़्यादा टिपड़ी नहीं करनी आगे वड़ने तो यह हो गया खतम अब यह तो अभी आप लोग इनका परिचे देख रहे थे अभी तो इनका परिचे देख रहे थी अभी इनका तमासय डेखे नहीं अभी इनके नियम होंगे अभी ये सब तो अभी तो कशत चलो एक करना क्या क्या रहता इसमें अब हम कुछ लो इसमें एक घात समीकरण में तो कुछ करना नहीं कल मैंने सायद बताया था कल वाली कलास जो नहीं देखे देख लेना आप लोग मैंने कल सरल समीकरण या लीनियर इक्वेशन बहु सारे करवाए थे करवाए थे ना तो आज दो घात समीकरण जांपल अब हल होंगे ठीक है कि अब तर्माशा ऐसे ही है अब चलिए यह ट्रेलर था मूवी शुरू होती यहां से तो घात समीकरण हेटिंग डाल दीजिए क्वाड्रेटिक की क्वेशन इसमें आप लोगों को यक्स की बैलू फाइंड करनी है देखो भाई आप बैलू फाइंड करने के इसमें कई तरीके हैं मैं सब बताऊंगा बिलोपन विधी प्रतियस्थापन विधी यह योगपत समीकरण में होता है जोड़ी जोड़ी वाले जब होते हैं जब दो समीकरण एक साथ दी होते हैं उसमें यह होता है बिलोपन प्रतियस्थापन यह सिंगल सिंगल होंगे तो कहां प्रतियस्थापन होगा का बिलोपन होगा आगे नातना पीछे पगहा सुने हो और तुम्हें लोग सब सुने हुए इसमें यक्स का मान निकालना है ये भाई कौन AI और गया हभाई एक का इनका हटा यहां से राग दून राग दूनलिकिछ और यहां मुझे भड़े गंदिल लगते लोग जीन को जल्दी थी वो चले गए लिखा होता है ना ट्रक के पीछे तो हमें जल्दी विल्कुल भी नहीं है चलो यक्स का स्क्वाइर इसको इधर ले आएंगे तो क्या होगा यह 11 यक्स और इसको इधर ले आएंगे तो भाईया यह चिन बदल जाएगा इक्वल जीरो ठीक है अब क्या करेंगे कि तुनो बहुत भाईया यह यह टेक्निकल तीम वाले नाम लेते ही गायब कर देते हैं चलो इसका मान कैसे निकालते हैं जरत थोड़ा समझ लीजिए फिर अभी आप लोग धड़ा-धड़ निकालना शुरू कर देंगे समझ यह सुनिए कैसे देखिए इसमें मैंने आपको कल वह बताया था क्या बोलते हैं उसे सुनिए उज्वल जी बहुत-बहुत दिल से धन्यवाद आप लोगों की दिल की दुआएं और प्यार ऐसा ही बरकरार रहें चलिए दो लाख सब्सक्राइबर थे तब ही आये थे आज यह चार लाख होने वाले तब आये दो लाख हो गया और ठीक है इसमें यक्स स्कॉर का गुढां क्या है इसमें यक्स स्कॉर का गुढां क्या है बताएं वट इदक कोफिसियंट दो गिंती में तोड़ते हैं कि जिसको जोड़ने पर तो बीच वाली गिंती आजाए मतलब 11 और गुड़ा करने पर लाश्ट वाली आजाए बताओ कोई दो ऐसी गिंती बताइए जिनको अगर योग कर दें सम कर दें तो 11 आजाए और मल्टीपल कर दें तो 28 आजाए सोच पा रहोग नहीं तो यह छोटे नंबर है इनको हम सोच सकते आराम से लेकिन जब बड़े बड़े नंबर हो जाएंगे तो अभी आपकी सोच वहीं पर बंद हो जाएगी फिलहाल अभी मैं यहीं पर कर रहा हूं उसको डिटियल बाद में बताऊंगो जैसे आता जाएगा तो यह हो जाएगा बाबू आपका सेबन प्लस फॉर ग्यारा और साच चोग अठाइस बोलो सही है ना हाँ सही है लेकिन अभी के लिए साही है सुनो अब हम एक काम करेंगे इनको ऐसे ही लिख देते हैं यक्स का स्कॉयर प्लस 11 की जगा पे सेबन प्लस फॉर लिख देते हैं इन्टू यक्स प्लस 28 इक्वल जीरो ठीक है अब यह यक्स का स्कॉयर ऐसे लिख लेंगे प्लस सेबन का यक्स में मल्टिपल करेंगे सेबन यक्स और प्लस 4 का एक्स में करेंगे तो 4 एक्स और प्लस 28 इक्वल 0 यहां से आप लोग मुझे बता सकते हो इसका फैक्टर करोगे तो कितना आएगा एक्स कमान क्या हैगा एनिवन कोई गेस कर सकता है देखो भाई सिंपल सी बात है बराबर जीरो अब इसमें कॉमन लेना इसमें भी कॉमन लेना जो लोग कॉमन नहीं समझते हैं वो थोड़ा ध्यान से देखें मैं कॉमन बता दे रहा हूं क्या होता बड़ा ही अच्छा तरीके से देखो भया सुनो पहले समझो मैंने ये सारी चीज़ें लिया है ना हाथ में ठीक है ए रुख जा कि दोनों हाथ में देख रहे हो ना कोई ऐसी चीज है जो दोनों हाथ में है और कोई ऐसी है जो दोनों में नहीं सिर्फ एक में है बताओ क्या है दोनों हाथ में क्या दिख रहे आपको और कौन सी ऐसी वस्तु है जो सिर्फ एक हाथ में दोनों में नहीं है डिख रहे हैं तो जो दोनों में है वह common है और जो सिर्फ एक में हो common नहीं है इसे एक लड़की लड़का में common की अगर बात करें तो लड़की ने अगर नाक में कुछ पहिना है तो वह common नहीं है लेकिन नाक दोनों के हैं तो नाक common है समझे रहे हो कि नहीं सबसे अच्छा एक जाऑंच पला बताना पड़े आपको APS मरा अच्छा इसमें न बताना पड़े देखो इसमें यक्स है इसमें इसमें साथ नहीं है तो इसमें यक्स कामन होजाएं common का मतलब फिर वो गायब हो गया जो common लिया बहुत basic में बता रहा हूं detail में समाज लो एक बार देखो देखो भाई साब अगर x का square है न इसमें से x common लेंगे तो common का मतलब उस नंबर से वह या उस पद से भाग किया जाता है अगर इसमें x common लेंगे तो इसका मतलब है कि x का square अपान एक्स common का मतलब यह होता है ठीक है तो यह आपका final में एक्स आयेगा कैसे आयेगा बताई देता हूं लो यह x into x हो जाएगा इसका यह एक्स आड़कर जाएगा एक लेक्स बेंगा तो यह आपका यह चाहुंत नों को में ला जाता है यह कि उज्थकों एक बार लिखते हैं और यह एक बार कि इतना आएका भाई इसमें कुछ घ्रबपर तो नहीं हो रहा है ना अ अ अ गयू मिलस्प्लस में सब आ flop कि यह माइनस का ग्यार एक स्था एक मिनट रुको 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 यहाँ यहाँ देखो यहां यहां देखो कि यहां से गड़ बढ़ आया ुछ कि यहां देखो यह नहां यह रहे गापर यह को थिक है इसमें माइनस का 4 common लेंगे भाबू ठीक है माइनस का 4 तो यह एक्स माइनस 7 को समझ रहे हो कि नहीं ठीक है बाकी सब साहिए कोई दिक्कत नहीं है यह थोड़ा सा हमें ध्यान देना था उदर लेकिन ध्यान कहीं और था यादो जी ठीक ऐसा ही बोल रहा है आप चलो जागे लेकिन देर से अब इनको बराबर आप करोगे जीरो के बारी-बारी ठीक है लिख लो चाहिए तो इधर साइड में यदी यक्स माइनस सेबन इक्वल जीरो तो यक्स बराबर साथ यदी यक्स यक्स बराबर पोर इसमज में आया कपी को आया समझ में तो बोलिए हाँ लिख लो यदी यक्स माइनस फोर एक्वल जीरो तो यक्स इक्वल फोर ठीक है इसमें किसी को कोई डाउट है तो बता दो देखिए कभी कभी कहीं कहीं थोड़ा बहुत भूल हो जाती है तो आप लोग अगर क्लास में पूरा एंड तक बने रहेंगे तो उसका सारा समधान आपको पता चल जाता है लेकिन अगर आप वहीं से भाग गए तो कहेंगे यार यह तो सब गड़बड कर दे रहें लिख लेजिए जिनको नहीं समझ में आया बोल दीजिए कहा मुझे नहीं आया लेकिन मैं मानता हूं कि हमारी यहां पर गलती थी जो भूल से प्लस माइनस कर दिया सौरी उसके लिए कोशिस होगी कि आगे ना हो यहां पर यक्स के दो मान होंगे इसी क्वेशन के एक साथ भी हो सकता एक चार भी हो सकता अच्छा एक मिनट इसको हम लोग प्रूब करके देखें क्या सही है गलत चलो आओ भाई आओ फटा फटा आओ यक्स के दो मान आए एक चार एक साथ चलो हम दोनों को रखके ट्राई करते हैं इनको ट्राइल रूम में ले चलो पहले चलो भाई यक्स का मान पहले इसमें चार रखो तो अब पाता नहीं सही आया गलत आया है ट्राई कर लेते हैं आईए ट्राई करते हैं यक्स कमान 4 रखो तो यह 4 काई स्क्वायर इक्वाल 11 इंटू 4 माइनस 28 यह 14 16 हो जाएगा चवालिस माइनस 28 इस सोला क्यों भाई आठ चाउदा दू एक तीन एक चार साही तो है बराबर तो आ रहा है ना चाउदा में से आठ गया छे तीन में से दो गया एक सोला रहा है इसका मतलब यक्स का मान फोर इसके लिए सही है समी करण के लिए जो मैंने निकाला था वो गलत नहीं था और यक्स का मान इसमें सेबन रख तो तब भी आ जाएगा अब एक चीज आप लोगों को अगर याद हो तो आप बोल सकतें नहीं याद हो तो मैं याद भी नहीं दिलाओंगा जाने दीजिए चलिए यह नए जमाने के समीकरण है पूराने जमाने के नहीं कि इसमें सेबन भी आप रख सकते हो न कि देखो सेबन रख के देखो तो सेबन का स्क्वाइर इक्वल यह 11 इंटू 4 नहीं सेबन माइनस 28 यह 49 इक्वल 77 माइनस 28 तो 49 गटाओ इसमें से 17 में से 8 गया 9 6 में से 2 गया 4 49 दोनों बराबर आ रहा है न ठीक है हो गया कोई डाउट को इसमें नहीं न नो चलिए इस तरह की कोईशन बहुत कम मिलते हैं वैसे जिन में एकिवासे याधिक मान सही हूं ठीक apply कोईशन में एक की मान होता है कि तो कुछ अपवाद भी होते हैं अब इसमें यहीं चोड़ लिझे कुछ अपवाद होते हर चीज में जैसे हर किसी चीज का एक रूल होता है ना लेकिन उसमें कुछ अपवाद भी होते हैं जिनको उसमें नहीं देखा जाता है उन्हें छोड़ करके माना जाता है तो यह आप समझ गए हैं यह बताओ वाइस क्लियर है कि नहीं आप लोग सेशन को लाइक नहीं किया आधेव जादा लोग नहीं किये वह यह का है को अभी फटा-फट क्लास को लाइक कर दीजिए उसके बाद आगे बढ़ते हैं अभी और भी एक्जांपल करवाएंगे हां ट अभी टेंसान मद लीजिए पटा-फट सेशन को लाइक तो करिए न आप लोग आपका डाटा खतम हो गया मेरा ही नहीं खतम हो रहा है काय को जो एक और लिखो जैसे वाई काई स्कॉयर प्लस बारायक्स एभाई रुख जा प्लस पैंत्रीस कि बड़ाबर जीरो मुच्ञार अप्लोग यह रहेगा एक की चर में इसमें वाई कमान क्या है का अगया सुनिए दिन में जो लोग कमेडी हमेडी देखके बाबू सोना करके डाटा खतन में कल से नहीं करना कङका सबदेटा inflict जब डेटा बचा करें रखते हैं का फिर नहीं क्लास के लिए लिए UFO aerial बाद में मिलाए को हम हटा देंगे यूटूब से लाइब देखना है हर हाल में इसमें मद्ध्य पद को तोड़ेंगे दो भाग में यानि 12 को ऐसे दो भाग में तोड़िये कि जोड़ने पर 12 आ जाए और गुड़ा करने पर 35 आ जाए तो क्या होगा अंजाद के बताओ कि अंजाद के बताइए कि साथ प्लस पांच और साथ गुड़ा पांच आए ना हाँ डेटा वाली जो बात बताने सही बात है पहले हमारा भी डेटा खतम हो जाता था ऐसे कलास नहीं हो पाती थी जब ब्राडबर्ड नहीं लगा था मोबाइल का नेट था दो तो सिम नहीं च की स्पीड बदलब पूरा HD नहीं फुल HD देखो फिर जो लोग यूटूब का सिर्फ वीडियो देखते हैं क्वाल्टी लोग करके देखा करने डेटा बचेगा डेटा सेविंग मोड लगता है ना उसको लगा लिया करें चलिए यह Y का Squire Plus 7 Plus 5Y Plus 35 Equal 0 इसमें भी वही परकेड़i करेंगे देखो भाई इसमें Multiple करोगे तो यह 7Y । यह 5Y Plus 35 Equal 0 इसमें Y common हो जायागा Y Plus 7 इसमें 5 common हो जायागा Y Plus 7 Equal 0 ठीक है अब इसमें y प्लस 7 और यह y प्लस 5 यह दो इसके क्या आगे फैक्टर आगे बारी-बारी से अगर इनको आप अगर बारी-बारी से इनको आप चेंज करोगे जीरो के बराबर करोगे तो y का मान आपका माइनस 7 और माइनस 5 आएगा इसमें किसी को कोई डाउट है तो बताओ नहीं न तो इकात समी करण में एकात और कर लीजिए तो फिर हम इसको चेंज करके कुछ आगे बढ़ते हैं तब तक थोड़ा लाइन पर आजाए गाड़ी कुछ समझ में आजाए कहां कहां क्या हो रहा था चलो भाइस आप इधर आजाओ फटाफट लाइट थोड़ा कम होगी और मैं थोड़ा सही नहीं दिख रहा हूंगा क्योंकि बिजली है नहीं है नहीं तो फाइस्ट कोश्चन है यहां पर मैं थोड़ा अलग तरह भी दूंगा आज ध्यान देना वाई का स्कॉयर प्लस इलेबन यक्स प्लस थर्टी यह एक ही चर्रासी में हम पढ़ा रहें तो यहां भी वाई ही रहेगा इसमें आप लोग वाई का पॉसिबल बैलू बताईए कितना कितना हो सकता है जल्दी से जबाब दीजिए फिर मैं एक और भी तरह का बताऊंगा ध्यान देना इधर साइड में इक्वेशन आइंड आइडेंटी बिल्कुल इक्वेशन आइडेंटी पढ़ाया जा रहा था वही चल रहा है कोई दिक्कत नहीं है संगीता कुमारी आपका कमेंट आ रहा है संदीब जी मेरा नाम है राज कुमार आरे जे के यू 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 अब देखिए एक अलग तरह का मैं आज आपको यह बताऊंगा जैसे टू आई का इसक्वायर प्लस यह नाइन वाई और प्लस यहां पर वन इस तरह का कुईश्चन आज मैं करवाऊंगा ठीक है यह थोड़ा अलग है इसमें अलग सिस्टम है दिक्षा बर्मा नीलम्यादो सालनी उपाध्याय सालनी सर्मा सालनी सिंग प्रगती प्राना अंसारी ओम सिवानी सबका सही है तो इन लोगों ने वाई के मान बता दिये देखो भाई सिंपल सी बात है जो इनको तोड़ने पर आएगा वही आएगा मान है ना चलिए इसमें क्या करते हैं साथियों बीच वाले पद का जो नंबर होता गुड़ा अंक यानि 11 और लाइस्ट वाली जुगिंती हो यानि 30 इन दोनों को लेते हैं और लेके क्या करते ह जानते हो इनके दो ऐसे खंड करते हैं जिनको जोडने तो 11 और गुड़ा करने तो 30 मतलब जोडने पर लाश्ट वाली बीच वाली संख्या और गुड़ा करने पर वह किनारे वाली संख्या आए खिक है तो भाईया वह क्या-क्या गिंती होंगी वो 5 और 6 होंगे न, 5 और 6 जोड़ेंगे तो 11 हो जाएगा, 5 और 6 में गुड़ा करेंगे तो 30 हो जाएगा ठीक है, clear है, तो y square 11 की जगा पर हम 6 प्लस 5 लिख सकते हैं, into y प्लस 30 अब ये y का square प्लस 6 का y में multiple हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, 6 y प्लस 5 का y में multiple हो जाएगा, तो 5 y प्लस 3 0 30 इसमें भाई साहब y कामन ले लोगे, y प्लस 6, प्लस 5 कामन ले लोगे, तो y प्लस 6 अब ये y प्लस 6 एक कोष्ठक में, और y प्लस 5 एक कोष्ठक में अगर इनको हम बारी-बारी से 0 के बराबर करें तो कितना आएगा y कमान माइनस 5 और माइनस का 6 वैसे अगर इसमें आपके बुक में गुड़नखंड करने को आएगा तो ऐसे नहीं आएगा ठीक है फैक्टर ग्याद करने को आएगा तो एक चीज़ इसमें ध्यान रखना यह equation ऐसे दिया भी नहीं जाएगा इसमें बराबर करके 0 उरो जरूर दिया होगा नहीं तो यह अधूरा होता है ठीक है इसमें बराबर 0 दिया होगा तभी तो हम लोग यहाँ पर मान निकालेंगे यहां सब में बराबर 0 भी कर लो बराबर 0 तभी यहाँ पर यह पॉसिवल है कौसल राठोर जी गुड इवनिंग और गुड मॉनिंग सब कुछ ठीक है चलो तब को समझ में आ गया लिख लीजिए देखे इस तरह के जो कोईश्चन है इसमें थोड़ा सा अलग होता है लेकिन इसके पहले एक और तरह का इक कोईशन आता है तो इगात समी करने में ध्यान रखना अब इसको नजर में दिल में आत्मा में बसा लीजिए कि यहाँ पर प्लस का चिन्न है यहाँ भी प्लस है ऐसी इस्तिती में हम सिर्फ बीच वाले पद को गयस करके तोड़ ले रहें तो भाग में कि जोड़ने पर यह आजाए गुड़ा करने पर यह आजाए लेकिन अभी देखना यहाँ अगर माइनस हो जाए तब क्या होगा यहाँ माइनस हो जाए भाई साथ तो यह जोड़ने पर आएगा ही नहीं अभी नियम बदल जाएगा नियम बदल जाएगा देखो समझो कैसे थोड़ा सा समझिये मैं क्या बताने वाला हूँ यह हर जगा नहीं लागू होता है और एक बात याद रखना अगर बिजली बहुत जादा देर तक नहीं आई तो कलास बहुत बड़ी नहीं चलेगी क्योंकि सारा लोड इंवर्टर पर पढ़ रहा है जो भी चीज़े हैं बहुत कुछ चलती एक साथ में तो यह जादा देर तक कलाफ नहीं चलेगी फिर भी आदा एक गंटा चल जाएगी वजह क्या है रात में सोने के लिए नहीं रहेगा इसलिए कलाफ अगर चल गई तो चल तो जाएगी दो तीन कलाफ लेकिन रात मुसीबत में बीतेगी हाँ उसमें यक्स का बैलू फाइंड आउट नहीं करना था वो बात सही है किवल गुडन खंड करना था जो मैंने लिखा था अब इस टाइप को समझिए जैसे यक्स का स्कॉयर प्लस देखो भाई घट आने पर दो आए ठीक है और पांतियां पंद्रा गुडा करने पर पंद्रा आए बराबर जीरो इनको करके बताओ हाँ सिरीदर चार अभीदी से आ जाएगा बिल्कुल आ जाएगा चलो उनको बताओंगा बाद में साइड में रख दो चलो बताईए जबाब दीजिए अरे रात मेने दिन में तो सोना पड़ता है सुबा के टाइम न पांच बज़े से लेके 11 बज़े तक देखिए इसमें थोड़ा अलग है अलग क्या है समझेए इसमें भाईया हो लाश्ट में माइनस है न लाश्ट में माइनस है तो यहां पर आपको ध्यान रखना है यह वाला पद अब जोड़ने पर नहीं आएगा यह वाला पद घटाने पर आएगा ठीक है तो कोई दो ऐसी गिंती आपको खोजना है जिनका गुड़ा करने पर यह आए 15 और घटाने पर घटाने पर दो आए देखिए एक्चुली करते क्या है इनका हम लोग वास्तों में फैक्टर करके अंजाद लेते हैं कि क्या हो सकता है जैसे देखो 15 है ना 15 का फैक्टर 3 और 5 होगा तो 5 और 3 तो हो रहा है ना 5 और 3 सही आंसर है तो यह यक्ष का स्क्वाइर प्लस इसकी दो की जगह पे हम 5 माइनस 3 लिख सकता हूँ एक बात मुझे बताईए क्या बहुत ज़्यादा सरसराहट की आवाज आ रही है क्या आवाद तो क्लियर है सरसराहट तो नहीं आ रही ना बहुत ज़्याद है क्योंकि यहाँ पे कूलर भी चलाया इन लोगोंने लाइट आ गई है तुजाता सिंग बहुत अच्छे वेलकम अब आईए इधर देखिए यक्स का स्क्वाइर प्लस 5 का एक्स में मल्टीपल करोगे 5 एक्स 3 का एक्स में मल्टीपल करोगे 3 एक्स माइनस का 15 15 इक्वल 0 अब क्या करेंगे इसमें कॉमन लेंगे एक्स कॉमन हो जाएगा इसमें भी कॉमन लेंगे तो भाईया इसमें एक्स प्लस 5 बचेगा इसमें माइनस का 3 कामन लोगे तो यक्स प्लस 5 इसमें भी बचेगा इक्वल 0 तो यक्स प्लस 5 और यक्स माइनस 3 इक्वल 0 यक्स कमान क्या क्या हो सकता है फिर यक्स कमान माइनस का 5 और प्लस का 3 ये 2 मान आएंगे यहां पर यक्स के समझ में आया ना सबा परवीन बिल्कुल सही देखिए अगर परिक्षा में यहां से यक्स की बैलू फाइंड करने को आता है तो लाश्ट में यहां तक करेंगे अगर सिर्क गुडनखंड करने को आता है तो उपर वाली लाइन में ही छोड़ देंगे फैक्टर करके बस पूनम पाल समझ में आया लिख लिजिए तो ये था दुई घात समीकरण आप लोग समझ गए ये वो वाला समीकरण था जिसमें यहां पर माइनस है एक बात याद रखना अगर यहां पर चिन माइनस है तो भैया हो ये जोडने पर नहीं आएगा बीच वाला पद याद रखना घटाने पर आएगा अगर ये माइनस रहेगा मतलब यहां माइनस रहेगा तो याद रखना बस ये चिन प्लस माइनस कुछ भी हो इससे कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन अगर तो इगात समी करन में ये चिन ना माइनस रहा तो बीच वाल अपत घटाने पर आएगा जोडने पर नहीं आएगा ठीक है समझ गए ना चलिए आगे आईए समझ ये आईए इधर देखे समझ ये अगला अब एक बात बताओ क्योंकि मुझे आप भ्यास कराना जरूरी है मानलो मैंने लिख दिया कि बी का स्कॉयर प्लस स्वेबा नियक्स माइनस 44 ये यक्स नहीं यहाँ पर भी लिख लो भाई दोनों सब एक के जगा वही रहेगा तो ये बताईए इसमें मद्वपद जोड़ के आएगा या फिर घटा के आएगा फटा फट बताओ जल्दी करो इसमें मद्वपद जोड़ के आएगा तो प्लस लिखिए और घटा के आएगा तो माइनस आर्पी सिंग जल्दी करिए बताईए क्या आएगा जोड़ के आएगा कि घटा के आएगा देखो भाई सिंपल सा मैंने अभी आपको फंडा बताया है अगर अगर मगर क्या बताया अगर लाश्ट वाला जो नमबर है लाश्ट वाला जो नमबर है स्वरी जो चिन्न है अगर यह माइनफ रहेगा तब जो मद्ध पद है वो घटाने पर प्राप्त होगा अगर प्लफ है तब जोडने पर बस आपको यह वाला चिन्न देखना इस से कोई मतलब नहीं है इसकी इज़द घर में मुर्गी साख बराबर कैसे बोलते है वो है बस इसका कोई मतलब नहीं है मैंने यहीं चिन्न है लाश्ट वाला कि इलेबन भी और फोर भी ठीक है कि भाई कोई बातचीत ना करो कलास में नहीं तो यहां पर बलाक बड़ी जल्दी किया जाता है ठीक है तो बातचीत ना करो सुनो कि इसको आप लोग कर लेंगे सभी कर लेंगे इसको न कर लेंगे पक्का देखो मैं बता देता हूँ यह विकाई स्कॉयर प्लस देखो भाई आ मल्टीपल करने पर फोटी फ़ोर लाना है घटाने पर सेबन लाना है अब ऐसे में क्या जुगार लगाएं जो लोग नहीं समझ पाते हैं यहां से दुगार देख लें जो उनकी बुद्धी थोड़ा कम काम करती है जो लेट में बुद्धी लेने पहुंचे थे भगवान के पास वो इधर देखें पहले यह बड़े वाले नंबर का फैक्टर करोगे गुड़न खंड ऐसे गुड़न खंड करते हैं दो दुना चार ठिक है अब इन दोनों नंबर को पकड़ो 22 और 2 को यह बताओ क्या 22 और 2 को घटाने पर साथ आ रहा है नहीं आ रहा है न इसका मतलब इससे काम नहीं चलेगा अभी एक बार और ले जाओ दो से ग्यारा आया अब देखो दो दुना चार और यह ग्यारा ले लो तो भाईया क्या ग्यारा और चार मिला के कुछ बन रहा है हाँ बन रहा है ग्यारा में से चार गया तो साथ आ रहा है ग्यारा का चार में गुड़ा करोगे तो 44 आ जाएग यानि मिल गया भाईया मिल गई मिल गई मिल गई मिल गई नहीं मतलब मिल गया कि इने बन एंड फॉर है कि चलो तो भाई साहब इसकी जगापे में 11-4 लिख सकता हूं इंटू बी माइनस का 44 इक्वल का जीरो संगीता कुमारी समझ में आ रहा है अच्छा इसमें कितने लोग भगवान के पास बुद्धी लेने लेट में पहुँचे थे होता नहीं जिसे लंगर बढ़ता है कहीं कहीं बंडारा उंडा इंडारा तो लोग सब्सक्राणाज मिलता है किसी को लेट में पहुचे थे जिनको नहीं मिला है कितने लोग हैं जो पहले जाके चुरा लाएं च्छिन लाएं कुछ ऐसे भी खतरनाग पराणी होते हैं उनसे बहुत कम मिलिएगा वो लेट में नहीं पहुंचते हों पहले जाके चुरा लाते हैं इक्स्ट्रा में कोई बात नहीं सब मजाक की बात है सबको बराबर मिलती है कि कुछ लोग हाथ उठा रहे हैं अच्छा देखे इधर इनका क्या करोगे इनको ऐसे लिख लो बी का स्कॉयर प्लस के इसBrak गर्च नहीं लेवन का भी मैंणस का 44 और उक्क ऑजीर घिंखा है तो ओठीड याज सबस्का की अब इसमें कॉमण ले लेंगे इसमें कॉमण ले लेंगे तो इसमें B common हो जाएगा तो B plus 11 बचेगा इसमें दोनों में minus का 4 common होगा तो B plus 11 इसमें भी बचेगा equal का 0 तो जो दोनों में ये दो जगा आजाता है ना उसको फिर last में एक जगा लिखते हैं ठीका है और ये B minus का 4 equal का 0 ये जो common होता उनको इसको इकठा लिख लेते मिलागे तो अच्छा 5-7 में आपने पढ़ा होगा इसको बहुत पढ़ाया गया यहां से अगर आपको मान निकाले को कहा जाए तो भाईया ये minus का 11 और 4 ये answer आएगा अकसर गुड़नखंड करने को ही आता है तो इसको उपर वाली लाइन में ही छोड़ दिया जाता है फिर यहां जीरो नहीं आता वाई से रहता है ठीक है इसमें जो पूर वर्ग द्वारा मिस्र दुगात समीकरन का हल करने की बिधी है यह थोड़ा जादा दिमाग मांगती है तो इसको मैं इसमें तो नहीं करवाऊंगा फिल हाल इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा तो बहतर रहेगा ठीक है एक वो होता है सिरीधराचारे बिधी द्वारा सूत्र द्वारा हल करना अब यह सिरीधराचारे जी का सूत्र कहां लगता है कि अधिए देरा चारे का सुत्र कहां लगता जानते हो दुई घाट समी करण को सिरी धरा चारे सुत्र से भी हल करते हैं कि समझ रहे हो उसका मतलब परियोग कब होता है जैसे आपने देखा होगा भाई जो लोग किसान परिवार से हैं बहुत अच्छे जानते होंगे अप लोगों ने दूद सुना है न कुछ लोग पीए भी होंगे गाय का भैस का बकरी का वेहन के मिलता होगा तो अक्सर किसान के यह होती है हमारे यहां भी किसानी घर से हैं तो I Nike दलт के लिख आज देती जाजाता है और वह दूद बहुत सारा देती लेकिन वह आदत पर जाती उनों क्या नहों च्छानना बोलते फ्यादा ऐसे कुछ है ना सुने वाप लोग की नहीं तो इसमें कुछ ऐसे भी क्वेशन होते हैं जो इस विदी से नहीं आते हैं तो उनको सिरीधराचारेस सूत्र से क्या किया जाता है वही जो भी बताया गई आवला सुनो इधर जैसे एक मैंने कुछ्चन लिखा यक्स का स्क्वायर प्लस नाइन यक्स और प्लस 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 अब इसमें सूत्र नहीं लागेगा इसमें फार्मूला नहीं लागेगा की लगेगा बोलो क्या इसमें कुछ किया जा सकता है नहीं न देखो भई ऐसा नंबर नहीं होगा जिसको जोड़ दें तो पांच आ जाए और अगर नहीं नहीं गुड़ा करें तो पांच आ जाए जोड़ने पर नो आजाए जोड़ने पर नौ आये गुड़ा करने पर पांच आये क्या ऐसा पॉसिबल है बोल ये अनु डेली अपडेट करें हमारे हां गए तो ऐसे ही भी है पता नहीं क्या क्या लिख रहे हैं लोग नहीं आ रहा न ये सुजीत मिसरा सुजाता सिंग रेनू परभात सालनी नहीं आ रहा न भाई आओ इसी में लगता है सिरिधरचार जी का सूत्र जहां पर कुछ भी बुद्धी काम नहीं करती वहां पर यहीं लगाते हैं एक एक्जामपल और छोटा सा समझ लो अच्छे से इसको क्यों लगाते ह आप लोगों में से अक्सर लोग गेहूं चावल या कोई चीज की बोरी बांधते हैं उपर एक रसी से ना देखे हो ना अगर खुलने लाइक नहीं होती तो इसको ब्लेड कैंची या चक्कु से काट दिया जाता है समझ रहो ना तो वैसे क्या है यह जो सुत्र है ना वह जो थोड़ा बिगड़ेल टाइप के कुश्चन होते हैं उसी में लगाते हैं इसको चलिए तो सबसे पहले हम आपका परिचे करवादें इनसे दिगात समीकरण का एक मानक रूप होता है ठीक है इसका मतलब क्या है समझ लो थोड़ा सा जैसे इंसान होने के लिए कुछ मानक है यहां मैं इंसान के गोड़ परगोड़ की बात नहीं कर रहा हूं इंसानियत की अच्छा बुरा की नहीं इंसान होने के लिए मानक यह है कि दो हाथ होना चाहिए दो पैर होना चाहिए एक नकुना होना चाहिए एक मुह होना चाहिए एक थोबड़ा होना चाहिए मतलब जैसे एक इंसान का इस्ट्रैक्ट्चर ऐसा है तो वह इंसान है नहीं तो नहीं है अगर मान लीजिए किसी के 5 हाथ है या एक हाथ है जनम सही तो आभ तेती अग्रती थे यह इंजे इनींट सामान इन्सां नहीं तो इंसन होने का मानग अहीं थे करन होने का भी है एक मानग हूता है नी और किया होता है तो मानक क्या इसका कि एक स्कुरेड प्लस इक्षोग्णनी जहां प्रेड़ एक कुई एक अचरपुद में आओ यह इате कुछिए के यह लोगा और करको बहुत हो आइस की जगार कोई भी बरियर वल हो सकता है इसकी जगा पर कोई constant होगा ठीक है यह क्या मानक समिकरन है इसको मैं क्यों बता रहा हूं श्रीदरचारे का सूत्र लगाने से पहले इससे इसकी तूलना की जाती है देखा जाता है कि हाँ तुम इसमें आओगे कि नहीं आओगे अगर यह सूत्र से compare नहीं हो पाती है तो मतलब कोई आगे बताएंगे चलो तो भाई इनसे इनकी compare करो ए का मान वन आया बी का मान नाइन आया कि इमांदारी से बताना जिसको ए बीolly का मान निकालना नहीं आया वो नो लिख के comment करें जल्दी से मैं देख लेता हूं एक बार यन ओ नो लिखिए अगर आपको नहीं आया कि ABC कमान कैसे आया अगर आ गया तो नहीं लिखना प्ले जित से मुझे ना बताना पड़े आ गया तो यस बोल दो न फिर सुत्र लगाएं मैं जानना चाहता हूँ कि सबको आ रहा है कि नहीं इस लिए थोड़ा टाइम लग सकता है कि अगर नहीं खाना खाते जाओ और खाना मूँ में ही ले जाना नाक में नहीं चलिए कुछ लोग जानना चाहते हैं तो मैं थोड़ा बता देता हूं आद आराम से सुनिए देखो भाई एक अमान वन कैसे है समझ लो हमने कहा कि इससे इसकी कंपेर करना है कंपेर मतलब तुलना करना देखो जैसे यक्स का स्कॉयर प्लफ यह नाइन एक्स है प्लफ फाइफ है तुलना करने का नीचे लाके इसको सटा के रख दो ऐसे तुलना करने का यही मतलब है अब इनको एक-एक को कंपेर करो एक-एक भाग को सुन लो जैसे यक्स स्कॉयर फे हम भाईया इसका कंपेर करेंगे किसका एक्स स्कॉयर ठीक है तो एक्स स्कॉयर हम जो इनको भाग करेंगे आपस में एक-एक को ठीक है तो यक्स स्कॉयर से ए कि उपर वन बचेगा नीचे वाचेगा तो हम कह सकते हैं कि एक मान कितना आया गी इसके लिए क्या करेंगे यह 9 x और यह x यह x शे एकस कट जाएगा बी कमान कितना आया नो यह जो अज़ है ऐसे चच्चा क्या करोगे यह सी और पांच को करोगे तेहां तो कुछ हाई नहीं करने पिटने को तो पांच आएगा फिदा फिदा बस यह आपको समझने के लिए बता रहा हूं बाकि इसमें और भी कहानी होती है उसको जानना जरूरी नहीं है समझ गए ना तो समझ गए तो फट से सेशन को लाइक कर दें और आगे बढ़ते हैं देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है यह सिरीधरा चारे सुत्र वाला याद रखना अगर आएगा पेपर में दूई नंबर में आएगा तो यह नंबर हलके मत लेना बैक लग जाती है किसी किसी का दूई नंबर की वज़ा से ताहिंगी साथी भी टूट जाती है डियलेट में फेल हो जाते हैं तो याद रखना आज से हलके में मत लेना दूई नंबर चलिए मैं बोलता हूं तो लोगों को बुरा लगता है को लोग बहुत कुछ सोचते हैं लेकिन देखो उद्दे से क्यों होता है घर वाले कहते हैं न अच्छा सब पढ़ लिख लें अच्छी साधी हो जाएगी है ना पढ़ते लिखते काई लिए अच्छी नौकरी मिलेग तो अच्छी नौकरी मिलेगी तो अच्छे जगा साधी होगी बस आज कल के माबाप की जो सोच हैं वो बच्चों को इतना ही सिखाते हैं उसके आगे नहीं तो चलो भाईया अब सूत्र में आ जाओ सूत्र में आ जाओ क्या करेंगे हर्मूला कितने लोगों को याद है हर्मूला कितने लोगों को याद है सिरी दराचारे का सूत्र वाला याद है लिखो अब मान आगे तो इसमें हम मान रखते हैं सुत्र में सिरीधराचारे का सुत्र यही है सिरीधराचारे एक गड़ितग्य का नाम है यक्स इक्वल होता है यह होता भाई, माइनस भी न और प्लस माइनस अंडर रूट B का स्क्वाइर माइनस 4AC अपान 2A यही है न ओके ठीक है, आप समझ यह, आप समझ यह प्यार से देखिए हमें मान मिल गया A का, B का और C का यह सारे बैलू मिल गए है, रख दीजिए इसमें लाला करके अब मान में इधर साइड में रखोंगा, ठीक है, B का मान 9 है तो हम माइनफ का 9 रखेंगे और प्लस माइनस देखो भाई, B का मान 9 था तो ब्रेकट में 9 का स्क्वाइर करेंगे अंडर रूट के अंदर माइनस 4 और A का मान रखेंगे, जो की 1 आया है, C का मान रखेंगे, 5 आया है 1 इंटू 5 2 A, A का मान 1 ठीक है, मनीश कुपता जी आरा समझ में अब यह हो जाएगा माइनस का 9, प्लस माइनस देखो भाईए, यह 81 हो जाएगा, यह 4 पंचे 20 हो जाएगा मुझे एक बाद बताओ, अगर 81 से 20 घटा होगे, कितना आएगा 61 आएगा न, यहनि आप अंदर रूट 61 कह सकते हो अपान 2, देखो यह किसी से कटे पिटेगा नहीं भाई साब यह किसी से कटे पिटेगा नहीं, नहीं यह कुश्चन थोड़ा अडबंगा टाइप का था, इसलिए मैंने इसको दिया क्योंकि यह आसानी से हलोने वाला था नहीं तो इसका फाइनल में जो आंसर हो जाएगा, वो इतना होगा माइनफ नाइन और प्लस अंडरूट एकसाठ अपान दो, और माइनफ नाइन माइनफ अंडरूट एकसाठ अपान दो, यह इसके दो मान हो जकते हैं आएं कि यहां पर प्लस माइनस दोनों होताय इसलिए लाइशन में प्लस एक बार माइनस में wave साधा या फह समय ना कि समझ में आ एक bard बोल दिये यस की को समझ में आ गया ने एक दम अच्छे से यह फर्मूला जो आया जाता है वह आसान सवाल में नहीं लगता है हाँ लगा सकते हैं एक बार मैं आपको बता देता हूं एक सिंपल वाले कुश्चन में अगर हम इसको लगा दें तो यहां पर एक मान आजाएगा प्यार अफ़ा छोटा अफ़ा लेकिन यह कुश्चन आजीब टाइब का था खतरनाक था इसलिए इसका आंसर भी खतरनाक आया है कि आपने देखा होगा अपने अगल बगल में कुछ अडोशन प्रोशन लोग ऐसे होते हैं बड़े खतरनाक उनके बच्चे भी डंजरस होते है कि आप लोग क्लास को लाइक करिए भाई देखो इतना रात में अगर हम आपके लिए कुछ कि इतना कुछ कर रहे हैं तो आप लोगों की कुछ जिम्मेदारिया है उसे करिए जल्दी से से सेशन को फटा फट लाइक कर दीजी अब तभी कुछ आगे बोलने वाले नहीं तो नहीं बोलेंगे अब चलो अच्छा इसमें से कितने लोग के पड़ोसन लोग खतरनाक है भई कोई है जिसके डंजरस लोग हैं और थोड़ा सावधानी से बताना पता चले वो भी जुड़े हो साथ में तो हाँ तो सुवेरे उठते मान टंगरी पकड़ खीचेंगे बाहर फे तो ये आप लोग कर लिए अच्छा एक मैं कुष्चन सूत्र पर रखके बता देता हूँ जो आसान है आसान वाला बताऊं क्या फार्मूले पर रखके चलिए एक आसान वाला मैं फार्मूले पर रखके बता देता हूँ ठीक है एकदम आसान वाला सुनिए इधर जैसे ये एक्वेशन है यक्स का स्क्वाइर माइनस 11 यक्स प्लस 28 इक्वल 0 अगर हम इसको सूत्र में रखें भाई पड़ोसी की बात बोल करके ये लोग बड़े मज़े ले लिए का बात है कुछ लोग तो पड़ोसी एक चक्कर में पर बात हो जाते हैं सुबा साम होद बिनसार लगे रहते हैं चलो छोड़ो जाने तो इधरा हो इसकी कंपेर करेंगे तो घात समीकरण के स्टेंडर्ड समीकरण से तो यहां पर भाईया एक कमान वन मिलेगा अच्छा बी कमान कितना आएगा जो लोग अभी कह रहे थे समझ गए एक बार बताओ भी कमान कितना आएगा बोलो कहे को सरमा रहे हो अभी अड़ोसी पड़ोसी बोले तो बड़ी मजा आ गई अब नहीं बोल रहे हो पराना अंसारी बोल रही है सेबन फोर फिर मान बताओ वस परभात तिवारी बहुत अच्छे परभात जी बरे गुट बी कमान इसमें माइनस का 11 आएगा बी कमान कितना आएगा भाई या 28 आएगा ठीक है बात पक्की चलो तिरी दरचार जी का सूत्र लगा दो यक्स स्क्वायर ना यक्स इक्वल माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वायर माइनस फोर एसी अपान 2A ओके बात पक्की चल भाईया कितना आएगा आंसर फटा पर निकाल लो हल करके इसमें नीचे दिख रहा है ना माइनस बी देखो ये माइनस में पहले से है इसलिए ये ऐसे हो जाएगा प्लस माइनस अंडर रूट बी का स्क्वायर ये यह नि माइनस ग्यारा का स्क्वायर माइनस 4AC A कमान 1 C कमान 28 2A A कमान 1 भाईया माइनस बी था ना मैंने सही लिखा है ना ठीक है रादिका जी अगर अंग्रेजी आती होती तब तक हम पता नहीं कहां चले गए होते हैं आप लोग खोज नहीं पाते हैं यही तो किस्मत मन नहीं रहा हम अंग्रेजी नहीं सीख पाएं भाई यह क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस यानि यह प्लस हो जाएगा और यह प्लस माइनस ऐसे ही लिख दो 11 ग्राम में कितना होगा 121 न यानि 11 का स्क्वायर करोगे 121 आएगा 121 और इसका 4 में मल्टिपल करोगे 28 का तो कितना हो जाएगा फोरेट जा अब भाई हिंदी वाले करी आएगे अब यह बड़ी खतरनाक गाली हिंदी में देते हैं इंगलीस वाले तो नार्मल है तो हिंदी वालों की संख्या जादा है इसलिए मैं हिंदी में ही बोलूंगा इंगलीस मुझे बाइसे भी नहीं अच्छे आती है तो काये को मैं जाह मत मोल लूंग तो मैं हिंदी वालों को नहीं रूठा सकता हूं सॉरी चार का ठाइस में गुड़ा करेंगे ये लोग करके दिखा देता हूं चार अठे बत्तिस हासिल दो चार दुना आट दो दस देखे यहीं पर गल्ती होती है ध्यान रखना अगर गुड़ा गुड़ा में गल्ती होगी तो तो यह हो जायागा 121 माइनेफ का 102 देखो भाई लाइन पकड़ रही तो का वन में तो टू हो जायेगा क्यों भाई सही गुड़ा किया हूं मैं कि नहीं मल्टीपल और सही हुआ है कि नहीं मुझे कुछ लोचा लग रहा है मैं अगर ऐसा है तो पिर आएगा नहीं का है यह बी कमान 11 आया है सी कमान 28 आया है करके देखो इसमें यक्स कमान 7 आयेगा क्या और 4 भी आयेगा आयेगा भी कि नहीं आयेगा करके देखो चलो ट्राइग करते हैं जाता क्या है कि एक सो एकाईस से दो घटाओ कितना आयेगा बहुत कम आयेगा क्यारा में से दो गया नौ और नहीं आयेगा यह ग्यारा प्लस माइनस अंडरूट और नहीं अपान दो भाई यह तो कहीं से कुछ गड़बड हो गया काई में A, C, C कमान भी प्लस में ही है इसका कुछ वर्गमूल निकल जाता तो मुझे लगता था कि कुछ काम का चीज मिल जाता मल्टिपल गलत किया है क्या चार एठे बत्तिस चार दुना आट तीन ग्यारा हाँ वही तो मैं सोच रहा था सौरी मुझे लगा कहीं गड़बड हो रहा है 112 आए गए यह 112 आएगा तभी तो गड़बड़ा ही रहा था अब गड़ा के देखो भाई साब कितना आएगा कियारा में से दो गया नौ इसमें से एक उधार गया था सिर्फ नौ आए गए यह ओनली नौ आएगा चाच्चा देखो आ गया ना बात बन गई ना मजा आ गया ना देखो मैं बोला ना कि आप लोग यहीं पर देखना इसी में मैं बोला था कि यहीं कई में गड़बड करता हूं छोटा छोटा चीज आप देखो यह यक्स इक्वल 11 प्लस माइनस यह तीन हो जाएगा बटा दो यहाँ पर दोनों चिन्हें एक बार प्लस कर लोगे एक बार माइनस कर लोगे ठीक है तो जब प्लस करेंगे तो यह 11 प्लस 3 अपां 2 ग्यारा तीन 14 बटा दो मतलब 7 इतना ऐसे बनाया और जब माइनस करेंगे तो इधर 5 कर लो यहीं नीचे कर देंगे प्लस माइनस में से यहां प्लस किया था तो यह साथ आया अब माइनस करके देखेंगे तो माइनस करेंगे तो भाई साहब आठ बटा दो बराबर चार आएगा यानि यक्स कमान एक साथ आगया एक चार आगया समझ में आ गया न सब को पक्का समझ में आया ठीक है फिर अच्छी बात है सुन्दर बात है चलो यह था सिरीधराचार जी का सुत्र जो मैंने खराब और अच्छे दोनों कोईश्टन में लगा करके दिखा दिया यानि ऐसे कोईश्टन जो कठीन थे वो भी मैंने करके दिखा दिया जिसमें बड़ा खतरनाक अंसर आया था और ऐसे जो आसान थे उनमें भी जिनमें बहुत ही सज्जन सुसील अंसर आया है जितना पढ़ाये हैं न उसको बताओ आप लोग आज चलो सबसे पहले आप कमेंट करेंगे मिल करके कि सबसे छोटी अभाज संख्या कौन सी है जबाद दीजिए सबसे छोटी अभाज संख्या बताईए मैं कमेंट देख रहा हूं फोन में सबसे छोटी मिन्स इसमालेस्ट प्राइम नंबर इसमालेस्ट प्राइम नंबर बताईए क्या होगी प्रियंका कुमारी गुड इबनिंग आज पढ़ाई से लड़ाई हो गई नहीं लड़ाई नहीं करना चलो इसमें सबसे पहला अगर सही जबाब कोई दिया है तो उनका नाम है गौतम पटेल और गुलाम मंडल ने भी बताया है और अभी संकर ने भी बताया है इसमें से कुछ ऐसे खिलाड़ी है जो वन बता रहे हैं यानि इस मालेस्ट जो प्राइम नंबर है वन बता रहे हैं देखो भई या वन बिरादरी से बाहर है मैंने कई बार बताया है पढ़ाई लिड़ाई में या फिर जिन्दगी में जो हर जगा उपलब्द होता है हर समय उपलब्द होता उसकी कोई बैलू नहीं होती खेते हैं गर की मुर्गी साग बराबर आप कितने बड़े माश्टर हैं आप कितने बड़े इंजीनियर हैं अपने गर में अपनी बीबी के सामने अपनी मा और अपने भाई बैन के सामने आप कुछ भी नहीं समझे रहे हो कि नहीं होता है ना ऐसा तो क्यों क्योंकि आप हर समय वहां उपलब्द रहते हैं अब यह कहानी मैंने क्यों जोड़ा इस लिए जोड़ा क्योंकि भाज्य अभाज्य का जो नियम है उनमें फाइक्टर लिया जाता है गुड़नखंड के आधार पर निकाला जाता है और वन यह हर संख्या के गुड़नखंड में आता है हर जगा गुसा रहता यह तो यह समझ रहे हो ना कि नहीं तो इफ लिए यह न तो भाज्य है न अभाज्य है जैसे इंसानों में होता नहीं देखे ओ, male, female, एक और भी होते हैं, third gender तो वो न male होते हैं न female होते हैं, उनके बीच की category होते हैं तो वैसे यह है, अब मैं इसको third gender नहीं बोल रहा हूं फिलहाल इसके भी इज़्जत करो थोड़ा, क्योंकि इसके बीना कुछ होता नहीं समझ गए न, तो अभाज्य संख्या जो सुरू होती है, वो दो से सुरू होती है और दो की कम खासियत नहीं है, संख्या दो की बहुत बड़ी खासियत है जैसे रावण की नगरी में बीवीशन जी समझ रहे हो, संख्या जो दो है, वो रावण की नगरी में बीवीशन की तरह है क्यों? क्योंकि दो एक मात्र ऐसी संख्या है, जो सम है, लेकिन अभाज्य है समझ रहे हो ना दो एक मात्र ऐसी संख्या है जो सम है लेकिन अभाज्य है जैसे वर्तमान में अगर हम बात करें रजनीतिक पार्टियों में तो मन लिजिए कोई रह रहा भाई कमल वाली पार्टी में गुडगान कर रहा है संकिल वाले का कॉछ तो क्या है वाले किमाले को गुड़गां कर रहा है है कि गारा किसी और कर तो वैसे यह है जी सफलर्पी Μपिसिन जी रावणद न एक पूजाराम चंदि की करते ठें तो वैसे संख्या दो है वे सम नहीं है है सम है लेकिन फिर भी अभाज्य है lighthouse कि जैसी कोई और संक्या नहीं एक यह को है अगर है तो आप बताए स्थाज एप व्य है कर यह जो लोग बार-बार कमेंट कर रहे हैं एक चीज पेस्ट कर रहे हैं दूर्गेश जी भाईया थोड़ा ठंडा होई जाओ तो एक दम मारे दिमाग काम करना बंद कर दिया इतना कमेंट कर दिया बलक कर दो थोड़ा देर के लिए तेबल ट्रीक यूटूब पर सर्च करो मिल जाएगा यहां पर अभी पंचड ना करो वह से भी पंचड है सब भवा निकली पड़ी है सुनो अब आगे चलें कुछ काम की बात करें देखिए यहां पढ़ते हैं हम लोग बहुत मस तरीकि साराम अराम से हड़बडी में नहीं भागम भाग नहीं जल्दी जल्दी करो जल्दी जल्दी नहीं फुर्षत में रात अपनी है तो कल मैंने आपको एक और अच्छा मज़ेदार तरीका बताया था कि LCM HCF में सुनिए सबसे आसान तरीका बताया था मैंने वन तू त्री और एक्षी लेलो फाइव का LCM बताये आधा मिनिट में लगेगा बताने में बताये जल्दी करिये अंसारी जी हां बताये थोड़ा मारकर में से आही वरलू अगर आपकी आग्या हो तो वह ऐसे भी बड़ी मांगाई है मैं सोचता हूँ वैसे रगलता रहूं मारकर तभी ठीक है जाने दो बिन से आह ठीक है दो त्याहिए छे पंचे तीस इसका करेक्ट आंसर है थर्टी अब कुछ लोग बहुत कुछ बता रहे हैं कोई 30 बता रहा है कोई 60 बता रहा है कल ही मैंने पढ़ाया था यह टेस्ट हो रहा है समझ लीजिए टेस्ट हो रहा है यह कुश्चन तो मिस हो गया किसी का मै मैंने अंसर नहीं देखा अब की मैं नाम बोलूँगा सबसे पहले जो बताएगा चलो इसका करेक्ट आंसर होगा 30 काहे को होगा क्योंकि मैंने बताया था भाईया हो बाबू राजा हो सबको बताया था कहा कि ऐसे नंबर जो आपस में कोई कामन फैक्टर नहीं रखते हैं यानि जिनको अपनी अडोशन प्रोशन से कोई मतलब नहीं है कि उनमें कुछ कॉमन है या नहीं है उनका मल्टीपल ही उनका LCM होता है यानि उनका गुड़ा करने पर ही उनका LCM आता है उनमें कुछ भी नहीं किया जाता सिर्फ गुड़ा कर लेते हैं पर डारेक्ट जैसे कुछ नहीं करना एक्टर फैक्टर इसमें याद रखना आप कभी बूलना मत आएसी दो या तीन चार संख्याइं चाजितनी हूं अगर उनमें कोई कामन फैक्टर नहीं है कोई गुड़नखंड कामन नहीं है तो उनका गुड़ा करके जो गुड़नफल आता वही वह LCM होता है बस और आएसी संख्याओं की एक और खासियत है भाईया हो बाबू हो इनका जो हसी याफ है वो वन होता हमेशा हाईयस्ट कामन फैक्टर और इनका एक नाम और होता आज CF का इनको GCF भी बोलते हैं और इसमें C लगाना बहुत जरूरी है अगर केवल जी अफ करत हो गें यह खतरनाक हो जाएगा तो इस लिए हम इसको कभी नहीं लिखते हैं क्योंकि इसमें लोग में खत्रे से बाज नहीं आते इसका मतलब होता है कामन फैक्टर य Works का मतलब होता है ग्रेटीष कामन फैक्टर सुझ गए ना हूँ के साबिक बात बताओ 19 और 5 का LCM आज Saturday है टेस्ट होगा आज 19 और 5 का LCM बताईए देखिए लोग कितने समझदार हैं कितने समझदार हो गए कितने समझदार तो हम आदे बुड़े हो गए तब तक नहीं हुए थे जबाब दीजिए जल्दी से फाला नमा कि जी अफ यह कौन है भाईया आगया हां बहुत अच्छे देखिए कुछ लोग तो पश्टा रहें कि हां गुरू बतायत रहें कि LCM गुड़ा करके आएगा अब इनका राजा का का है कि यह मल्टीपल का टेवल नहीं आ रहा है कि 19 का पहाड़ा नहीं आ रहा है 5 का तो आ रहा है न तो फाइब से मल्टीपल कर दो ना पांच नो पैतालिस हांसिल चार पांच इकम पांच आनो नंटी फाइप आएगा यह सब तिकडम हो गया पुराना आगे बढ़िए अब जाने दीजिए आज आप लोग रिवीजन कर रहे हैं का कर रहे हैं रिवीजन कर रहे हैं तो आप यह बताईए 79-79 में कौन बढ़ा इसमें कौन बढ़ा होता है ऐसे तो कुछ पूछते ना गाओ में कभी-कभी मुझसे भी कोई पूछाय लोग कन्फ्यूज कर देते हैं 89-89 और 89 छोड़िए उसको जाने दीजिए वो सब फाल्तू का सवाल है मतलब में आईए अब इदर सुनिए जो मैं काम की बात बोल रहा हूं भैया होई बताओ की अंडरूट 25 ठीक है और प्लफ का वन है यह परमिय संख्या है या नहीं है mag अगर यह परमिय अ्हाइज तो आप लोग फी लिखके कमेंट करेंगे यह नहीं अर लिखेंगे रेफनल नंबर अगर आप अर्मिय है तो आई लिखेंगे मतलब ए रेफनल नंबर कि सालनी सिंग प्रिया कि तुसील 89 89 ठीक है जबाद दीजिए पी और आई में आप लोग क्या लिख रहे हो भाईया बता दो ना जल्दी जल्दी से फटा फट गौतम ठीक है परभात तिवारी देखिए इसका करेक्ट आंसर है आर ये रेफनल नंबर है काहे को है क्योंकि ये बच्पन से सीधा फादा पैदा हुआ था बोला बाला तुनिए इसका वर्गमूल करेंगे तो फाई पाएगा और ये वन जुड़ जाएगा कुल मिला के छे हो जाएगा और ये सारे नियम कानुन का इमांदारी से ह्रेफनल नंबर का यानि स्स्पान-वन करते हैं तो बढ़ेखतर नाक होते हैं मतलब हैर्वान का कुछ भी नहीं होता तो मान लेते हैं हैं मेरे के बाद ये P.A.P.A.N.Q के रूप का हो जाता है इसलिए इसको क्या करते हैं कह देते हैं कि रिफनल नंबर है क्योंकि ये P.A.P.A.N.Q के रूप का है समझ गए ना अच्छा अगर इसमें मैं थोड़ा सा बदलाव कर दूँ थोड़ा सा रच्ची भरका और इसको मैं 26 कर दिया तो क्या आप ये रिफनल नंबर है की रिफनल बताईए ये अब रिफनल है की रिफनल है अब की इसका जवाब लेकिन ऐसा नहीं दोगे ए बाई कमेंट चल जाए ये अगर ये रिफनल नंबर है तो आप पी लिखोगे परमिये और इरिफनल है तो अ लिखोगे मतलब आपरमिये पी या ए लिखेंगे आपरमिये के लिए ए परमिये के लिए पी वर्सा यादो कुचीत सुना ली बस यही मैं चाहता हूँ Mr. Gautam यही मैं चाहता हूँ कि लोगों के दिल में थोड़ी सी जगा बना के रख सकूँ और अगर मैं एक घंटा बोलनू तो लोग एक घंटा सुने खुद को ऐसा बनाओ कि लोग आपके चुप होने का नहीं बलकि आपके बोलने का इंतजार करें इसका करेक्ट आंसर है यह इरेफनल नंबर है इरेफनल नंबर का है को है ऐसे समझ लो छोटा सा एक्जामपल कि आप कितने भी सीधे साधे हो पढ़े लिखे हो बहुत तेज हो कलास में ठीक है सब कुछ अच्छा है आप सबसे ज्यादा अच्छे नंबर लाते रहे हो टेस्ट में लेकिन एनुवल एक्जाम में अगर आप फेल हो गए तो सब माटी हो गया फिर घराव वाले ताना मारेंगे समझ रहे हो ना और आप कितनों लत्ताई लुक्खई की हो पूरे साल कलास भर में कुछ भी नहीं पढ़े हो लाश्ट में आप टॉप कर गए ना तो ऐसे क्या है यह सीधा साधा था अब तक 25 था लेकिन यह थोड़ा कड़ बढ़ा आ गया क्योंकि इसका आप जो वर्गमूल है वह पूर्ड संख्या नहीं आएगी यह इसका वर्गमूल फूर्ड संख्या नहीं आएगी यह दसमलों में आएगा फिर यह डेसिमल में हो जाएगा कुल मिला करके यह मामला बनेगा नहीं फिर इसका वर्गमूल नहीं हो सकता है वर्गमूल निकलेगा तोनाली बर्माजी ऐसा नहीं कि नहीं निकलेगा लेकिन दसमलों में निकलेगा और उसके आगे हम आपको नहीं बताने वाले क्यूंकि अभी आप DLA में पढ़ रहे हैं उसके आगे अगर हम जाएंगे तो टाइम लग जाएगा इसमें अभी बहुत कुछ होगा लेकिन हम वह सब नहीं करेंगे आपर बस आप इतना जान लो कि यहीं रेफेनल नंबर है कि लाइट चली गई थोड़ा कम अच्छा दिख रहा हूंगा तो कोई बात नहीं है कि आगे बढ़ें अच्छा एक बात बता और इसी में जीरो क्या है कि यह पर्मिय संख्या है क्या अगर यह पर्मिय संख्या है तो आप लोग क्या लिखोगे भाई कि लोग पी लिख देना और अगर आप पर्मिय संख्या है तो क्यूं यह पर्मिय है कि अपर्मिय है सुनने है यह सुनने जी रो पर्मिय है कि अपर्मिय है रूपेस अब जब तक लाइट नहीं आएगी न तब तक आप लोग बोर्ट देखना मुझे मत देखना पहले ना लाइट नहीं आती थी जब इन्वर्टर नहीं था खराब था तो हमारे खिलाड़ी इतने महान थे ना मुझे अंधेरम भी देखते रहते थे एक को लाइट नहीं जलती थी हाथ तो कलास चल रही फिलहाल आप लोगों की किरपा से उतनी रोसनी बन गई है कि लाइट ना रहे फिर भी चलता है हाँ इसका जो सही जबाब है जीरो का वो पर्मिय संख्या है सुन ने एक रेफनल नंबर है क्या है भाईया जीरो एक रेफनल नंबर है विकाज भी कैन राइट इंगलिस भी थोड़ा सीख लो जीरो अपन वन इससे पी अपन क्यू के रूप में लिखा जा सकता है क्योंकि इसका नियम कहता है कि क्यू ड़ज नाट इक्वाल जीरो क्यू ड़ज नाट इक्वाल जीरो लेकिन पी जीरो हो सकता है में भी पी जीरो हो सकता है समझ रहे हो जैसे आजकल जोड़ों में होता है हम जा सकते हैं कहीं भूम सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं लेकिन तुम नहीं कर सकते हो तुम करो कैसे हो मैं करूं तो तुम करो तो राफ लीला मैं करूं तो करेक्टर ढीला ऐसे मैंने कहीं सुना था सायद कुछ इसमें क्या है कि Q0 के बराबर नहीं हो सकता है अगर Q0 के बराबर हुआ तो उसे रेफनल नमबर नहीं मानते हैं अगर P0 के बराबर हुआ तो यह हो सकता है यानि यह क्या है परमे संख्या है समझ गए ना तो 0 क्या है रेफनल नमबर याद रखना क्लास का टाइम रात में 10 से 11 होता, सटर्डे है, सटर्डे को टेस्ट होता है, सटर्डे को टेस्ट होता, आज पढ़ाई नहीं हो रही है, आगे कुछ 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 गुश्चन कर लीजिए, इसको मैं इपलिए कहा क्यूंकि P और Q में दोनों में अंतर है, P 0 हो सकता है, लेकिन Q 0 नहीं हो सकता है, सबना अप लोगों ने, अच्छी बात है फिर, आप देखिए, मैंने आपको समी करण बताया था, एक वेश्चन बताया था न, सर्वसमिका भी बताया था, तो समी करण और सर्वसमिका की कौन सी बात आपको याद है, बताया था न लगबग, कुछ चीज़ें बताया था जो आपको याद होने वाली थी याद होगी चलिए ठीक है फिर एक बात बताईए एक बात बता हो तुम उसके आगे नहीं बोलेंगे पसीतना ही बतादो बस यक्स कमान यक्स कमान क्या आएगा सबसे पहले जो बताएगा मैं उसका नाम बोलूँगा पक्का गरंटी है चलो भी जल्दिये में पढ़ाया हूँ यक्स प्लस नाइन इक्वल वन एट्टी इसमें यक्स नहीं इसमें वाई लिख लो वाई कमान क्या आएगा विसाका सिंग डाटा खतम हो गया देखो भाईया आटा भले खतम हो जाए घर में लेकिन डाटा ना खतम होने दिया करो कि डाटा खतम हो जाता तो गड़बड कि इसी लिए सरकार आटा माहिंगा करके डाटा सस्ता कर रही है माइनस पांच बटा तीन इसका आंसर सबसे पहले बताए हैं बाई समीर जी ने और फिजा खान यह सबसे पहले बताई थी अच्छा मैं एक चीज़ जानना चाहता हूं कि आप लोगों को अगर एक क्लास सुबा कर दिया जाय तो नहीं सही रहेगा दिन में एक सुझाओ है जल्दी से आप बता दीजिए क्योंकि साम को लोगों का डाटा खतम हो जाता है यह डाटा के चक्कर में मेरा स्याहिक है भई या दिया भई और अगर सुबा या दिन में किया जाया तो कब क्योंकि रात में लोगों का बारा बज़े तक डेटा खतम हो जाता है क्योंकि लोग इतने इमानदार बन गए हैं न कि वो मैं क्या कहूं मेरे लिए कोई बैलूरी नहीं है कि डेटा बचा के रखे कि दिन में क्लास करनी चाहिए न चलिए इसके लिए हम पॉल करवाएंगे फिलहाल अभी चलिए क्विश्चन करते हैं इसमें वाई कमान आ इसका आंसर पांच बटा तीन आएगा माइनस पांच बटा तीन ओके ठीक है चलिए तो यह हो गया एक क्विश्चन आप लोग और बताईए फिर हम आगे बात करेंगे ओक्विश्च इसमें यक्स के मान बताईए तब तक मैं कम्यूटी में एक कोईश्चन पोश्ट कर दे तक मैं कम्यूटी में एक उस्चन पोश्ट कर दे रहा हूं आप लोग उसपर ओटिंग कर दे ना आपने वईचार तेख है तक ये मैं पॉल खतम कर दे रहा हूं जो चल रहा है मैं एक नया पॉल क्रीअट कर दे रहा हूं अब मैं question poll लिख रहा हूं जाना नहीं है class का new time ठीक रहेगा ए भाई रुख जा यार क्या हुआ यह आप लोग जबाब दीजिए राज सर्मा आज सभी फटा फट बताते जाईए अंसर बताईए मैं देख रहा हूं सबका कमेंट देख रहा हूं मैं question लिख रहा हूं भाईया बस आदा मिनट देदो मुझे बस प्लीज आदा मिनट अब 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 अबसा नहीं का है ऐसा हो जाता है देखे मैंने कम्यूटी में साथियों एक question पोस्ट कर दिया है आप लोग उसमें ओटिंग करना इमानदारी से एक बार ओट कर पाओगे इसलिए गलत ओट मत करना गलत ओटिंग मत करना सोच समझ के करना कि किस टाइम पर आप पढ़ सकते हो अगर कोई टाइम पर आप नहीं पढ़ सकते हो तो भी अंजाद कि आप किसी ऐसे टाइम पर करना जिस पर पॉसिबल है जिस पर आप पॉसिबल है पढ़ सकते हो उस पर ओटिंग करना है सोच समझ के करना क्योंकि आप change नहीं कर पाओगे change नहीं कर पाओगे याद रखना इसलिए सोच समझ के करना AM का मतलब सुबा का टाइम है PM का मतलब साम का टाइम है याद रखना सुबा किवल 11 बजे एक possible है बस उसके पहले मैं खुदी नहीं कर पाओँगा सोच समझ के जिस पर संभव हो सके दिन में अगर चले तो मुझे पता है कि दो बजे में जादा जाएंगे लोग सभी ओटिंग कर देना जरूर कुश्चन आपके कमेंट में आ गया होगा नीचे आईए बात करते हैं आगे ताइम बदल नहीं रहा हूँ अभी आप लोगों से राय ले रहा हूँ समय नहीं बदल रहा भी कुछ इसमें भाई साहब ये 5 प्लस 3 हो जाएंगे हाँ तीन प्लस 2 ना यक्स कमान माइनस 3 और माइनस 2 आएगा माइनस 3 और माइनस 2 शही है न यहीं आएगा न अगर गुड़नखंड करोगे तो एक्स प्लस 3 एक्स प्लस 2 आएगा एक्स प्लस 3 एंड एक्स प्लस 2 ठीक हैं जिनका आप्सन नहीं है ओटिंग में वो भी कोई एक आप्सन सेलेक्ट कर दें जिस पर पॉसिबल होगा किसी न किसी पर थोड़ा बहुत पॉसिबल होगा आईए टेस्ट हो रहा है तो कुछ कुछ कोईशन कर लो का है को टाइम बेस्ट कर रहे हो यह आप लोगों के बड़ा ही काम का फर्मूला है A प्लस B का होल स्क्वाइर A का स्क्वाइर माइनस B का स्क्वाइर माइनस 2AB क्या यह सही है बोलिए क्या यह सही है A माइनस B का होल स्क्वाइर इक्वाइर एक का स्क्वाइर प्लस B का स्क्वाइर माइनस 2AB इन दोनों में कौन सही है जबाब दीजिए अभी क्लास का टाइम सही बदला नहीं जा रहा है सिर्फ आप से राय ले रहें कि आप कि इस टाइम पर ओटिंग कर रहें ज़्यादा ज़्यादा हाँ लेकिन सोच समझ के करना कि अगर उस टाइम पर किया जाए तो आप पढ़ सकें सुजीत मिसरा ठीक है सुजीत जी बहुत अच्छे देखिए इसमें दूसरा वाला फार्मूला सही है पहले वाले में थोड़ा चिन्न में मिस्टेक है पहले वाले में क्या है भाईया चिन्न में मिस्टेक है है न बाबू सही न देखो मैं बता रहा हूँ यह जो प्लस वाला सुत्र है भाई सहाब यह हर जगा प्लस होता है ठीक है यह B वाला सही है माइनस वाले में याद रखना यह चिन माइनस होता बागी सब प्लस होता है ओके इसमें कोई डाउट किसी को नहीं ओके ठीक है आज ज्यादा कुछ बढ़ाई नहीं हो रहे है क्या बढ़ाई होनी चाहिए न आप लोग सर्बसमिका का एक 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 जामपल बताएंगे एक और बताईए यह कुश्चन है यक्स इंटू यक्स प्लस वन प्लस फाइफ इक्वल जीरो क्या ये रहेखिक समीकरण है यास या नो क्या ये रहेखिक समीकरण है जबाब दीजिए diffus linear equation यास या नो साख्षी सिंग बिपुल सुकला एपी लाई विनोध बटरफलाई यह विनोध अलग है बटरफलाई अलग है आप टेस्ट हो रहा है आप लोगों को बताना है जिनको नहीं आ रहा है उनको टेंसन नहीं लेने का टेंसन देने का है बस चलिए टेंसन लेने का नहीं बिल्कुल भी यह रेखिक समय करन नहीं है काहे को नहीं है क्योंकि बिना किसी की आप रियल्टी देखे नहीं समझ सकते हैं कुका इसा है जिसे हमें देखरो बड़ा फीदा फादा है तुम्हें लग रहा है न कि बहुत अच्छे हैं ना हम लेकि इसका मल्टीपल करो पहले अंदर में कोश्ठक लगा है तो यह यक्स का स्क्वाइर प्लस यक्स प्लस फाइप इक्कॉल जीरो यह इसका अफली रूप है तो यह अब लिनियर एक्वेसन नहीं है दुगात समी करण है ठीक है आया बात समझ में एक एक्वेसन और आगे लिखो समझो यक्स स्क्वाइर इंटू वन अपान एक्स प्लस वन इक्कॉल जीरो क्या यह लिनियर एक्वेसन है क्या यह लिनियर एक्वेसन है प्यार यया नूग है यह लिखो गे और नहीं है तो ना लिखो के जैसे चैटिंग में करते हैं जाना बेला बाबू ने थाना थाया नहीं थाया तो नहीं और थाया थो हाँ है चलो बताओ यह लीनियर रिक्वेसन है या नहीं का बोल रहे हो अब थाना थाया नहीं थाया वो मत बताना उससे नहीं मतलब है भाई यह बहुत हीट हो रहा है लैप्टाप एक मिनट रुख जब है आग लगी है इसको कि मोहित खन्ना कि कुछ समझ में आ रहा भाईया कि नहीं आ रहा है कि सुस्मा परजापती है हम ठीक है कि यह लीनियर रिक्वेसन है अब लीनियर रिक्वेसन है rim, देखो कैसे विकाज देखो यह एक गहाथ है उपर दो गहाथ है यह उक्ष का स्क्वाइर रपान युक्स प्लस वन इक्कॉल जीरो होगा इसे आप ऐसे भी कर सकतो समझने के लिए फ्लस व में इक्कॉल जीरो होगा आप ईसे कह सकतो कि je लीनियर रिक्वेसन है हल करने के बाद जुआया उस पे नजर रखते हैं समझ रहे हो यह नहीं कि पहले ही देखने मकादी खराया है समझ गए ना कि नहीं पेपर में आपके आ सकता है सही कुश्चन आपसे दुई नंबर में पूछा जा सकता है ठीक है समझ रहे हो अच्छा एक और चीज बता दीजिए एक और चीज बता दीजिए चुपके से बताईए कोई जानने ना पाए अगर इसकी लेंथ यह टू सेंटिमीटर है तो वातिद्धा एरिया पहले तो इस इस आत्मा का नाम क्या है बताओ क्या है यह इस फिगर को क्या बोलते हैं कुछ लोग ने तो पहली बार देखा है रहे बाबा चस्मा निकाल के देखना अच्छा लग रहे है ना कि एलान बाए को भाई थोड़ा सब देर के लिए इस्टाफ करो यह एलान बाए के चक्कर में सब एलान हो जाएंगे जो डबल हैं वो भी गड़ा जाएंगे नहीं भाई हसने दीजिए लड़ाई लड़ाई मत करिये लड़ाई मत करिये लड़ाई करने का नहीं अजते रहिए बोलते रहिए चिलाते रहिए बिल्कुल कोनों आयत बोल रहा देखो देखो यह तने चा कहूं इनको मैं गरियाद उन तबो नहीं सही है कहेंगे गुरु जी बहुत हरामी है अभी जिए इसको आयत बता रहे गौतम जी आयत लग रहा है आपको यह क्यों मैंने गलत किया का कंफ्यूजन वाला है ना चलो इसको थोड़ा किलियर कर देता हूं ठीक है मैं कुछ नहीं कहूंगा आपको जो भी लग रहा हो कुछ लोग आयत समझ रहें कुछ लोग वर्ग स ज्यादा लंबा है ठीक है अब देखो कि अब भी आयत लग रहा है का कि अब सभी लग रहा है ना तो यह वर्ग है मैंने इसको स्क्वाइर की रूप में बनाया था मैंने इसका क्या पूछा था एरिया पूछा था ठीक है और इसका भी एरिया बता दो अगर यह तीन सेंटिमीटर है यह पांच सेंटिमीटर है अब सुन लीजे मैं बता दे रहा हूँ यह वर्ग है स्क्वाइर जिसे बोलते इंगलिस में इसमें चारोसाइड इक्वड होती है तो किसी भी बंद आक्रती का छेतरफल उसके द्वारा घेरे गए छेत्र को कहते हैं ठीक है किसी भी बंद आकरती का छेत्रफल उसके द्वारा घेरे गए संपूर्ण छेत्र को कहा जाता है समझ गए आप लोग की नहीं किसी भी बंद आकरती द्वारा घेरे गए संपूर्ण छेत्र को उस आकरती का छेत्रफल कहा जाता है तो भाईया छेतरफल निकालते कैसे हैं? छेतरफल निकालने के लिए लंबाई चोड़ाई का घुड़ा करते हैं. इसमें सन्योग से लंबाई भी वही है, चोड़ाई भी वही है. टो हम कहते यहीं कि वर्ग का छेतरफल बराबर भुजाई स्क्वाई होता है सूत्र बनता है यह से क्योंकि लंबाई चौणाई बराबर होती हूँ लिए भुजाई स्क्वाई फार्मूला बन जाता आ है रिए PAL इस्क्वाईर मतलब 2 का इस्कॉाईर इकन ज़ूरी है अगर आपने सेंटिमाटिया स्क् congestion नहीं लगाया तो इसको उतना नहीं लिखार नहीं तो गलत इसमें क्या है किया ये तीन सेंटीमेटर ये पांच इंटीमीटर कि इसमें भी वैसे होगा hem अब लोग सही बता रहे हैं गलत है है शेटरफल निकाल रहे हैं एरिया निकाल रहे हैं ठीक है सेंटीमीटर स्कॉयर जरूर लिखना इसमें छेत्रफल क्या हो जाएगा लंबाई चोड़ाई का तो पांतियाई 15 सेंटीमीटर का स्कॉयर जरूर लगाना समझ रहे हो ना जैसे साधी करने के लिए बाराती जा रहे हो नहां कि नहीं गए हो वहां से लुटा दिये गए तो ग इसकाल लिए हो सेंटीमीटर का इसको नहीं लगाओगे तो उत्तर गलत काट दिया जाएगा तो यहां पर इसकॉयर लगाना ज़रूरी है समझ गए ना सभी की नहीं समझ गए अच्छा ठीक है हाँ आयत के परतेक इंगल 90 होते हैं 90 होते हैं अच्छा एक और बहुत ही छोटा सा कोश्चन मैं पूछ रहा हूं देखिए हमारी कोशिस होती कि आप बीटीसी डियेलेट में 25 में 25 नंबर पाएं और जो इस कलास में मै सा कोश्चन है अगर ये एक तिरभुज यह इसका अगर ये कौण 70 अंसका है और ये कौण 50 अंसका है तो बताईए एक कितने अंसका होगा इमांदारी से बताना कितने अंसका होगा जल्दी जबाब दीजिए और सेशन को लाइक करते चलो बाबू ऐसे मज़ा नहीं आ रहा आप लोग लाइक नहीं कर रहो भाईया कितने अंसका हो गई है जल्दी करें फटा फट 12 आ जाए फर्स स्वेस्टर में काफी है नहीं 12 की उमीद ना करिए 25 की उमीद करिए तब तो बैमानी है मेरी कलास की गोर बेज़ती है अगर बारा की चकर में पड़े हो मेरी कलास में आया वो फिर सोच रहो बारा नंबर मिल जाए गोर बेज़ती है अरे 25 में 30 नहीं मिलेगा तो 25 तो मिले साथ पांच बारा 120 इसमें से गटा उसाथ आएगा उल्टा गटा दिया ठीक 60 डिग्री आएगा त्राइंगल के त्रीनों साइड का सम 180 होता है 180 से आप क्या करोगे 180 से भाइस आप इन दोनों को जोड़के घटा दोगे यह तो मैं उल्टा लिखा हूं तुम्हें कन्फ्यूज करने के लिए बस आठ हंस आएगा 60 डिग्री आएगा समझ में आया ना आया समझ में तो एक चीज बताओ और सुनो ध्यान से मैंने च्यार अचर बताया है ना माइनस पांच बटा तीन यक्स स्कॉयर में यक्स स्कॉयर का गुडांग क्या होगा इसका गुडांग बताओ जल्दी से क्या होगा जबाद दीजिए क्या आएगा जल्दी करिए एनिवन फिर आज वही टाइम हो गया तो मैं क्या करूँ रोज तो वही सामझ में हो जाता है मैंस फाइब अबांच छिए माइनस फाइब अबांच फरी होगा ओके कुछ कुष्ट्चन में दे रहा हूं आप लोग इन्हें करके आना ठीक है, कुछ question मैं दे रहा हूँ, इनको आप लोग लिख लीजिए, इनको कर लीजिए का घर पे X plus 8 equal 3X X के मान निकालना है X plus 4 equal 2X 3 upon 2X minus 4 equal 3X 5 upon 2 plus 3 equal 22 upon 2 नोट कर लीजिए, इनको आप लोगों को करना है घर से चाहिए घरे करें, चाहिए दुआरे खुछ question भारी दे दे रहे हैं, इनको करवाएंगे नहीं आएगा तो भाई इनको permanent block किया जाएगा, एलान बॉय को, अब हमेशा के लिए, क्योंकि एकदम गंद मचा दिया ये आती कर दिया जिसे बोलते है नाम भी वैसा है उपर वाला लिख लिए ना आज आप ये सीखोगे, अगर समीकरण के मूल दिये गए हैं, तो समीकरण कैसे निकालते हैं ठीक है जैसे मैं एक question लिख देता हूं, 5 और minus 2 question है 5 और minus 2 ये समीकरण के मूल है तो इनसे आप समीकरण कैसे निकालोगे प्रियांसी तिरपाथी जी कलास चल रहा है, मुझे लग रहा कि ये देख नहीं पा रही है तो मैं एक बार comment में link दे दे रहा हूं, पेस्ट कर दे रहा हूं आप लोगों में से कितने लोगों को पता है कि ऐसे करके आप निकाल लोगे बोलो किसी को मालूम है, जिनका कलास नहीं चल रहा है, नीचे दी गई link पर क्लिक करके रिफ्रेस कर लें कलास शुरू हो चुकी है तो मैंने ये link बना दिया है, ये लोग रिफ्रेस कर लें भाई साहब चलिए, ओके नहीं पता है, सुनिए अब सुनो अगर समीकरण के मूल दिये हैं तो आप समीकरण कैसे निकालोगे, समझो यहाँ पर समझो इनको साथियों A और B मानते हैं, ठीक है? जो मूल होते हैं, उन्हें क्या मानते हैं? A और B ओके? इसका सुत्र होता एक जब समीकरण के तो मूल दिये हो तो दिगात समीकरण बराबर यक्स स्क्वाइर प्लस ब्रेकट में A प्लस B यानि मूलों का योगफल ओके? और फिर प्लस मूलों का गुड़नफल बराबर 0 यह माइनस होता है याद रखना है मूलों का गुड़नफल मतलब A इन्टू B लेकिन इसमें एक चीज और भी ध्यान देना है कि योगफल में आप यक्स भी करोगे ठीक है? योगफल यहाँ पे आप यक्स भी करोगे साथ में इन्टू यक्स और A इन्टू B इक्वल 0 यह क्या है फर्मूला है समझने की कोशिस करना तभी कोशिस करें देखिए यह क्या हो गया आपका फर्मूला देखिए इसको लगाते कैसे हैं इसको कैसे लगाते हैं मैं उसको भी बता देता हूं यह लोग यार बिना लिंक सेर किये जान नहीं पाते हैं कंडिडेट बड़ी मुसीबत इनकी ये हैं जुड नहीं पाते हैं लोग भेजना पड़ता है मुझे चलिए अब क्या है ये ये समी करण के मूल हैं ये पहला मूल है ये आपका दूसरा मूल है ये पहला मूल है ये दूसरा मूल है ओके देखो भाई समझो यक्स स्क्वाइर एफे ही लिखोगे माइनस देखो ये माइनस में दो दिया है ध्यान रहे तो अगर हमें ए प्लस भी निकालना है यहां से देखो तो क्या आएगा एकी जगा पर पांच और फिर प्लस भी की जगा पर माइनस दो यानि पांच माइनस दो बराबर तीन आएगा बोलो आएगा ना समझ में आ रहा कि नहीं कलास सबका चल रहा यार ये सब बोल रही कि मेरा नहीं चल रहा है क्यों विसाल इननी सर्मा कभी नहीं चल रहा है चल तो सबका रहा है मैं इनको क्या करूँ आगे जाने दो कुछ ने बोलना तो फाइब माइनस टू में आप यहां पर करोगे इन्टू एक्स प्लस देखो यहां पर कैसे फाइब माइनस टू आया यह मैंने बता दिया यहां लिखके ए इन्टू बी एक जगा पर पाँच बी की जगा पर माइनस का दो यहां पर ध्यान रखना आप मजला कोश्ठक भी लगा लेना क्योंकि माइनस में बराबर जीरो इस तरह से साथ ही मेरे एक्स का स्कॉायर माइनस पांच में से दो जाएगा तो तीन इंटू एक्स और प्लस यह पांच दूना दस माइनस का दस आएगा ठीक है बराबर का जीरो तो देखो बाबू यहां से समझो यक्स का स्कॉायर माइनस 3x यह प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस करते हैं इक और 0 यह आपका सम्हिकरन आएगा यहां पर ध्यान रहे अगर यहां लाष्ट में बराबर लगा है तो इस टारटिंग में आप एरो लगाओगे क्या लगाओगे एरो लगाओगे बस बराबर नहीं लगाओगे दो जगा ठीक है ओके किसी को कोई डाउट है तो बताओ नहीं समीकरण लिख लिजिए यह आपका क्या आगया इक्वेसन आगया इस तरह से अगर कोई भी समीकरण के मूल दिये गए हो तो आप उनका इक्वेसन निकाल सकते हैं जैसे अभी तक आप दिये गए समीकरण से मूल निकाल रहे थे यानि यक्स के दो मान फाइंड कर रहे थे ना पिछली कलास तक अब इसमें क्या है अगर दो मूल दिये गए हैं तो आप इक्वेसन निकाल लोगे यह परिक्षा में इसमें से आ सकता है दो नंबर में चलिए एक और बताईए फार्मूला सिर्फ बचाना है बाकी चीज़े मिटा देना है सभी समझ गया हो ना भाईया हूं आईए अगर समी करण के मूल पांच वा साथ है पांच वा साथ हैं अगर तो कैसे करोगे बताओ क्या आप इक्वेसन फाइंड कर लोगे यह दि किसी क्वाड्रेटिक इक्वेसन के दो मूल आपको दिये हैं चलिए इक्वेसन फाइंड करके दिखाते हैं इसी फार्मूले में लाके मान रखना है जहां पर एक ही जगा पर पहला गिंती और बी की जगा पर दूसरा वाला एरो लगाते चलो एक ही जगा पर पहला गिंती यानि पांच और प्लस बी की जगा पर साथ एक ही जगा पर पहला गिंती फाइनल में आपका एक्स का स्क्वाइर माइनस साथ पांच बारा एक्स और प्लस ये बारा एक्वल जीरो कितना आसान है ना क्यूं आसान है की नहीं आसान है ना नोटिफिकेशन मुझे नहीं लगता कि इस कलास का जा रहा है आज कली लिए ये कलास रिष्टर चल रही है मुझे इसका नोटिफिकेशन भेजना ही पड़ेगा सबी कंडिडेट को ये बता दें जो इसमें जुड़ पाए हैं कि भाईया आप टेली कराम पर पीवियार स्टेडी जरूर ज़ाइन कर लिजिए क्योंकि कलास का नोटिफिकेशन आपको डेली यूटुब से नहीं मिल सकता है इंटरनेट बचा के रखा करो अगर साम को पढ़ना है तो इस तरह से आप लोग और भी कर लेना मैं एक और भी दे दे रहा हूं अगर मूलों का सिर्फ योगोफल निकालना रहे तो क्या करोगे एक मिनट यहां पर माइनस था तो माइनस तो आया है ठीक है आ गया समझ में अब ठीक है चलो एक कुश्चन दूसरा लिखिए अलग टाइब का अब इस टाइब के आप लोग कुश्चन कर लीजिएगा मैं इधर साइड में कुश मूल दे दे रहा हूं आप एक वैसन बनाना होमवर्क के लिए लिख लीजिए इसको घर पे वर्क करिएगा इसमें लिख लीजिए इसमें कुश्च वर्क करिएगा आप लोग जैसे समी करण के मूल है साथ और तीन माइनस का तीन और पांच माइनस का दो और माइनस का साथ माइनस का नो और प्लस का तीन ठे और माइनस का दो आठ और माइनस का पांच यह क्या है समी करण के मूल है आप लोगों को समी करण फाइंड करना है ठीक है समी करण के मूल दिये हैं समी करण निकालना है कितने लोग कर लेंगे कितने लोग कर लेंगे बोलो बता भई कर लोगे न इमांदारी से बोलो जैसे मैं अभी बताया हूँ बिल्कुल वैसे आपको करना है डॉंट वरी बिल्कुल टेंसन नहीं लेना का अब अब कोपड़ी भी लाके रख दो अपनी वाली अपने वाले का सबका टेंसन मुझे दे दो हम साब मर्जन मैनेज करेंगे रजेश्ट करेंगे चलो लिखो जल्दी फिर लिख लो भाई यह लिख लो लिख लो मां सिर्फ टेंसन देने को बोला हूं बस सबका अपनी अपने को मुझे मत देना क्योंकि हम नहीं जेल पाएंगे सब कि समझ रहे हो ना भाई हम अधियों सभी समझ गए मेरी बात को कर लेंगे ठीक है कोशिस करिएगा कौन से दूफरे चैनल पर कलास चल रहा वही यहीं एक चैनल पर चल रहा मिस्टर तो आप चल लिए कुछ और सिखिए अगर समी करण दिये हैं तो मूलों का गुड़न फल कैसे करेंगे मूलों का योग फल कैसे करेंगे लिखिए अगर कोई question दिया है और कहा जाए कि इसके मूलों का योग फल ग्याद कीजिए या मूलों का गुड़नफल ग्याद कीजिए तो ये कैसे करेंगे मारकर चल तो रहा था ना सही question है y का square plus 3x plus 1 equal 0 कि मूलों का योग और गुड़नफल ग्याद कीजिए बताईए जबाब दीजिए जबाब दीजिए सभी फटा फट नहीं कर पाएंगे टेंसन मत लीजिए मैं बता रहा हूं बिलकुल रुके रहिए मैं बता रहा हूं सब देखो भाई मूलों का जो गुड़नफल होता है वह अचरपद अपान एकस स्क्वाइर का गुड़ांख होता है बहुत आसान होता इसका सूत्र इसका फर्मूला बिलकुल इजी होता है एकदम आसान सुनला सुनला इधर सुनो मूलों का पहले तो सूत्र लिख लो इधर सूत्र ये फर्मूला अलग है मूलों का गुड़नफल इक्वल होता है अचरपद अपान एकस स्क्वाइर का गुड़ांख तो देखो भाई साब बाबू देखो दिख तो रहना वहां तक ये थोड़ा गंदा का ये लिख रहा हो इसको अच्छा लिखो ना अपनी सकल भी गंदी किया इसको भी गंदा देखिए अगर हम इसकी कंपेर करें इसके दुगाद समीकर्ण के इस्टेंडर इक्वैसन AX स्क्वाइर प्लस BX प्लस C से तो बाबू यहां पर ये समझो कि अचरपद यानि C और X स्क्वाइर का गुड़ांग मतलब A यानि साटकट में अगर हम फार्मूला चाहें तो C अपान A होगा याद रखना दुगाद समीकरण में अगर आपको मूलों का योगफल नहीं अभी सिर्फ गुड़न फल अगर गुड़न फल पूछे तो आप सूत्र C अपान A लगाओगे अगर हम इस क्वेश्चन में अंसर की बात करें तो इसमें कंपेर करो C कमान A है और A कमान A है क्योंकि यहाँ पे कुछ है नहीं ठीक है तो भाई साहाब बाबू हो वन अपान वन होगा फाइनल में इसका अंसर एक आएगा इसमें कोई किसी को डाउट है तो बता दो वन आएगा मूलों का क्या है गुड़न फल है याद रखना ताक्षी मिसरा कुछ समझ में आ रहा थोड़ा बहुत पार्थ महराज आपको भी आया अच्छा इसमें मैं थोड़ा अगर बदलाव कर देता हूं माल लो इसको सेबन कर दिया इसको नाइन कर दिया अब आप लोग मुझे इसमें मूलों का गुड़न फल बता सकते हैं क्या कि वो दिया बोली एक बार सभी यस बोलेंगे कुछ भी नहीं प्बीस सिर्फ यस बोलो कमेंट कर के चलो ए मैंने सिर्स और सिर्फ कुईश्चन का पार्ट मिटाया आप ही यह सभी सूत रह कुछ मिट संगीता कुमारी बriver रखके प्रियान सी तिरपाथी तुले मानी जी क्या क्या गलत लग रहा है जैसे भी कुष्टन है कैसे भी यह सबको लगाना है इसका मतलब यह सब जग रहे हैं कमेंट आने शुरू हो गए सब जग रहें अच्छा लग रहा देखके प्रगती पावल साग्षी दिक्षित साल्ची मिस्रा सिल्पी अलका सालनी प्रीती अभी ये सो के उठी है अभी गुड मानिंग हो रहा इनका चलो सिंपल है इसमें देखो बाबु अगर आप कंपेर करोगे भाई तो ए देखो एक यहां पर यह स्कौर रहे या वाई स्कौर रहें कुछ भी हो सकता है हाँ तो यहां कि रहेगा यह यह तो यहां भे भी यह 받고 ही रहेगा इस बात को भी िषज ध्या ह्न रखना हाँ इम्रान सुलेमानी जी माफी चाहता हूँ वो चीज मिस्टेक था मान रहा हूँ दोनों चर एक एक ही रहना चाहिए तो यहां से A कमान 9 आएगा C कमान कंपेर करोगे भाईया बाबू 1 आएगा तब आपका क्या हो जाएगा A कमान 9 C कमान 1 वन अपान 9 अंसर आएगा पीवानी साक्या का सबसे पहला अंसर है नहीं उसके पहले सालनी का था प्रियांसी का था अच्छा है एक बात बताईए क्या यूटूब ने आप लोगों को आज कलास का नोटिपिकेशन दिया था कि पी वियार स्टडी लाहाबाद जी लाइब नाउ नहीं दिया था ना दिया था क्या नहीं न अगर दिया था तो आप लोग याच लिखे कमेंट करिये नहीं दिया था तो यन इसमें से याच या यन जरूर लिखिए ये तो हो गया इसका गुड़न फल अब योग फल कर लीजिए इधर नीचे सुत्र लिख देता हूँ हिंदी में समझ में नहीं आता है आएगा यक्स का गुड़ांक माइनस में और यक्स स्कॉयर का गुड़ांक कुछ लोग हाँ बोल रहा है कुछ लोग ना बोल रहा है भगवान जाने लिखो जो जादा देखेगा जो डेली हमें देखेगा बहुत सारा क्लास देखेगा उसको यूटूब नोटीपिक इफन जरूर देगा मूलों का योगफल इसमें क्या होता भई यक्स का गुड़ांक अपान यक्स स्कॉयर का गुड़ांक यह होता है कोश्ठक बंद कर लो इसमें और माइनफ लगा लो या इसे ऐसे भी कर सकते हो उपर साइड माइनस नहीं पूरे लगा दो ठीक है यह सूत्र होता है ठीक है समझ गए न आप लोग अन्नु बोल रहीं कि जल्दी जल्दी के चक्कर में अच्छे नहीं पढ़ाते हैं पहले अच्छा पढ़ाते थे यह भी एक विलेम है मतलब मैं क्या करूं मैं कहां चला जाओं भई लिखो अब देखिए अगर हम इस सवाल की बात करें या फिर इसी सूत्र की बात करें तो यक्स का गुडांक यानि B फाइनल मैं माइनस B अपान X-Square का गुडांक मतलब A यानि शूत्र में आप याद रखोगे अगर योगफल की बात है तो माइनस B अपाने क्या है माइनस B अपाने और अगर गुड़नफल की बात है तो C अपाने ये सुत्र्यादकना अगर मूलों का योगफल पूछेगा तो माइनस B अपाने अगर गुड़नफल पूछेगा तो C अपाने और ये ABCD क्या है यहां से देख लीजिए अब जो लोग नए नए खिलाड़ी आए हैं उन्हें नहीं समझ में आएगा क्योंकि उन्होंने पिछला कलास देखा ही नहीं तो उनको यह नहीं पता कि यह ABCD कमान कैसे आएगा और यह कौन से जानवर का नाम है तो इसलिए सीरियल से देखना बहुत जरूरी है मतलब किसी भी तरह से यह जीने नहीं देना चाहते हैं अगर जल्दी जल्दी पढ़ाओ तबोगरी आएंगे दीरे दीरे पढ़ाओ तबोगर यह आएंगे दीरे दीरे में कहेंगे रहे इसी में मार पांच दिन से यह लगा रहा है जल्दी जल्दी पढ़ाओ तबोगरी आएंगे पुल मिला के जीने नहीं देंगे इनका मतलब अभी देखिए परदान मंत्री जी को रोज लोग गाली देते मिल जाएंगे है न कि बड़ा गंदा कर रहा है अच्छा नहीं कर रहा कुछ भी है जो कुछ नहीं करता उसे लोग गरियाते जो कुछ नहीं करता हुसे लोग कुछ नहीं बोलती है हमें इसका कोई टैंसर मैं चलिए अब क्या होगा अब मुझे खुदर नहीं बता क्या होगा चलिए इसमें थोड़ा question बदल दीजिए यह 10y का square और यह 5y प्लस 3 इसमें मूलों का योगफल बताईए मूलों का योग और मूलों का गुड़नफल मैं इंगलिस में भी बता दूँगा कल चलिए टेंथर मतलीजी आज हिंदी पढ़ लीजी देखिए अभी अभी मैंने सुत्र बताया था अभी अभी मतलब आज आज की डेट में कि मूलों का योगफल जो होगा वह माइनस का भी अपान ए आया था मैं पूरी कहानी नहीं लिखूंगा यह सी अपान आया था अब सभी इमानदारी से मुझे यह बता दो चाचा लोग की अब चाची लोग भी बताना यहां बी कमान क्या होगा इसी क्वेशन में बी कमान क्या होगा कलपना निसाद प्रग्या संगीता आचल पटेल संगीता सालनी सर्मा यह यार एक चीज है मैंने यह देखा भाई कि इस कलास में सिर्फ लड़कियं लड़कियं पढ़ती है का रात में लड़के लोग कौन पत्तर उल्टें चले जाते हैं का बोलते हैं पोथी पढ़ते हैं या फिर इनी लोगों को मैद पढ़ना है या फिर इनी लोगों को मैद नहीं आती है क्या वजा है कि वजा क्या है भाई अब ये मत बोलना वजा तुम हो ने तो सब खराब हो जाएगा चलो पांच है अब देखो इसे में भी लोचा है कोई पांच बता रहा है कोई माइनस पांच बता रहा है ए भाईया पहले इज़रे सुनू अगर हम सिर्फ बी का मान पूछे यहां फे तो सिर्फ पांच है माइनस में नहीं है माइनस में तो वहां जाने के बाद लग जा रहा है सुत्र में वो माइनस में नहीं है ठीक है तो माइनस में नहीं है माइनस तो यहां लग जाता है फाइव अपान ये ए है नाइन नहीं है एक अमाना करें हैं से कंपेर करोगे 10 है इनको हल कर लोगे तो 5 एकम 5 5 2 10-1 अपांट टू इसका अंधर हो क्याएगा माइनस वन अपांट टू ओके क्लियर हो रहा ना किसी को कोई डाउट हो रहा तो बता दीजिए एक बात याद रखिएगा मैं बार बार बोलता हूं यह कलाफ रोज रात 10-11 बजे होती है आप लोग समझदार हैं कोई छोटे बच्चे बच्ची तो हैं नहीं इंट दिन में मोबाइल में वाटसप और यूटूब चला के खतम ना किया करिए बचा के रखा करिए कि साम को पढ़ना है कि अगर चोटे बच्ची बच्चा है भाई-बहन मोबाइल लेकि भागतियन के कानेम लपोट के मारी एक ती यह रख फोन रख बग समझ रहना अक्सर क्य या वाटसप में देखने और दिखाने वाले आसिक और आसिकियां उनसे तो फिर हम कुछ नहीं कह सकते हैं लेकिन वह भी कोशिस किया करें डाटा बचायक रखा करें क्योंकि जब जिन्दगी में कुछ सफलता मिलेगी तभी वो सब मिलेगा तभी वो सब अच्छा लगेग वो कैसा अभी एक मैं हाँ थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है जैसा दर्द हो वैसा मंजर होता है और मौसम तो दिल के अंदर होता है अगर आप अंदर से बहुत ज्यादा उदाफ है कोई बहुत ही कीमती चीज़ को गई है या कुछ पहुत ही गडबड हो गया है और आपको हनी मून पे ले जाक बैठा दिया जाए समझ रहे हो चलो कम समझ पा रहे होगे मान लो मेला लगा है कहीं खुब अच्छा सा लोग रहे हैं वहां पर आपको ले जाकि अगर डांस कर आया जाए तो आप नहीं कर पाएंगे अंदर तो आपकी कुछ और चल रहा है है मैं न है तो अगर पडोसी घर में आग भी लगी है जल भी रहा है तो फिर कोई फ़रक नहीं पढ़ने वाला कि समझ रहे हैं इसलिए आत्मसंदुष्टी बड़ी चीज है इस समय देखिए मैं यह सब बातने क्यों बोल रहा हूं जरूरी है इस समय महांगाई खुब चरम पर है क्योंकि टमाटर 80 रुपय किलो मिल रहा है कि कोई भी सब्जी मार्केट में जाओ परवल लेने जाओ 100 रुपय 120 रुपय किलो मिल रहा है महेंगाई खुब बढ़िया से 200 रुपय दूसर रुपय तेल मिल रहा है लेकिन उससे पूछिए जो 10,000 रुपय रोज कमा रहा है उस चार-पांच सो खर्चा कर दे रहा कौन बड़ी बात है कि एक लीटर सरसोग तेल लाके रोज नहाए क्या फरक पड़ता है कि नहीं नहीं है तो उसका अंदर की बात जो मैंने बताया कि जैसा दर्द हो ऐसा मंजर होता है मौसम तो दिल के अंदर होता है कुछ लोग कहेंग जितनी पैसा है न वो सिर्फ पांच परसेंट लोगों के पास में है बाकी नबबे परसेंट लोग ऐसे बिरोजगार गरीब घूम रहे हम लोग जैसे अच्छा नहीं कि हम लोग हमारे पास बहुत सारा कुछ है हम भी उसी में है कि चलिए आगे बात करते हैं फिलहाल तो मेहनत करिए सब कुछ होगा कि ती अपान ए सी कमान क्या होगा यहां से देखो थ्री है एक कमान ट्यन है यानि थ्री अपान ट्यन कितना आया तीन बटा दस कि समझ में आया यह आपका कुष्टन का अंसर हो गया कि हो गया ना इसमें किसी को कोई डाउट नहीं तो यह चीज आप कर लीजिएगा इसको थोड़ा साइड करिए नहीं ओबर हो रहा है भी कि सर्वसमिका मैंने आपको कुछ चीजें बताया था सर्वसमिका क्या होती है भाईया लिखो चर रासी में ऐसा संबंध जिसके दो पक्ष बराबर हो उसे बीज गणती है सर्वसमिका कहते हैं सर्वसमिका क्या होती जानते हो वाट इज आइडेंटी वाट इज आइडेंटी मतलब आइडेंटी ऐसे कुछ बोलते हैं देखिए मैंने स्टार्टिंग में अगर आपने कलास देखा होगा तो मैंने एक जांपल बताया था समिकरण और सर्वसमिका के बारे में मैंने कुछ अलग बताया था । जाद है और अगर याद है तो वह तो क्या स्ञार को सर्वसमिका कहा जाता है जो संबंदित चरों के सभी मानों के लिए संतुष्थ हो जाता है अर्था चरों के सभी मानों के लिए समी करण का बाया पक्ष दाएं पक्ष के बराबर हो जाता है उसे सर्व समी का कहा जाता है जैसे नाम से ही सपस्ट है सर्व समी का सर्व मतलब समी के लिए समी का मतलब उपलब मतलब बराबर ऐसे समझे लो मैं यह तो मैद की बहां से हम बतानों ब का नाम नहीं है यही गड़वड है और किसी को याद है क्या बताया था नहीं बताया था ना अगले दिन प्रूब करके भी दिखाया था पाच च मा इनस 2 जा और प्र्लस को फाइर यह आईसा और चे नहीं में, जो अज्यात राशी के किसी भी मान के लिए बराबर होता था है जिख्या है इंग्लिस लैंगवज में पढ़ाईए बिरियाँश्मित्य जी यह भारत देस है बारत देस में हिंदि हम लोग की मात्रि हासा है और अगर आपको हिंदी नहीं पर कि दिन डेऴर तो बड़े सरम कि बात है बुरा नहीं माने अगा आप इंडिया में रहना है धूरह हिंदी सीख्कियम इंग्लिस के में में टाइटल में बता रहा हूं सर्व समीका को आइडेंटिटी कहा जाता है समीकरण को इक्वेशन कहा जाता है लेकिन अब इंग्लिस हम बोलना नहीं जानते उतना कि ऐसे बोले हाउ आरी वाट आ डूइंग अगर मैं सबको भगा दूँगा नाइंटीन नाइन को तो मैं अकेले को पढ़ाओंगा कैसे अकेले पढ़ाएंगे ताज कर लोग और कुछ समझने लगते हैं वह ऐसे भी नहीं सही है कि यह समझ में आ रहाने सबको कि नहीं कि यह क्या है इसमें सरव समिका भी क्या की तरह की होती है कि अन्हेंना सम्तियाओं हमढली करेंगे ठिक है लिखिए जैसे बीज गंढ़ती है सर्व समिका लिखिए बीज गणितिये सर्व समिका बीज गणितिये सर्व समिका आमेन पॉइंट बताएंगे अगर आपको इसमें प्रॉबलम हो रही है अभी नीचे नंबर चल रहे हैं उन पे या फिर अभी लाश्ट में नंबर देंगे उन पर आप मैसेज कर दिएगे जिएगा तो इस्पेसली हम इन मैथ के हिंदी इंग्लिस वर्ड आपको भेज देंगे जो वर्ड यहां हिंदी में बताएंगे अगर उनका इंग्लिस में नहीं बताया हूं तो हम आपको सिक्वेंस से सारे वर्ड भेज देंगे आप उनके इंग्लिस में समझ लीजिएगा तैंसन मत लीजिए बस समझ यह समझ यह ठीक है बेज गणितिय सर्व समिका का एक्जांपल जो उपर दिया हूँ वही है आप कुछ भी लिख सकते हैं उसमें वन्टु आल उताहरण पहले लिखवा देता हूँ परिभासा क्या है रुको एक चर रासी में ऐसा संबंध जिसके दो पक्ष बराबर हूँ उसे बीज गणितिय सर्व समिका कहा जाता है एक चर रासी में ऐसा संबंध मिन्थ रिलेशन जिसके दो पक्ष बराबर हूँ दो पक्ष का मतलब बोथ साइड इक्वल वो क्या कहलाते हैं बीच गणितिय सर्बसमिका यानी अलजेब्रिक identity कहा जाता है बीच गणितिय सर्बसमिका को इंगलिस में अलजेब्रिक identity कहते हैं ही कह है समझ गए न तो इसमें एक्जामपल लिख लिजिए कुछ भी लिख लिजिए जैसे 12 x का square plus 5 equal 15 x का square plus का 1 minus का है भाई साहब 3 x का square ये एक जामपल है ठीक है? ओके? एनी डाउट किसी को? नहीं न? चलो तो अब क्या होगा आगे? अभी तो बहुत कुछ होने वाला है यहाँ पर कुछ एक जामपल यहाँ पर और भी आप लोग लिख लीजिए इन्हें कर लीजिएगा जैसे अगर मैं बात करूँ x plus 5 का whole square x minus 5 का whole square और सबसे बड़ी बात तो ये जो basic 8 थी सूत्र होते हैं भईया 8 a plus b का whole square a minus b का whole square a square minus b square a cube plus b cube a plus b का whole cube ये सब याद है आपको ये सब भी identity है यानि सर्वसमिकाएं हैं ये भी आपको आठो याद होनी चाहिए क्योंकि इन्हीं पराधारित ये सारे कुछन होते है अंकित दूबे क्या बोल रहा है हो एक क्वल कैसे होगा कि दूबे जी अभी आप खुदी इक क्वल नहीं हुए हो बहुत देर में आयो ना तब पंट गया है बचा कुछा है जो वही मिले गया जल्दी आया करो तभी मिलेगा देर में आओगे तो बंट जाता है अब कल आईएगा तब मिलेगा कल कल टाइम से आईएगा और आज का भी टाइम मुझे लग रहा है काफी जादा हो गया है तो दस बचकर 40 मिनट तक क्लास का समय होता है कल हम अब को तिरकोड मिंती ओधेंटी पढ़ाएंगे खिर कोड़ मिती ओधेंटी ऐदेनटी ठीख है ए एक देर तो हो रही फिलहाल लेकिन लिखवाई देते हैं का त्रियंगा ठाकूर जी प्लेलिस्ट बनी हुई है आल्रेड़ी प्लेलिस्ट बनी है लेकिन यूटूब पे देखना रात में लाइब जरूरी है बाद में सारी कलाफे नहीं मिलेंगी मैं सारी कलासे प्राइबेट करवा दूंगा सब जो डाउनलोड करने भी से शुरूप से उनके लिए क्योंकि आप आनलाइन देखो मैं चाहता हूं कोई बीडियो डाउनलोड नहीं करें इसका सारी कलास जोड़ करके लिए क्लास बनवा दूंगा पचीस घंटे की एक क्लास में सारा खतम उसे आप यूटूब पर देखना झाल क्योंकि उसे आप चाहके भी डाउनलोड नहीं कर पाओगे मैं और एक गंटे के रहती रोग डाउ माइनस B का इस्क्वायर प्लस 2AB भाई सब एक है जाई से लिखो यह फार्मूला इसको लिख लिजिए यह पहला है दुसरके में माइनस है देखो याद कैसे करोगे माइनस वाले में बहिया केवल 2AB माइनस होता बस बाकी वही होता है माइनस B स्क्वायर माइनस B स्क्वायर ए प्लस B ए माइनस B अगला लिखो तर यह बराबर नहीं है तो रेया जी आप बहुत देर में आई हैं तो आप चूप चाप रही है गुड़ नाइट वाइट मत करिये नहीं तो यहां पर गड़ पड़ो जाएगा एक का क्यूब माइनस B का क्यूब इक्वल A माइनस B एंड देन अंदर में सब बराबर होंगे A का स्क्वायर B का स्क्वायर और A B त्यान रहे भहिया लोग जिसमें क्यूब वाला है उसमें यहां पर दो नहीं रहेगा अंदर में only A B रहेगा अलका तिवारी जी प्लेइलिस्ट बनी हुई है अभी लाश्ट तक आप लोग रुखिएगा मैं प्लेइलिस्ट का लिंक दे दूंगा इसके पीछे की सभी 13 कलास देख लीजिए अगर जिन्होंने देखा है मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि फर्स समेस्टर में 25 में 25 नंबर पाए हैं 2018 से हमारी कलासे चल रही है पिछले 4 साल का अनुभव है जो भी BTC का इस्टूडेंट PBR स्टड़ी में ज्वाइन किया लखिए पश्ताना ना पड़े बाद में अब बाकि और विसाय की कलास में जल्दी ही ला रहा हूं इसको खतम करके फटा फटा थार्ड समेस्टर आ रही है क्योंकि सीकंड समेस्टर खतम हो रहा दस दिन बाद यह माइनस का हो गया प्लस वाला नहीं हुआ न प्लस वाले में क्या होगा बहिया इसमें इसको भी कर लो ऐसे इसमें सब प्लस हो जायागा ए भी माइनस हो जायागा बस चलो ए का क्यूब प्लस बी का क्यूब इक्वल ए प्लस बी और ए का यह इसकोयर रहेगा प्लस बी का इसकोयर माइनस ए बी अंदर में इसकोयर रहेंगे ठीक है ओके यह पांच सूत्र हो गए छठमा लिखो मैंने पता नहीं वो दिया इसको आरवला दिया था न एक दो तीन चार पांच हाँ a पलसबी का होल क्यूब इसक्रीन साट ले लीजिये जिनका पैनोन खतम हो रहा है a q पलस b q पलस 3ab और ब्रेकट में a पलस b यह एक सूतर है आपका माइनस वाले में भाईय सब माइनस रहेगा आप उपस यही कि माइनस वाले में सब माइनस रहेगगे लिजिए जल्दी फटा फट यह फर्मूले बड़े इंपॉर्टेंट हैं याद रखिए थीजह जाने का थोड़ा इसमें सिस्टम बता देता हूँ आप जो एक जैसे उनको कंपेर करिए जैसे इसे दोनों एक हैं इनमें कंपेर करिए को यह यह यहाद करनाा हिसे में समझ रहा है अग एप्लस बी और प्लस पी का होल स्कोयर एइस को एर प्लस बी-कोर प्लस एसकोयर प्लस टू एबी प्लस टू बी-सी प्लस तू सी ओके एक थी आउर होता है भाईया है मैं A माइनस B का होल स्क्वाइर एक आउर होता है इसमें होता है A प्लस B का होल स्क्वाइर माइनस 4 A A B ही तो होता है न यह अलगता रहा का है यह सभी सर्वसमिकाएं है आरा सभी को समझ में लिख लीजिए या इस्क्रिंसाट ले लीजिए त्रिकोड मितिये सर्वसमिका क्या है खुशी को किसी को कुछ पता है नहीं नट सुनिए थोड़ा सा पीछे चलिए पैर पीछे खीचिए एक दो इंच इसके पहले मैंने आपको पढ़ाया है बीज गडितिये सर्वसमिकाएं कुछ याद आया सुजीत मिश्रा जी गूड इबनिंग सुजीत जी गूड इबनिंग, ओम चौधरी राजे, सभी राजपूत, संगीटा कुमारी, सालनी, राहुल दूबे, स्वम्य, वर्तिकावर्षा, सालनी उपाद्याए, रिचा, सभी कोड इबनिंग, ये अभी कमेंट कर रहे हैं कलाश जल्दी शुरू नहीं हो गई है चाचा लोग अभी अभी हुई है सुनिए बीच गणती है सर्व समिका में आपने ये पढ़ा होगा A पलस B का होल स्कॉाइर इस टाइप का पढ़ा था न जैसे ये A का स्कॉाइर B का स्कॉाइर 2AB X माइनस Y का होल स्कॉाइर X स्कॉाइर Y स्कॉाइर माइनस 2XY ये सब पढ़ा ये B जगणती है सर्व समिका है क्या है ये अलजेब्रिक आइडेंटिटी है ये टेगनोमेटरी आइडेंटिटी अब हम लोगों को पढ़ना है वो कौन सी बिमारी का नाम है देखो बताता हूँ इसमें से कौन-कौन हाई स्कॉल में मैथ पढ़ा था दिक्षा बर्मा साक्षी दिक्षित सुस्मा अर्चना जो अभी-अभी जुड़े हैं वो किरपय ध्यान दे कलास 10 बजे शुरू होती है बीच में डिश्टरव नहीं करने का अब ही टाइम पे आने का ओके चलिए इसमें भी सर्वसमिका होती है यह साइन स्कॉायर थीटा प्लस कास स्कॉायर थीटा इक्वल वन सर्वसमिका का मतलब आप ऐसे समझे लो देशी भासा में एक फार्मूला होता है एक सूत्र होता है ठीक है जैसे आप लोगों को पता है आपने याद किया है कि a पलस b का whole square बराबर इतना होता ही है इसको मान लिया है है ना समझ रहे हो वैसे इसमें अगर कहीं आईसी इथिति बनती है जिनमें कोण लगे हैं कोण बराबर हैं थीटा थीटा या कुछ भी हो मान लो 45 45 है या एनी वन कुछ भी है तो उनका मान हमेशा एक मान जाता है बिना कुछ हालवल किये कुछ नहीं करते हैं समझ गए ना यह है तिर कोण मिती सर्व समिकाएं ठीक है भाया और यह हमेशा वन होता का है लिए है ऐसा कुछ है देखो का है यहाँ पर थोड़ा और कुछ बता दें अगर हम थीटा बराबर 90 रखें तब देखो दोनों तरफ बराबर आता है कि नहीं दोनों तरफ बराबर आता है कि नहीं 90 रखे देखो थीटा कमन जो हाई स्कूल में त्रिकोड मिती पढ़ा होगा मतलब जो मैथ पढ़ा होगा वो त्रिकोड मिती पढ़ा होगा अगर सही सही पढ़ा होगा तो फिर उसको तो सब मालूम होगा अगर सिर्फ नाम लिखवा लिया था बाबू परिक्षा दे आते थे तो फिर बात ही अलग है हीटा बराबर 90 रखोगे तो साइन स्कॉयर ये 90 प्लस कास स्कॉयर 90 इक्वल 1 भीया साइन 0 कमान 0 होता है याद करवाय था ना टेबल साइन 90 कमान 1 होता है तो कास 0 कमान 1 होता है कास 90 कमान 0 होता है तो ये हो जायेगा आपका फाइनल में 1 इंटू 1 नब्बे 45 तीस देन 1 समझ में आया कि नहीं तिरकोड मिती सर्वसमिका में थीटा के मान को रखकर दोनों पक्षों को बराबर किया जाता है तिरकोड मिती सर्वसमिका में थीटा के मान को रखकर के दोनों पक्षों को यानी LHS और RHS को बराबर किया जाता है वहीं तिरकोड मिती सर्वसमिका का लाता है यह स्क्रीन पर कुईश्चन आ रहा है कहां से अटा भाई से अटा इससे अटा इसका काम नहीं है आप इस सभी को समझ में आ रहा है ना तो सेशन को लाइक करते चलिए जिम्मेदारी आपकी भी थोड़ा है मिटा रहा हूँ सर्वसमिका का मतलब तो मैं आपको समझा चुका हूँ पहले ही जैसे वहाँ पर यक्स और वाई के कोई भी मान रखने पर इक्वल होते थे वैसे यहाँ पर आप थीटा के मान रखेंगे अगर कुछ भी एक जैसे तो दोनों पक्ष बराबर होंगे जैसे एक और देखो यह पहला हो गया कॉस थीटा अपान वन प्लस साइन थीटा इक्वल वन माइनस साइन थीटा अपान कॉस थीटा यह भी क्या है एक सर्वसमिका है आइडेंटिटी है सुसमा जी इसको आइडेंटिटी बोलते हैं इंगलिस में बस इससे ज़्यादा नहीं जिनको उतारना रहा करें वीडियो को थोड़ा सा बैक करें और फिर से देख लें जिनका छूट जाता है ठीक है चलिए देखिए भाई यहाँ पर समझिए यहाँ पर हम लोग का करेंगे इसको कैसे क्या कर सकते हैं देखो यहाँ पर भी बराबर करके आपको दिखा रहा हूं इक्वल करके इनका क्रास मल्टीपल करिये तिर्चागुडा तो कॉस थीटा का कॉस थीटा में मल्टीपल होगा तो कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल वन प्लस साइन थीटा वन माइनस साइन थीटा इनका मल्टीपल होगा तो यह ऐसे बन जाएंगे किसी को कोई डाउट नहीं देखो भाई A प्लस B A माइनस B यह आप पहले से पढ़े हो A स्कॉाइर माइनस B स्कॉाइर बोलो यह पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो न सबी तो अगर यह इतना होता है तो इसके जगा पे फर्मूल अलग जाएगा यह कॉस स्कॉाइर थीटा इक्वल A का स्कॉाइर यानि 1 का स्कॉाइर माइनस B का स्कॉाइर यानि साइन स्कॉाइर थीटा साइन स्कॉाइर थीटा हम इधर ला सकते है चाचा लोग पलस में हो जाएगा बाबू साइन स्कॉाइर थीटा प्लस कॉस इसक्वायर थीटा इक्कॉल वन लेकिन लेकिन क्या इसमें काम हम आवर भी तो कुछ कर सकते थे वो क्या कर सकते थे इसको अटाव छोड़ो यहीं पर अभी यह समत करो इसमें हम एक काम आवर कर सकते थे वो का है सुनो एक फार्मूला यह भी होता है one minus sin square थीटा इक्कॉल होता है cos square थीटा इसे इसे भी याद कर लिजिये यह वितिर्कोड मिती की सरवसमिका है उस सरवसमिका से हम इसको ऐसा कर सकता हूं इसकी जगहां पे हम कॉस स्कॉयर थीटा लिख सकते हैं जो टिगनामेट्री सुरू से नहीं पढ़ा उसे मुसीबत होगी उसके लिए अगर आपने नहीं देखा तो आप पी वी आर स्टेडी का बेसिक मैथ देखिए बेसिक मैथ में आपको यह सब क्लियर हो जाएगा क्यूं होता है कैसे होता है क्यूं नहीं होता है सब क्लियर ओके कि है छलो जाने ट्रेगनोमेट्री नहीं है यह उसी का हिस्सा है फिर कोड मिती नहीं है यह सर्वसमिका और अध्याय में इतना था पिर को रमीति रच्ची वरकबस अब आप बताईए ऐसा समीकरण जिसमें चर की मैक्सिमम घात तीन हो उसे किस परकार का समीकरण कहा जाता है या बताओगे कोई ऐसा समीकरण जिसमें चर की मैक्सिमम घात तीन हो उसे किस परकार का समीकरन बोलते हैं देखिए एक चीज़ समझ लीजिए जिनको लिखना रहा करें इसको पीछे करके लिख लिया करें वीडियो को थोड़ा बैट किया करें लिख लिया करें एक बात और बता दें अगर आप इस सेशन को अभी लाइब नहीं देख रहें हो सक बिल्कुल ना करें कि बहले आपको चट पर जाके चड़के देखना पड़े या पड़ोस में नीम के पेड़ पर चड़के बढ़ना पड़े मतलब नेटवर्क ना रहे तो लेकिन डाउनलोड ना करें बिल्कुल तीन घात समीकरन बोलते हैं अब आपका यह अध्याय साथ यहीं पर खतम हो गया मैंने आपको पूरा पढ़ाने की कोशिस किया अध्याय साथ तक इंड हो गया अब अध्याय आठमा शुरू होगा बहुत ज्यादा डेटियल में पढ़ाने का टाइम तो फिलहाल नहीं मिलता यहां पर लेकिन हाँ हमारी कोशिस रहती है कि छोड़ते नहीं कुछ भी बाखी आप और ज्यादा बेहतरीन क्लास के लिए कि पीवियार स्टड़ी एप में भी कोर्स को जॉइन कर सकते हैं वहां की बाती अलग है कि अध्याय आठ कि एक चर रासी के कि तमीकरन कि ये चर रासी क्या है कि ये चर रासी क्या है बताएए भूलिये क्या होती चर रासी टेली गराम पर नोटिफिकेशन दिया गय था क्या कि अग्या कि दूपार में ही बेजा गया था कि देखिए जो भी ए से लेकर के जड़ तक के लेटर होते हैं वही सब कि ठीक है आप लोग कोई तीन चर का नाम बताएए ठीव भी बैरियेबल्स नेम बताएए वह एनिवन फिरी बैरियेबल्स नेम बोलिये सेर कर देता हूं भई राद दस बजे वाली डियलेट की कलास चल रही है तेली ग्राम में इन लोगों को भेजना पड़ता है क्योंकि ये लोग बड़े सरमीले टाइप के हैं प्रग्या टेली ग्राम लिंक दुबारा से संड कर दीजिए का है को हमें कुर्टा काटा है का दुबारा बेजे जब भेज रहे थे तो कहां गई थी भाई भेज रहे थे तो का है नहीं करी अद दुबारा बेजेंगे कलास खताम होनेक बाद A, B, C बिल्कुल सही ठीक है कोई भी वरियेबल जो A फिले करके Z टक के होते हैं उसमें से कुछ भी आम बता सकते हो सभी वरियेबल होते हैं ठीक है रैखिक समीकरण को लिनियर एक्वेशन कहते हैं L, I, N, E, A, R एक चर रासी के समीकरण में सबसे पहले हम पढ़ेंगे रैखिक समीकरण रैखिक समीकरण लिनियर एक्वेशन E, Q, U, A, T, I, O, Y, N मत कहना इंगलिस नहीं बताते हैं लिनियर एक्वेशन क्या होता है इसके बारे में मैं पहले भी आपको पढ़ा चुका हूँ जब मैं अभी कुछ चेप्टर पढ़ा रहा था आज मैं फिर से पढ़ा रहा हूँ इसको देखिए साथियों एक ऐसा समीकरण जिस पे चर की मैक्सिमम घाट 1 होती है वो लिनियर एक्वेशन खालाता है ठीक है चर की मैक्सिमम पावर क्या होती 1 होती है जैसे एक्जाम्पल के लिए मालोब बी का इसकोयर प्लस सेबन बी प्लस डी ये क्या है क्या आप लोग इसे पहचान रहे हो पाईद तो आप ये बताओ क्या ये एक चर रासी में रहाखिक समीकरण है आ या नहीं क्या ये लिनियर एक्वेशन है क्या ये one variable linear equation है पहले तो इसमें बहाईया दू लोग है एक तो बी भी है बड़ी बार है इसलिए और एक यक्ष तो ये linear equation है या नहीं वो मारोग ओली अलिग की बात है पहली बात तो ये दो चर रासी वाला है एक चर रासी इसमें है यह डो यह दो चरासी है इसमें कि कि डाट का टाइम नहीं याद आपको लीनियरी कोज सेब करो लेट में में यह सुफरा नंबर कि यह डोजराशी में में हम आप इसकी सेकल देखो इसका निकला हुआ दान तोड़ दिया गया बाहर जोगर बढ़ था चलो आप अच्छा है ना वह लिए अब हो गया ना हां तो इसमें क्या है एक्स की पावर वन है इसमें ओनली वन ही लिनियर इक्वेशन इसलिए क्या है एक चर्राजी में रहखिक समय करना है जैसे दूसरा क्या यह लिनियर इक्वेशन है अगर यह लिनियर इक्वेशन है तो आप लिखेंगे यह मतलब हां जैसे आप लोग चैटिंग मेंटिंग करते हैं तो कोई कुछ भी कहता है तो वैसे आप गलेंगे छोटा चोटा अगर है तो हाँ नहीं है तो ना बोलो क्या वर्षा जातो दीख्छा परभाद तिवारी इसमें only y है इधर इधर भी y है अच्छा तो चचा लोग एक ठी आउर बताओ अगर ये 3y है माइनस x है इक्वल 5 माइनस y है तो क्या ये linear equation है हाँ या नहीं अगर ये linear equation है तो आप लिखेंगे ए और नहीं है तो भी ये code है इस question का ए अब भी जिससे question का answer में अंतर समझ में आए बी भी नहीं लिखना रात का टाइम है समझे रहे हो केवल ए और बी लिखना कुछ लोग लिख देते हैं चार पांच बार आइसा नहीं करना कि पच्चास या क्या कहूं नाम तो सिया राम जी का लगा है लेकिन नोटंकी कर रहा है वह देर से बुलाक करवाएं तुम्हें भाई इनको अटाओ ये भालतू कचरा भेज रहा है कि ये linear equation है यास ये linear equation है इसमें बोला था अगर ये linear equation है एक चर रासी में समझ लो पहले आप लोग जो भी बताए भगवान जाने क्या बोल रहा हो ये linear equation तो है लेकिन एक चर रासी में नहीं है इसमें टू भाई है यक्स वाई ठीक है तो बहुत ज्यादा डीटियल में जाओ चलो कोश्चन करवाते हैं नहीं तो ऐसे पढ़ाएंगे तो फिर कभ खतम होगा और सब खतम हो जाएगा यहीं तो फिर पीवियार स्टडी एप वाले का करेंगे इसलिए थोड़ा और पढ़िए अब आगे बढ़िए निम लिखी समी करणों में रेखी समी करण छाट कर लिखिए आँ भाईया लिखो तो लिखो यक्स माइनस टू का होली स्क्वाईर इक्वल एक्स प्लस टू का होली स्क्वाईर यह लिनियरी क्वेशन है हाँ या नहीं चल भाईया रेडी बहुत दिमाग वाला सवाल है यह अगर है तो बोल यह याश या नो इसमें यास या नो बोलना है पहली बात तो यह समझ लेजिए कि चत्चा यह मुखवड़ा लगाए हैın यह मुखवड़ा लगाए है पहले इनका फोड़ा तोड़ के मुखवड़ा अटाओ तब समझ में आएगा उन्हें जीसाय कि अगला बंदा इमानदार है चोर है चोप को खोलोगे तब ही जानोगे चानला चोपिससे क्यों उन्हें और्थ है इसमें अब जो और धोड़ा किई-रह और फिर उपर से जो कहें देगा उपंगा समझ दी जी पका फिर गलत सही को सकता है जिसे वुत नहीं अजकर लोग एक दूसरे से मुहबत मैं दिल थे बैठते हैं पहले समझते नहीं ते नहीं कोन है क्या है कैसे हैं उस काभिल है या नहीं है बाद में रोते हैं फिर हमझे रहा हो ना इसलिए मैं आपको साधान कर रहा हूं पहले इस कुश्चन की तरह वहां भी परखा करिए आए दिखाते हो पहले परखिए इसको इसको ओपन करिए फर्मूले पर फिर फिर प्लज बी का स्को आयर बी और भी इसी तरह से इधर भी जाएंगा हिए अर। टू और एक्स कि नम आ रहा है ना कुछ आयेगा जरूर आएगा याकस का स्कॉाइर ब्लस ये 4-4 X X का स्क्वाइर प्लस 4 प्लस 4 एक्स अनुक पंडे सही बोल रहे हैं न हम सही बोलते हैं गलत तो बोलते नहीं बहिए यह देखो प्लस है यह प्लस है इधर आएगा मैनस हो जाएगा यह कट पिट जाएंगे आपस में अडोसन प्लसन में लडाई जगडा होगा कट इपि छार एक्स माइनस चार एक्स इक्नेकल जीरो यह फोल थे इधर आएगा मैनस हो जाएगा मैनस का आठ एक्स बर्राबर जीरो बडा क Walmart कि इसे आप लिनिेर इक्वेशन बोल सकते हो कोई सरम कोई बात नहीं कि यह है दिंट एक्स अ एक चीज और है इसमें कर शुक हैं है कि आप इनको आठ एक्स प्लस भी कर सकते हो माइनस उधर जाएगा जीरो में हल जाएगा इसमें दिखाई नहीं पड़ेगा तो यह आप समझ सकते हो एक्षण डारेक्ट आप नहीं कह सकते परिक्ष्छ में कि यह लिनियरी कोईशन है या नहीं कुछ लोग कह देते टपाग दे इसका मतलब यह तो लिनियरी कोईशन नहीं है नहीं किसी की वरतमान हालत देख करके उसका अंदाजा मत लगाई है समझ रहे ना हमारी विए ठीकल फ्रेंड थी पहले बड़ा भाव खाती थी आज जब फोन करती है ना तो उसका काल हमारे एसिस्टेंट लोग उठाते हैं बताईए मैं आपकी क्या हाल्प कर सकता हूं बोलती नहीं कुछ फिर उसके बाद समझ रहो ना मैं यह क्यूं बता रहा हूं अब आप यहां से कापी कुछ समझ सकते हो तो किसी को उपर उपर से देख करके अंदर तक मत समझ यह आगे क्या होगा बविस्स में चलिए समझ गए जागते रहिए हमारी कोशी से आप लोग सोईए मत इसलिए मैं कुछ ऐसी चीजें भी आपको बता देता हूं जो नहीं बतानी चाहिए किसी से बताईएगा नहीं अगला नेक्ट कुश्चन रेखिए यक्स का क्यूब इकॉल 6 यह लिनियर इक्वेशन है या नहीं है मतलब एक चर रासी में यह रैखिक समिकरण है या नहीं है अगला देखिए एक और भी मैं दे रहा हूं वन अपान थ्री एक्स प्लस फोर इस पिछो तरफा ग्यान नहीं नहीं लेना चाहिए चारो तरफ से ग्यान लेना चाहिए एक्स माइनस थ्री अब बताएए इन में यह लिनियर एक्वेशन है या नहीं है या नहीं बोलिए कि देखो भाई सिंपल सी बात है यह दिख भी वैसे रहा है एकदम खतरनाक अडिक टिका हुआ है बदलने वाला नहीं है कुछ भी कर डालो यह नहीं चेंज होने वाला है कुछ लोगों की फित्रत कभी नहीं बदलती है जैसे प्याज को कितने भी प्यार से काटो ना आंख में आसु जरूर आजाते हैं यह कुछ भी कर डालो यह कुछ चेंज नहीं होगा यह घात तीन रहे तो तीने रहेगा बहु ज्यादा कर लोगे काम कर सकते हो यक्स इक्व लुए फटाफट क्या होगा यह यह रहके समीकरन है नहीं बात खतम करो चलो साइड करो दूसरा किया यह लिनियर क्वेशन है हाँ या नहीं देखिए इसे हल करना पड़ेगा साल्व करना पड़ेगा तभी कुछ क्लियर होगा पहले नहीं कह सकते हो जैसे मैंने अभी एक्जम्पल बताया किसी का वर्तमान देख करके उसके बूद भविस्थ की जो है वो कल्पना मत करिए आईए इनको बताता हूँ है इधर नहीं आरं ए इसके साथ इसको भाग में बाग करतेंीडे तो क्या होगा जानते है वे इक उड़ती और प्र यह गुड़ा कोशेल लगा के ओपर जायेगा तो पलुडड जाएगा थीन बलटा एग ऐसा बस यहाईगा भापना उनकाइस चाहेगो है है सढ़ी जा रहा है ना genuinely just in यह गुड़ा में दर आए Sachyou जाए खुछबी करो यारं लगदो राहे हैं करो इसमें कुछ इसमें कभी घात नहीं बढ़ने वाले गुड़ा नहीं हो रहा कहीं गहातोक हो है लिए इधर आएक भाग में हो जाएका few गात से ही मतलब है गात हमेशा एक है न, अगर कहीं सनियोंग ऐसा बन जाता, अगर ये बन जाता गुड़ा वाला डारेक तो फिर नहीं था, लेकिन ऐसा नहीं बन रहा है, उसको हल करना भी नहीं है, कोई जरूरत नहीं है, final answer निकालने की, हमें सिर्फ इतना देखना है कि ये linear question है या नहीं है, जितना करना है उतना है करो, गड़े मुर्दे मत उखाड़ो, छोड़ो उसे, बस ये जान लो कि इसमें डबल घात नहीं हो रही कहीं से, जितने भी साथी जुड़े हैं, इसे लिख लीजिए, ये एक चरहासी में रखिक समिकरण है, और एक चीज़ और समझ लीजिए, करिए, चलिए, और कलास का टाइम रोज रात के 10 बजे से है, लाइब आए साथ में, जिससे रात में हम बढ़ बढ़ाएं नहीं हैं, खड़े होके अकेले, रात में तो आप लोग कुछ और काम निप्टाते हैं, इधर हम चिलाते हैं, दिन में आप लोग देखते हैं, हमार यह अक्स से गुड़ा नहीं हो रहा, इसलिए लीनियरी क्वेशन है, गौतम पटेल जी बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है, कहने का यह तात्वर है, कि उसमें कहीं ऐसी कोई कंडिशन नहीं लग रही कि घातें बढ़ेंगी, कहीं घात बढ़ने की कोई उमीद नहीं है, चा से कहने से नो लोगों ने लाइक किया, बाखी लोग अभी सोच रहें का मतलब है, चलो देखो आगे, जाने दो ना करो भई, यह 3X प्लस 2 इक्वल 5X माइनस का साथ, क्या यह लिनियरी क्वेशन है, बताइए हाँ या नहीं मारकर में थोड़ा भर लेता हूं, स्याही वाई दिखाई पड़े, एक स्क्रीन पर कुश्चन दिख रहा है, क्या आपको पता है, क्लास दस बज़ेश चलती है रोज, अगर पता है, तो हाँ कर दो, कमेंट बाक्स में आ राजो, तो नहीं पता है, तो नहीं, चलिए, ओके, यह लिनियरी क्वेशन है, पक्का है यह 100 पर फ इसमें कहीं कोई उमीद नहीं, गात बढ़ेगी, यह चर्चा इधार आएंगे, तो माइनस में हो जाएंगे, अच्छा एक्षी जाओर बताओ, बहुत समझदार हो ना, आप लोग, चलो, इनको हम आईसे लिख लें, आईसे सकल के साथ, और इनमें हम यक्स से गुड़ा कर के इनको पांच एक्स माइनस साथ कर दें, क्या आप यह लिनियर रिक्वेशन है, चांदनी, आदो, दिख्षा, बर्मा, प्रग्या, अभीमल सिंग, वर्सा, राहुल, अगर है, तो आप लोग पी लिखेंगे, नहीं वाई लिखो अगर है, तो नहीं है तो यन, अगर यह है, तो अगर नहीं है, तो यन, हम जानेंगे कि आपने इसी सवाल का जवाब दिया है, क्योंकि हाँ, ना, टापा, तो आप लोग बहुत कर रहे हो, पहले से ही, सुजीत, नरेश, परभाद, सुभम, आचल, प्रग्या, प्रग्या, गलत है, अंगद यादो, आप ही का इंतजाद अप्रभू, कहां थे अभी तक आप, दिफिज नाट लीनियरी क्वेशन, यह लीनियरी क्वेशन नहीं है, काय को नहीं है, यह लीनियरी क्वेशन नहीं है, क्योंकि इसकी जो भविश्य की कहानी है, वो खतरनाक लग रही है, इसमें देखो, यक्स से मल्टीपल हो जाएगा, तो अभी इसकी घाट डबल होई जाएगी, वह यह डबल हैं पहले पे, तो इनको सिंगल मत बोलो, पाप होई जाएगा, चलो, यह हो गए, और यह सेबन, अब इनकी घाट किसी भी तरह से कम नहीं होने वाली है, किसी भी तरह से इनकी घाट कम नहीं होने वाली है, तो यह घाट दो बनी रहेगी, कुछ भी करोगे, इसलिए निलियरी क्वेशन नहीं है, राखिक समीकरण नहीं है और करवाएं इसमें का आगे बढ़ें छोड़ें पहचान जाओगे ना देखिए सबसे बड़ी बात इससे को पहचानने के लिए आपको कल्कुलेशन करना आना चाहिए हाल करना क्योंकि कहीं कहीं आई से अडचन चडचन दे देता है न कि आप एक चोर है कहोगे जहुट बोल रहे हो और जब आपने साथ चाहत देखा प्रभु के दर्शन कुछ करते हुए तब कहोगे कहां चोर है ना सही बात है तो वैसे इनको पहले देखना पड़ता है है कि कल्कुलेशन करना पड़ता है ठीक है और लिखिए वाई बराबर जीरो क्या यह लिनियर इक्वेशन है एक रासी में वाई इक्वल जीरो क्या यह लिनियर इक्वेशन है हाँ यह नहीं बोलो अंकों में नीदेन दिल में करार यह मैथ भी क्या चीज होती है यार कल देखा था नहीं अप लोगों ने कल रात में पूरा राज चली थी आज भी चलेगी रात के बारा वजे से अभी ग्यारा वरा वजे सुरू हो जाएगी सुबेर आठ वे तक चलेगी कुछ ना कुछ बेसिक मैथ पूरा रात चलेगी अब चल भाई ओके लिक्खो लूर या कटियों में यह यह यक्ष्ण का समीकरण भी है यक्ष अच्छानों पड़े होगे दिफिजदा आप X-axis tradition यह यक्स अच्छ का समीकरण भी है y अच्छ का समीकरण यक्स बराबर 0 होता है फिल हाल अभी कि आपके काम के लिए नहीं है लेकिन याद रखिए yक्स इंटू yक्स माइनस 6 बराबर 7 क्या यह linear equation है अगर है तो बोलिए y नहीं है तो यह यह जब लोग recorded class कहते है लाइब को न तो सीधा आईशा लगता कोई भौक रहा है तो समझे रहे हो न बहुत है गरियाने मन करता लेकिन गरियान नहीं पाते हैं बस यहीं दिक्कत हम यह नहीं समझ पाते हैं कि बटन दबाने थोड़ी लाइक रिकार्ड हो जाता है अरे यहां करके सारी एक्टिंग करनी पलती तब कला रिकार्ड होती है और अगर जब यह करेगा कोई तो लाइब नहीं आएगा को रिकार्ड करेगा इंटरनेट 24 गंटा जा रहा है इंटरनेट 24 गंटा बरबाद हो रहा है अगर इंटरनेट करने पागल हो जाएं पहले हम लोग पढ़ते थे ना एक देड़ भी डाटा मिलता था जब डाटा ना खराब हो टाइम भले खराब हो जाए डेटा आज खराब हो जा रहा है यार बरब जने वाला रुक और को कुछ देख लेते हैं लेकिन अब अगर इसको करेंगे तो पागल हो जाएं क्योंकि खत्में नहीं होगा यह कॉन पूजरा सुबह तक सच्ची में चली थी सुबह तक चली थी आज भी चले गी यह लिनियर इक्वेशन नहीं है यह नहीं है क्योंकि इसका मैंटिपल होगा ती एक्स का स्क्वायर माइनस यच्च्ष एक्स इक्वल से वन हो जाता है ठीक है यह linear equation नहीं है देखें मेरी बात को कोई बुरा नहीं मानियेगा लेकिन बात यह न कि अगर आप लोग लाइब को recorded कहते हैं तो मुह पे तमाचा जैसे लगता है वह वह लाइब थी यह 100% है वह वीडियो रिकाड़ेड रहा होगा मतलब रिकाड़ेड दो नहीं रहा होगा लेकिन बनाया गया रहा होगा ऐसा हो सकता है में भी बाकि लाइब है लगभग रहती हर समय रिकाड़ेड नहीं होता है तो यह सब आप लोग कर लोगे कुछ और करवाएं क्या आप मुझे लग रहा है बद्न कर जा यार मज़ा नहीं आ रही अब मज़ा नहीं आ रही इसमें तो यह था आपका linear equation आप समझ गए उमीद है मुझे अच्छे से रैखिक समीकरण का हल करना तो अभी तक सीखा ही नहीं आपने भाई साहब कईया सीखोगे पांच यक्स माइनस तीन बराबर दो इसमें यक्स का मान बताइए चलिए आप समीकरण हल करना सीखिए इसमें यक्स की बैलू क्या होगी यक्स की बैलू क्या होगी इसमें गौतम पटेल जी डीलेड वालों की लेबल का है यह इससे बड़ा नहीं दे सकते यहां पर इससे बड़ा देंगे तो इन लोग के कोपड़ी कूपर निकल जाएगा तार्गेट क्लासेज वन आएगा बहुत अच्छा अरे भाई कच्छा दूई का बच्चा के लिए यह बहुत छोटा एक दंबेजती वाला सवाल है अब ध्यान दीजिएगा हम करने वाले क्या है साथियों यह एक टॉपिक है जिसे छोड़ रहे हैं आज के लिए हम अभी पढ़ाना था आज ही लेकिन इसको छोड़ी फिले रहे हैं क्योंकि यह कुश्चन टाइपिंग करवाना पड़ेगा ठीक है बड़े-बड़े कुश समझ रहे ना चलिए तो आज आपका एक नया अध्याय होगा अध्याय नंबर नो हो सकता आपकी बुक में कुछ और भी है अध्याय का नाम के वाल सुनिए अध्याय नंबर मत मिलाईए बेंजकों का गुड़न फल और सर्व समिकाएं यहां तक आपको दिख रहा है दिख होगा बेंजकों का गुड़न फल हेडिंग डालिये और सर्व समिकाएं देखिए एक परकार से अलजेब्रा सुरू करेंगे हम लोग ठीक है अलजेब्रा सुरू करेंगे यानि बीजगणित बिल्कुल सुरू से जैसे अब तक आप पढ़े हो कि दो का दो में गुड़ा करने पर चार होता है वैसे अब आप पढ़ोगे कि यक्स का यक्स में गुड़ा करने पर यक्स का स्कॉयर होता है ठीक है तो एक छोटा सा जबाब दीजिए अगर वाई का स्कॉयर है नीचे वाई है इसको साल्ब क करेंगे तो क्या आएगा जब आप दीजिए मैं मारकर में थोड़ा सा इंक भरता हूं जल्दी करें कोई बात चीत नहीं करेगा सिर्फ पढ़ाई बाला बात होगी बस कि यह बात अपने जेहन में बैठा लीजिए दिल में आत्मा में और कलास को पूरा इंड तक देखना है अभी कुछ दिन आपकी कलासे थोड़ा छोटी चलेंगी आधे गंटे की फिर हम आपको एक एक गंटे बढ़ाएंगे ठीक है थोड़ा छोटी बस देखिए सिंपल है समझ यह पूरी कहानी क्या है इसका अंसर वाई आएगा वो कैसे आता समझ लीजिए पंका जी बहुत अच्छे है रूची सालनी ठीक है यह वाई का स्कॉयर है तो साथियों इसको हम वाई इंटू वाई लिख सकता हूं नीचे यह वाई अकेले है सिंग में वाई बचता है कि ठीक है कि आप चलिए कि अब समझे यहां पर टॉपिक हम पढ़ने वाले क्या है मतलब क्या है इसमें जिनको मैथ में कुछ भी नहीं आता होगा उनको भी मैसमेटिक्स आएगी बिल्कुल टैंथर नहीं लेना है कोई तिकत आ रही क्या कि अब आज में या किसी भी चीज में कोई दिक्कत आ रही कौन कहरा है बाइब्रेशन कर रहा वीडियो कि दिमांग बुद्धी यह क्या है इनके वीडियो में कहीं बाइब्रेशन होता है कि मोबाइल में हो रहा होगा तुम्हारे बच्चा देखिये अगर आपने पीछे की कलासे देखा होगा तो आपको पता होगा कि या होता है यह सब आप देखे हो न तो भी अगर देखे हो तो अच्छी बात है नहीं देखे हो जाके उसे देख लेगा यहाँ पर समझीए मतलब जैसे आपने अब तक पढ़ा होगा बच्पन में कि दो में दो का गुड़ा करते हैं तो चार होता है यह आप जानते हो ना आपको पता है क्यों? पता है ना अगर फोर में फाइब का मल्टिपल करते हैं तो ट्वंटी होता है यह भी आप सबको पता है अब को मालूम है तो इसमें नया क्या है फिर? जब हमें सब मालूम ही है तो का करने के लिए आए वो? बोलो ना सुनिए अब हम इधर साइड में कुछ बताने वाले हैं इसके कमपेर में उसी तरह से जैसे साथियों यक्स का यक्स में मल्टीपल करते हैं न तो यहां पर कुछ नया होता है समझने की कोशिस करिए का बहुत आसान नहीं इसमें कुछ लोग को नींद आएगी कुछ लोग सो जाएंगे कुछ लोग मम्मी पापा घरवालों को दिखाने के लिए मोबाइल लेके बैठे रहेंगे भले सोते रहें लेकिन बुद्धि आपकी जागती रहने चाहिए आत्मा समझ रहें न इसमें आपको बहुत अच्छी एकलव इस्टोरी सुनाएंगे भी लाष्ट में इसलिए जागते रहना सोना नहीं कि अच्छी में मल्टीपल करेंगे तो क्या होगा थोड़ी चीज़े हमें बताना होगा कि देखिए जैसे चर और अचर तो भाई यह चर क्या होता है एफ ले करके जर तक के जितने भी लेटर होते हैं वो चर या इंगलिस में इन्हें बरियबल कहा जाता है क्या कहा जाता है बरियबल कहा जाता है अचर क्या होता है जितने भी नंबर होते हैं गिंती के माइनस पलस जो भी समझो इनको ठीक है कुछ भी कितनी भी गिंती उज्ज होती आपकी पलस माइनस कुछ भी कितनी भी बड़ी हो कितनी भी छोटी हो वो आपकी आचर यानि constant कहलाती है समझ रहे ना यह समझ गए तो अब मतलब की बात करते हैं आगे यह समझ गए ना तो भाई आओ यह जो अब तक पड़े हो ना बाबू यह क्या है वारियबल नहीं है यह कंस्टेंट का मल्टिपल है इसमें क्या है इसमें तो बहुत कुछ है जैसे यह 4X है ना तो जो वारियबल के साथ में नमबर लगे होते हैं इनके गुडांक भी कहलाते हैं क्या कहलाते हैं और जैसे एक एक जामपल और मैं आगर आपको दिखाऊंग तो जैसे 3X घात 5 है तो जो आगे नमबर लगा यह तो गुडांक है कॉफिसियन जिसे इंग्लिस में बोलते हैं और जो उपर नमबर है यह इसकी घात है जो इसके खोपड़ी चड़ा है था यह ना क्या ही घात है मतलब पाबर है कुछ बुझा रहा है नहीं कवाइब अवता होता है ना सुना फिर इतर आओ चल्व आया अब कह लिए बता रहे हैं सुनिए उसी तरह से अगर इसमें कोई घात नहीं लगी है तो वन माना जाता है क्या मानते हैं वन मानते हैं अगर किसी में कोई घात नहीं है जैसे देखिए अगर इस पर वाई का घात तीन है तब तो हम बोलेंगे तीन घात है इसमें अगर इसके खुपड़ी पर साथ है तो भैया बोलेंगे क्या है इसमें साथ है लेकिन अगर इसमें कुछ नहीं है तब कुछ नहीं है तो क्या हुआ है एक माना जाता हमेशा गुड़ा आंक को भी हमेशा एक माना जाता है कभी इसको जीरो नहीं मानते है ठीक है तो इसमें क्या होता है गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है आप याद रखना समझ रहे हो ना वैसे यह घातां के नियम पर बिल्कुल डिपेंड है पूरा-पूरा गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है जैसे इसकी घात कुछ नहीं है तो वन माना जाता है इसकी वन इसका जब मल्टीपल होगा बेस अगर सेम है तो यह वन प्लस वन इक्वल यक्स का पावर टू जिसे यक्स की घात्वी बोलते हैं हिंदी में और इंगलिस में यक्स का इसक्वायर बोलते हैं ठीक है निदी सिंग समझ में आ रहा है अच्छे से खीक है तो समझते जाईएगा यह हर जगा नहीं लागू होगा अभी आपको जो बताया था ना कि लब सब्सी dafür वाली बात बताएंगा अभी वगी इसमें लागू ton कि Всё धी में सुन्तulty रेह ये का दो यहां पर एक घात है है म्हँंबा यए का घात है न्यक्ते ना गुनक्रेव कर द्खांर है अ बोल वारा समंझ में न यह सब को समझ में ना इतना यह सब चीजें यहां पर समझना जरूरी है क्योंकि अभी आपको डीटियल में बहुत कुछ पढ़ाना है ठीक है चलिए तो यह तो था जब यह बरियबल्स एक जैसे हो समान हो मतलब आसमान ना हो एक जैसे हो सिंपल में हो लेकिन कभी-कभी ऐसा नहीं होता हर समय समझ रहे ना देखिए ऐसे मत उमीद में रहिएगा कैसे मिल जाएगा परिक्षा में बदल भी सकता है समझ रहे ना चूटी हुई टाहनिया कहां च्छाओ देती हैं और हद से ज़्यादा उमीदें हम ऐसा घाओ देती हैं तो इस उमीद में मत रहे ना कैसा मिलेगा वरना घाओ ही लगेगा आईए आप देखिए कुछ अलग जैसे यक्स इंटू यक्स इंटू वाई इंटू आई नहीं एक बार रहने दो आप क्या होगा इसमें देखिए बैरियेबल एक और भी आ गया है इसकी भी घात एक है इसकी भी एक है तो कितनी घात हो जाएगी यहाँ पर कैसे आएगा मालूम है आपको कुछ देखो भाई यह माली जी आप है यह आपके पिता जी है या भाई जी है अगर यह महीनम पचाफ हजार कमाते हैं यह भाई आसी हजार कमाते हैं तो महीनम दुने लोग के एक लाग तीफ हजार हुआ है और यह आपकी पडोसन है यह भी एक लाग सोजाय कमाती है तो क्या यह इंकम इसकी आपके घर में जुड़ेगी नहीं न वो अलग है पडोसन का नहीं मिलने वाला आपको समझ रहे हो उसका अलग ही रहेगा वो अलग कैटेगरी का है समझ गए ना तो यह नहीं करना कि यहां पर इनकी घाते जोड़ के तीन कर लो क्योंकि यह अलग चीज है दिख भी रहा अलग इनकी दोनों की घाते आपस में जुड़ेंगी यक्स घात दो लेकिन यह वाई अपना अकेले दुकान लगाएगा समझ गए ना यह चीज यहां पर ध्यान रखना है अब मान लो इसका भी कोई साथ ही संगती हो गया तब तब वो अपने जोड़ेगा आपस में लेकिन इसमें नहीं जोड़ने वाला है देखिए समझते जाएए अभी मैं आपको और भी डीटियल में बताता हूँ सुनिए गजरा समझ के इधर देखिए जैसे अगर यह यक्स का स्कॉायर है इंटू यक्स है इंटू वाई का पावर थ्री है इंटू वाई का पावर टू है अब बताओ भई अब का होगा यह कौनों कहरा मिलेगा बात करना पड़ेगा नहीं बात करने से आज कल कुछ नहीं मिलता है अब देखिए मैंने अभी कहा था कि ये आप हैं ये आपके पिता जी हैं भाई हैं ये आपकी पडोसन है अब भाई पडोसन का भी एक साथ ही मिल गया नया अब देखो उससे भी आगे हो गया ये अब मैंने ये कहा था कि इसकी कमाही इसकी कमाही मतलब इन दोनों की आपके घ तो पिए घरवालों को नहीं मिलने वाला है यहां पर जीतने यह रहेंगे वह आपना-पना घात जोड़ेंगे आपस आहिसा नहीं किसकी घात इसमें उसकी युझाइगी इसकी उसमें जूड़ेगी अत्रत ना समझ गए कि नहीं करिस्मा जी आ रहा कुछ समझ में थोड़ा बहुत आ रहा है तो आप लोग इस सेशन को लाइक करते चलिए लाइक नहीं कर रहें बिल्कुल भी तूटे हुए दिल की चटनी मत वनाईए कुछ अलके और ज्यादा लाइक कर दीजिए थोड़ा रहत मिलेगी चलिए अब हम समझाना जो चाहते थे उमीद है कि आप लोग थोड़ा बहुत समझे गए हलके फुलका समझे लेकिन समझे तो अब इससे दो कदम और आगे बढ़िए दो कदम और आगे बढ़िए इसमें तो भूया आगे पिछे कुछ नहीं घात एगात जुड रही थी समझ रहा हो ना पहले लोगों की नई नई साधी होती तो दूए रहते हैं न फिर नए नए प्रोड़क्ट लांच होते हैं हर साल तो ऐसे इधर देखो भाई अभी तो यह सब नए नए थे यह सब सिंगल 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 अभी दर सब डबल तिरब कि दो है इंटू यह सेबन वाई है और यहां पर दो है अब इन में क्या होगा इन में क्या होगा जरा बताईए कि समझते चलो बस दीटीयल में थोड़ा थोड़ा जागते रहना अभी स्टोरी सुनाएंगे लाइस्ट में तोना नहीं कोई देखिए अब इसमें एक नई मुसीबत आई वो का है पहले तो जैसे तैसे होता था अब कुछ और जादा बोलेंगे तो कुछ ओबर हो जाएगा कुछ लोग तो पढ़ाई से हट के कहीं और चले जाएंगे इसलिए अब इससे जादा इसमें कुछ नहीं बोलेंगे टॉप सबसे पहले लिखा जाएगा पहले बचवा की ख्वाहिस पूरी की जाती है ममी पापा की पीछे ठीक है यह सबसे पहले अब यह जूड़ेंगे बाद में आपस में लड़के सो जाएंगे तो समझ रहो चलो इनको जोड़ो अब पांच में दो जूड़ेंगा कितना हो जाएगा यह सेवन और यह साथ का मल्टिपल हो चुका है यह निकल चुका है बच्चा यह केवल वाई बच्चा है आया समझ में देखिए यह है तो थोड़ा अजीव टाइप का लेकिन मजबूरी पढ़ना पढ़ेगा तो यह थोड़ा मजदार तरीके से पढ़ते चलिए बूलने ना पाए मैंने अभी एक बात बोला था इसको गुड़ा करते समय कौन कौन पकड़ा उसे क्या आप समझ पाए मैं क्या बोला था बीच में छोटी सी बात थी लेकिन समझने वाले समझ गये होंगे क्योंकि यह सब बड़े खिलाड़ी है एक्सपीरियंस एंड अनुभाव वाले हैं थोड़ा थोड़ा अनुभाव अभी हम भी ले रहे हैं कहीं कहीं से अभी जादा नहीं मिल रहा लेकिन कहते ना जिंदगी के साथ साथ अनुभाव हो जाता हर चीज आसान है ना हम आसान है आसान है आई यह देखिये इदर एक और अब कैसे कैसे यह सब अलग अलग हो रहा है ना मतलब पहले तो सिर्फ नंबर नंबर रहता था अब यह गुडांक में भी आने लगा आप देखिये इदर जैसे इदर मैंने लिखा 4x का पावर 2 मतलब स्कॉयर इन्टू 5 y का स्कॉयर इन्टू 1 अपान y का स्कॉयर इनका क्या होगा मल्टीपल बड़े समझदार हो आप लोग भाई बड़े समझदार हो कि चलिए इसका क्या आएगा इसमें थोड़ा बुद्धी एक इस्टेप और आगे लगानी पड़ेगी पड़ाई पर ध्यान रहना चाहिए कहीं और नहीं जाना चाहिए नहीं तो बीडियो हमारा बंद करके कुछ और करने लगो हम इसी बात बोल दे रहें नहीं उसमें समय मत जाना भानाव में मत खोना यह क्या लिखा है बचवा सोने के बाद नहीं बाई कुछ गड़बड मत बोलो आज कल के बचवें बड़े समझदार होते हों सोते ही नहीं देखिए इसमें क्या करना है पहले जितने भी गुडांक है उनका मल्टिपल करेंगे ठीक है तो चार है इसमें इसमें पांच है चर पंचे बीस कितना 20 और यह यक्स का स्कॉयर है इसके साथ में और क्या है इनका कोई साथी संगती यह है इसकी दो घात इसकी एक घात जुड़ जाएगी तीन घात हो जाएगी है न और यह सकॉयर है यह एक बटा वाई सकॉयर इसमें थोड़ा जंजट फशेगा अभी समझ यह क्या नीचे यह वाई का स्कॉयर है यह एक बटा वाई का स्कॉयर है वह कट मर जाएगे आपस में खतम हो जाएगी समझ रहो ना तो यह वाई का तो कहानी हो जाएगी खतम दाइंड हो जाएगा तो बचेगा क्या चार पंचे 20 यक्स की घाते जुड़ जाएंगी बस यही बचेगा इनकी तो यही पर खतम हो गई किसी को इसमें कोई डाउट है तो बताईए नहीं न यह क्या है वरियेवल्स बेंजको का गुड़नफल आप पढ़ रहें क्या पढ़ रहें मल्टीपल आफ अलजेब्रिक एक्सप्रेशन बीज गणिती है बेंजको का गुड़ा चली एधर दे सभी अगर समझ में आ गया तो सेशन को लाइक करते चलिए लाइक करना आप लोग जानते हैं बड़े समझदार हो गया है बुड़े हो गया अदर जादा बताना ना पड़े तो लाइक जरूर करिए आईए इधर आप देखिए फिर जैसे a इंटू x का स्कॉएर इंटू 1 अपान a का स्कॉएर इंटू यहां पर b c d इंटू भाईया लिख लो पिंटू इतना आएगा और इंटू फाइफ यक्स का स्क्वाइर इसका कोई कल्कुलेशन करके बताएगा कितना आएगा हर स्रीवास्तो जी आप पड़े लिखें आपको दिखाई भी पड़ता है सुनाई भी पड़ता है यह हमारी उमीद है तो वीडियो के टाइटल में लिखा भाईया देख लो नंबर सतरह न लिखा था उपर लेकिन बुद्धी का परियोग करिये जो रखे वह बगल में इनको कर लेंगे मल्टीपल देखिए जो एक समान है उनी का मल्टीपल होगा आपस में जो असमान है उनका नहीं ऐसे समझ लीजिए जैसे कोई कॉलेज है उसमें कला वर्ग कामर्स वर्ग और विज्ञान वर्ग तीन कटेगरी के बच्चे पढ़ते हैं जो हम अभी तक जानते हैं उनमें अक्सर जो दोस्ती होती है फ्रेंड्सिप होती है साइंस साइंस वर्ग वालों में होती है और कामर्स कामर्स वालों में आपस में होती है ऐसा नहीं होती किसी आर्ट वाले की friendship किसी science वाले से हो गई अगर ऐसा होई तो फिर वो किसी practical के लिए वह होगी वह अलग बात समझे रहे हो समझे गए कि नहीं बाकी नार्मली जो है वह आपस में ही होगी मतलब एक ही category में तो एक ही category का मतलब समझे कि जो ए वैरियबल है या बी है या सी है वही आपस में गुड़ा भाग होंगे बस बाकी और का किसी में नहीं होगा देखिए जैसे पाइले इनको अलग अलग हल करेंगे सबको ए और ए वाला कौन सा एक और है ए वालावर कोई है कहीं कहीं नहीं है न जि है कहीं ए वालावर नहीं तो भहिया यहां से ए से ए के कट जाएगा ऐसे समझलो साट कट में वैसे तो एक कैंसिल होता है तो वन अपान ए बचे गा यहांपर आप देखो यक्स में क्या condition है या isquire है और कहीं यक्स है क्या हाँ ये one upon yaks का square है into ये भी एक square yaks वाला है ये cut जाएगा सिर्फ ये बचेगा समझते जाओ तो ये yaks का square बचा final में कुल से लड़ जगड के a का काम हो गया yaks का हो गया अब कुछ बच रहा है तो b c d बच रहा है और b c d और कहीं है भी नहीं समझने की courses करिए दो नंबर का परिक्षा में जरूर आएगा algebraic expression में से कुछ ना कुछ उट पटांग दे देगा फिर बैको एक लग जाएगा बड़ी बेजती होगी इसी चक्कर में break up और रेकप सब हो जाएगा लफड़ा बढ़ जाएगा इसलिए पढ़ लीजिए समझ रहे हो ना पढ़ लीजिए उसके बाद आगे सब चले इन्टू यह क्या हो जाएगा b c d अब भाईया इनका multiple कर लो कुछ नहीं करना है इनको sequence कर देते हैं बस जैसे पहले आया समझ में कहीं किसी को कोई डाउट है तो बताओ नहीं न इतलिए पढ़ लिख लीजिए नहीं पढ़ेंगे तो आगे दिक्कत है समझ लीजिए लिखे रहेंगे तो बहुत कुछ होता रहेगा साथ-चाथ में चलता रहेगा सब नहीं घरवाले अलग गरी आएगे वह सब मुसीबत बढ़ जाएगी को सुनने में डर लगता है को कोई कह रहा कि ऐसा मत बोली है को समझ में आ रहा है ना देखे 56 लोगों ने कहा है कि क्लास को रात में दस बजे ही रहने दीजिए बाकी 44 परसेंट लोग चाहते हैं कि टाइम को पलड़ दिया जाए कैके अरे पंच भीदका चत्चा माँ वह बह्याशान काई मिनटेक मिनटी ओ रुक जा है इसमें यह फाइब भी तो था इसeled में फाइब भी था इनको लेंचंग कैसी चाक्र में सब्सक्षा कि ऐन चकर इंको कि उकड़वड लो इनको देल कर लो बस बंद कर लो अकांचा सिंग जी बिल्कुल मैंने सही कर दिया है गलती के लिए स्वारी और मैंने लिख दिया है चलिए वैसे इतना बड़ा खतरनाक ऐसे आयेगा नहीं आपकी परिच्छा में मैं आपको थोड़ा और दो इस्टेप आगे बता रहा हूं ठीक है इतना बड़ा ऐसे उट पटांग नहीं आएगा लेकिन हम सोच रहे न कि आप सब कुछ सीख जाए जिससे कुछ भी आये तो सब पार हो जाए क्योंकि पूरा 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 पूरांक मिलता है पी बी आर स्टडी वाले इस्टूडेंट को मैथमेटिक्स में डीलेड मे पचीस में 25 मिलता है साड़े 24 कोई नहीं करता है नहीं उमीद है पढ़के देख लीजिए एक बार नहीं मिलेगा तो बताईएगा तो उमीद है कि आप लोग यह सब सीख गए तो अब तो आप फटा फट सब बता ले जाएंगे प्यूंब भही अब अब अताले जाएंगे नाई कई इसमें बहुत सारा इस्टेप होता है किताबों में को मैंने दिया मुंसारा इस्टेप वार जिसमें माइनस भी रहता है, देखिए जरा प्यार से, अरे इधर देखिए मुझे नहीं, पांच यक्स इंटू माइनस का तीन वाई, इसमें कुछ नएा लगा आपको, कुछ नएा लगा, देखिए नएा क्या इसमें माइनस में है, इनको तोड़ेंगे अलग-अलग, जो अब तक बताया हूं वही बुद्धी लगाओगे इसमें वही पहले वाली पांच का तीन में माइनस पंदरा एक्स का वाई में तो यह एक्स वाई कुछ लोगों का इंटरनेट बहुत धीमा चल रहा है प्रियंका जी जैसे हैं प्रग्या नेहा और भी कुछ ऐसे हैं जिनके कमेंट न इधर लड़ाई जगड़ा खतम हो जाती तब आना शुरू होते हैं अरे रुको रुको हम भी है इनके कमेंट बहुत देर में आ रहे हैं अकांचा सींहका भी कमेंट भाण लट में आपर इस ये वो है माइनस वाले भाहे जो है माइनस का यकसहद तीन के इंटु यकसवाई इंटु माइनस के दो honey इंटु साथ गात तीन इनको बताएदो का आजगाए से कुष्टन आते हैं अहीं आ은ी एक शाकतियार कि इसमें वहाइसे ही होगा यह माइनस है माइनस माइनस मल्तिपल होने प्ल्स हो जाता है पांच दून दस और यक्स की खात तीन है यह सब्सक्राइब तीन एक चार और यह तीन धर भी है तो साथ वाई का घात यहां पर एकट ही है बाकी वाई कहीं नहीं है बत्तिल लेके खोज लो है यह नहीं आरा समझ में थोड़ा बहुत समझ में आ रहा है ना लिखते जाइए छापते जाइए फटा फट जल्दी जल्दी से तो साथियों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसमें कुछ और भी कुश्चन करवाएंगे प्वियार स्टडी एप में इस समय बहुत बड़ी अपड रखिएगा यह कलास यूपी एससी यूपी पुलिस या रेलवे एससी कोई भी कंडिडेट है सबके लिए इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि जो टॉपिक चल रहा हूं वो सबके लिए है ठीक है तो मैं हिंदी में ही लिख देता हूं फिलहाल के लिए बीज गणितिये बेंजक यह टोपिक चल रहे थे थोड़ा मैं गंदा सा भले लिख रहा हूं लेकिन पढ़ाऊंगा अच्छा सा आप लोग अलजेब्रीक एक्स्प्रेशन का मल्टीपल देख रहे थे ना गुड़ा यही तो चल रहा था जरा गौर फरमाईएगा इधर साइड में आईए फोटा सा एकदम है इनको तो आप लोग करी ले जाओगे इन यक्स का घात अगर माईनस का पाँच है भाई साहब यह माईनस में है इस बात का आप ख्याल रखना है यह फाइप है मैं लिखने में थोड़ा गड़बड़ कर देता हूं इंटू वाई का स्कॉयर और इंटू यहाँ पर यक्स का पावर यह फाइव है यह बताईए इ तो कि पढ़ना तो आपको जीरो से है जबाब दीजिए ना मोहबत के लिए ना दोस्ती के लिए यह वक्त रुकता नहीं है किसी के लिए इसलिए कुछ बेतर से बेतर कर जाएं टाइम बरबाद ना करें आज की सारी कलास इसी पर केंद्रित है कि आपका हम समय में ज्यादा ज्यादा काम करेंगा इसमें दो तरह के वरियेबल सामिल है एक यक्स एक वाई दोनों अलग अलग कटिगरी के हैं यह एक में जूड़े घटेंगे नहीं इनकी अपने अलग अलग पकेगी ठीक है अगर गुडांग की बात करें तो इसमें सिर्फ तीन है तो यह तीन ऐसे लिख देंगे 37 से यक्स अब इनकी घात क्या रहेगी इनको साइड में लाकर निप्टा लेते हैं फाइप पावर है यहां पर भी फाइफ है अगर बेस समान है एक परकार से तो इनके जो पावर होते हैं जूड़ जाते आपस में तो बहिया हो जूड़ेंगे जब यह इसका मान क्या होगा जल्दी बोलो यह मेरा चसमा गंदा है कि स्क्रीन गंदी यह चसमा बड़ा गंदा है सिवांगी बाचपय कमेंट आपका आ रहा है अपना इंडिया और बबलु राजभर सिवं प्रग्या प्रभात अफनेहा सालनी मिस्रा सालनी सिंग सौरब चंचल पंकर ठाकूर मिली सौम्या सबके कमेंट मुझे दिख रहे मैं बोल नहीं रहा हूं मने बताया कि वरियेबल की पावर अगर सुने होती है तो हमेशा उसका मान एक होता है क्या होता भईय बैबू वन होता है न इसका मान 1 होगा यनि आपका है सकते हो किसकी जगापे फाइनल में आप एक लिख सकते हो नकी घाट 0 हालो अभी के लिए और 23 य चांद 2 इसका मान कि नहीं बताया था ना इस टाइप का देखिए हैं बहुत चोटी चोटी बात है लेकिन देखन में चोटे लगे और घाव करे गंबीर वही कहावत है यहां पर यह देखने में चोटे हैं बस अगर पीटीसी डियलेड में या फिर कुछ भी कर रहें बेसिक में अगर यह आ गय मिल जाता है आज संख्या बहुत कम है क्या वजाए बाइक नानी के ननियूरे गयें का सब कहां गये सब चलिए आज आजाए इधर साइड में यक्स पावर फाइफ नहीं फिप्टीन लिख लो हाद दम अच्छा नहीं लगता है कि इंटू वन अपान वाई और इंटू यह कुछ बड़ा बड़ा करेंगे कुछ नया कि सालिनी जी आपका इंटरनेट नहीं चल रहा है तो यहां से तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं अगर आप आसपास में आ जाए तो पासवोड बता दें आप इंटरनेट का यूज कर सकते हैं सभी तिन तिन ब्राड़ बैंड अनलिम् आपना यह सब साम जाम नहीं चाहिए मुझे अभी इसलिए तो तीन लगाया है ना यहीं तो फाइदा है जब एक रहता तो बोल नहीं सकते थे दो तीन रहता है तो एक को धमका भी तो ले जाओ अपना बड़ ले जाओ कोई फरक नहीं पड़ता है ओप्शन में रखना चाहिए चलिए अब यहां पर समझिए वन अपान थ्री पहले नंबर नंबर का हिसाब करेंगे यह वन अपान थ्री है इंटू यह ट्वंटीवन है और कोई नंबर है इसमें क्या मतलब अचरपत जिसे कंस्टेंट बोलते हैं नहीं है ना तो ट्वंट इसकी पावर फिप्टीन वाला ले लो इसमें कहीं और यक्स है नहीं बूल चूक से तो यह चुपए से वैसे लिख जाएगा बस जितना है कोई बदलाव नहीं करेंगे इसमें कि कि अब देखो यह इनको नीचे ले आओ पकड़के इंटु वन अपान वाई बहिए देखो इनको थोड़ा पोस्ट मार्टम करके अगर आपको दिखाएं तो वाई का स्कॉयर का मतलब बाभू इंटु आई होता है नीचे वाई है एक वाई से एक वाई कैंसिल हो जाता ह है एक ठीवाई बच जाता है यह अंसर को समझ में आ रहा है ना तो चाचा लोग का लएक करते चलिए ऐसे मजा नहीं आ रही और आगया तो एक बार सभी यस बोलिए थमसब करिए फट से चलिए जल्दे से आदे लोग लाइक नहीं करें मैंने उसी दिन बताया था जो सब्सक्राइब हो जाएगा लड़ाई शुरू हो जाएगी फिर समझ रहे हो ना तो कहें को टेंशन मोलोगे कम से कम करते जाओ ना रात में कहीं बात लगती बहुत है यह यह याद रखना समझ गये ना हम का बोलना चाहते हैं ठीक है भाईया आ जाओ फिर गुड़न फल ग्याद कीजिए सुनिए यह माउस भी चल रहा है क्या एक मिनाट एक मिनाट इसको बंद करने दो नहीं सारा चुपट हो जाएगा आगे बढ़ें चलिए ठीक है देखिए एक और इनको साइड करो साइड करो इन्हें आज लाइट कम है मुझे लग रहा है बोल्टेज कम दिख रहा है ना इधर सुनिएगा बहुत ही प्यारा सा यह एक्स्प्रेशन इसमें दिए गये हैं आलजेब्रिक इन्टू माइनस तीन एवाई ठीक है भाईया बस इतने कर लो ज्यादा नहीं ज्यादा इसमें एक पदावर भी है लेकिन उसको नहीं लिखेंगे अभी नहीं तो बढ़ा हो जायागा तो फिर गड़बढ़ा ही जाओगे आप लोग बोलिए फटा फट प्राई करिए एक बार देखे सुनिए इसमें जो जो पहले कंस्टेंट होता उनका मल्टीपल करते हैं तो गिंती यहाँ पर क्या है एक चार है और एक तीन है बाइस आप दुईनो माइनस में हैं दुईनो माइनस में हैं तो क्या करेंगे माइनस माइनस का मल्टीपल प्लस हो जाता है चिन्न की सारी प्रोपर्टी में आपको अलग से बता चुका हूं नहीं देखे हो तो कमेंट करके बताना यह माइनस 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 होगा तो प्लस स्टिन चोंग बारा यहां पर स्कॉाइर है यहां पर यक्स कहीं है यह नहीं तो यह इसक्वाइर रहेगा यह और वाई ऐसे साथ में आ जाएंगे यह थोड़ा कम अच्छे लग रहें इनको सीरियल से कर देते हैं तो बारा यह यक्स का स्कॉाइर वाई मतलब जो आपके वरियेवल्स आते हैं सिक्वेंसे उसके आधार पर ठीक है लिख लीजिए फटाफ़ाट आप एक्छा कटियार समझ में आ रहा है प्रियांसी सालनी सर्मा दीक्षा सर्मा राहुल कुमार सुभम नीरज पूज ठाकुर मोहित और भी तमाम बच्चे हैं जिनका नाम मैं नहीं बोल पा रहा हूं तो वह नाराज नहीं होंगे हम देख रहें सबको इसको छाप लीजिए साइड में आते हैं इधर आज बहुत कम संख्या है सो के नीचे ही हैं आप लोग भाईया कहां गए आप लोग भाई कैसे चलेगी गाड़ी यह वैसे मैं कितना वक्त निकाल के आता हूं आपके लिए फिर भी आप लोग नहीं थोड़ी भी परवाह कर होगे तो फिर कैसे चलेगी नहीं यह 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 तो सिंपल सिंपल वाले आप लोग अब कर ले जाओगे अब इसमें कुछ बचा नहीं है कुछ मजा नहीं है इसमें अब कुछ मजा वाले में आजाओ फिर इसमें कई तरह के ऐसे उबड़ खाबड मिल जाते हैं आपको उनको सब करना पड़ेगा आपको परिक्षा में कुछ भी मिल सकता इसे उल्टा पुल्टा टाइप का देखिए सुनिए एक टाइप का और देखिए जैसे इसमें से आपको सीखना है ताक्षी दिख्षित जी आपका कमेंटा आ रहा है काब्या पंडित रूची साक्या संगीता बीमल सब का आ रहा है इसमें क्या बटवारा होता एक परकार से जैसे माल लीजिए कि आप छोटी सी बात करें कलास की 15 अगस्ट 26 जनुवरी में जब हम लोग छोटे थे तो आम लोग की स्कूल में गुरुजी बताफा लेके आते जानते हो बतासा का होता है जानते हो उसको गट्टा भी वोलते देशी बाता में और नहीं जानते हो तो इसके आगे नहीं बताएंगे तो 15 अगस्त और 26 जनुवरी में हम लोग क्या वही मिलता था लट्डू लट्डू कभी कभी आता था बस क्योंकि हम लोग बेहाद गरीवी स्कूल में थे हम लोग बारी-बारी से बित्रिद्र किया जाएगा जिसे आपने पढ़ा होगा इसमें बित्रण नियम डिस्ट्रिब्यूशन लासायद ऐसे कुछ था ना इंग्लिस में ऐसे कुछ बोलते हैं तो इनका पहले एक मल्टीपल इसमें करेंगे तो एंटू याक्स अब बीचे में प्लस है तो प्लस फिर एंटू आई मतलब दोनों में हो गया ना बारी-बारी अब यह क्या हो जाएगा एक्स प्लस एवाई बस यही आंसर है आप कुछ लोग इसको जोडने लगेंगे तो यह जुड़ेगा नहीं यह जुड़ेगा नहीं दर्द दिलों के कम हो जाते मैं और तुम अगर हम हो जाते तो यह हम होने वाले नहीं है हम होने के लिए बहुत कुछ मैच करना चाहिए तब होंगे समझ रहो यही अंसर हो जाएगा कुछ लोग इसमें माट टेंसन में हो जाते हैं यह यह कई से आंसर हो जाएगा इसमें और बड़ा- हो रहा है ना तो यह तब होता जब यह एक स्ट यह उलिटा रस एक हो जाता जैसे तेको यह 2 और यह सब्सक्ट क साइब कुछ एक शुज एक सोजाता मतलब इनके कुछ प्रपरटी इसमें इसमस् dif div यह तो सिंपल सा आप लोग जानते हो आज कल जाती दरम और लिबाद बहुत तेजी के साथ चल रहा है नमबर एक पर ना तो जाती का मतलब यह नहीं कि यह ब्रहमण है वो ठाकूर है वो यादव है वो बनिया है यहां पे जाती का यह मतलब है कि यह यक सहत यह भी यक सोना च समझें तो यह इसलिए नहीं जुड़ेगा यह अलग-अलग टेगरी के हैं यह यक्स है यह तो जूड़जाता पर आधा इस चीज में बताया हूं अगर इसका जोड़ना बताया था साइद की नहीं बताया था भीज गणितिये बंजकों का जोड बताया था कि नहीं नहीं बताया था तो बता देंगे अभी चलिए यह आप समझे गए दस समझते चलिए और थोड़ा दीरे दीरे हसी यह गा नहीं तो घरवाले मारेंगे दवडा दवडा के आज सामवाली कलास में एक्ठावरे से कह रहे थे ना कि पढ़ लबेटवा नहीं गोबर और भरबा तो कह रहा था गोबर तो पहले भरत रही या वह और का भरब है हम कहां फिर अब तुमसे बोलना है पाफ देखिए इसमें है तो कई टाइप के मैं कितना टाइप करवा हूं चलिए ठीक है लिख लीजिए फिलहाल अभी और जैसे पांच यक्स यक्स का स्कॉयर प्लस तीन इनका गुड़ा कर लोगे आप लोग स्टेप बाई स्टेप सब कुछ सीखना है इसमें भी वह ऐसे ही करेंगे डिस्ट्रिब्यूटन लाग के अकार्डिंग डिस्ट्रिब्यूशन भाई इंग्लिज बड़ी खतरनाक है बितरन नियम यह कौन मुसी बता रहे इधर से पांच एक्स का गुड़ा पहले एक्स का स्क्वायर में करेंगे बीच में प्लस है इसको इज़्जत के साथ ऐसे ही लिख लेंगे पूरे मान सम्मान के साथ में उसके बाद फिर से 5 एक्स लिखेंगे और इसका मल्टिपल तीन में करेंगे बस यही करेंगे और इसके आगे कुछ नहीं करेंगे अब इनको पांच और यहां पर घात एक है न इस दो घात में जुड़ जाएगी भाईया तो पांच यक्स घात तीन और प्लस यह पांतियाई पंदरा और यह यक्स क्या यह दोनों जुड़ेंगे अब कहोगे गुरुजी अभी तो बताए थे अगर एक एक जाति के होंगे जुड़ जाएगा जुगार लग जाएगा देखो वह बात तो है ठीक है जुड़ तो जाएंगे जाती एक है अब अगर आपकी जाती अच्छरा सिंग से मिल रही है तो ऐसा थोड़ी एक जुगार लग जाएगा आप लोग का नहीं लगेगा ना उसके लिए लेबल भी थोड़ा होना चाहिए समझ रहे हो ना अब जैसे देखो अच्छरा सिंग के सारीक साथ हम गाना गाती है ठीक है लेकिन अब तुम कहो हम भी घाएंगे तो नहीं ना अब कुछ लोग दूसरे का टेग से एक गात में तो यह जुडएंगे नहीं आपस में हां अगर इनकी भी तीन हाथ में तो जुड़ जाते लेकिन आप तो निकले बेरोझगार स्टूडर्ट हम लोग जैसे ना तो फिर यहां जुगार नि लगता है यहां तो लोग बस सिर्फेली लेने दूर से बड़ी बा इसलिए कहते हैं ना जाती के साथ साथ लेबल भी बराबर रखो तब ही कुछ होने वाला है वो एक कहावत है ना कहा राजा भोज कहा गंगुतेली चलिए गुड्डू गुपाल को बलग कर दीजिए एकदम यह आती कर दीए इनको बलग करिए बहुत देर के लिए पकड़े रहे यह सोर्गुल न मचाने पाएं कलास में इनको पकड़ के साइड में ले चलिए तो यह सब आप लोग कर लेंगे इसमें थोड़ा और बड़ा बड़ा लिखते हैं कुछ देखिए अब की जो लिखने जा रहे ना वो बड़ा ही खतरनाक टाइब का है सुनिए मज़ा आ गया मज़ा लेके अब तुम्हें निकल लो बैटा निकल लो निकल लो पागए ना पूरा पायो नहीं नहीं पायो थड़ा हो लेलो रुके रो यक्स इंटू वाई माइनस जेड यहां तक दिख रहा है ना वाई माइनस जेड प्लस वाई इंटू जेड माइनस यक्स अब जो लोग दिमाग अपना कहीं दूसरी जगा रख्यों जाके ले आए पहले ठिक है जो अपने खोपडी की पेटी कहीं और रख्या उठा ले आए음 क्योंकि इसमें लगेगी भी न लगे आयगा नहीं है ने ने कुछ लोग रख्य रहते हैं पढ़ते कहीं और दिमाग कहीं और रख्ये रहते है Z minus X ठीक है Z और X minus Y है इसका answer कितना आएगा कुछ बड़े ही expert होंगे कुछ बड़े ही expert होंगे इसका answer बता दो भी या तो 1 आएगा या तो 0 आएगा और चाचा लोग या तो X Y आएगा या तो एक्ठी है ना ना आप दी जिन में से कौनों नहीं आएगा गुड्डू गोपाल बेटाब तुम कमेंट ना करो बाबु भाईया राजा जो भी कहो मैं तुमको वही कहे दूं लेकिन अब कमेंट ना करो चलो अभी मेरे मन में एक और सब्दार रहा है नहीं मानों कि तुम्हें वह भी कहूंगा हो सकता ह देखिए इनमें क्या है कई कटेगरी है इनका सबका आपस में लड़ाई होगी सुनिए एक्स का पहले y में multiple करेंगे भाया तो xy अब x का multiple z में करेंगे बीच में minus है ध्यान रखना plus minus ये plus में है ये minus में है तो plus minus minus होता है xz ठीक है ठीक है न ये हो गया पहला निपड़ गया बीच में plus y का z में तो भाया ये yz और y का x में तो plus minus याद रखना minus y x xy लिखो के दोर अच्छा लगेगा उसे लोग वन बता रहे हो भाई काहे को यहां सबका गलत है सबका गलत है सबका गलत है भीड हमेशा हौशला तो देती यह लेकिन पहचान चीन लेती है याद रखना इसलिए जहां भीहर जा रही हिवह मत जाओ अकेले चलो भीड में कहीं इसका आंसर जो है ना वन बतार ने सबका गलतilation ब्रद कि चक्र में बूल गया मैं कहां तक हुआ यह वंता था इतना आया था यह वह उसी मित एक्षोय यह यर्ट का यह को मैं तो जेड्स और जेड़ का वाई में माननस एक्सवाई कहीं है एक्सवाई यह प्लस में है यह माइनस में है अब कुछ लोग सर्मा रहे होंगे गुरुजी का है को चूतिया बेवकूप बना रहे हो मतलब क्या बोलते हैं इसमें कुछ गंदा भीवाट भी होगा सौरी उसके लिए समझी है लेकिन यह सब बोल चाल की मह बने वाली बात नहीं है आप इनका सीरियल बदल सकते हो जैसे यहां पर है यह एक्स वाई है यह यह लोग में से कोई वन बता रहा था कुछ बता रहा था निदे सिंग आ रहा है समझ में आच्छी बात है तब तो बढ़िया है आप लीजिए फटाफट थोड़ा बहुत तलने पड़ा की नहीं थोड़ा पांच परसेंट जितने भी नए कंडिडेट है वो चैनल को सब्सक्राइब करें जरूर जिससे कि पड़ पाएं बाकी ऐसा नहीं कि उनको हमसे मौबबत हो गई इफलिय करेंगे ऐसा तो कोई नहीं करने माला बहिए मैं आपको नहीं बात बता दूं बीच बीच में ग्यान लेते रहिए जब मैंने स्टार्टिंग में चैनल बनाया था कैसे ने पहले मजबूरी में करता था मज़ा आने लगी भाइब ब Means में करता था मजबूरी में करता मझा आने लगी जितनी नहीं महीन के द Republican factor शेया हमने कर लेता तो लोग बड़ा मज़ा उड़ाते तहां तरी कि दो देखे करता था कौनो कौनो दिल पर तीर मार के जज़िसे उदर ग ponieważ समझ तो ना लेकिन आज जितनी बार रिफ्रेंस करते हैं इस्टूडियो नुटनी बार 4 सब्सक्राइबर बढ़ता है जितनी बार रिफ्रेंस करते हैं तो बढ़ लाए तो होता है कियो करना पढता है आ Baron कि आप कुछ नया करते हैं अलग तरीके कर में 02 loss 3 और तीन एक्स माइनस चार वाई है नहीं बहुत ज्यादा नहीं होता यार नहीं तो कल रेड पढ़वा दो जंजट हो जाए है तो आज कल बड़ा खतनाग इस्थिति यह कुछ भी बोलना गुना है कि Sleeping करेंगे वैसे ही मटिपल करेंगे अ अध्यान दिजए है यह अरग है यह अलग है यह अलग है अगर दोनों एक स्वान होता तो इसमें सूत्र बन जाता स है कि समान थो फार्मूला बन जाता लेकिन यहां पर हैं मटिपल करते हैं तू 2x का 3x में करोगे तो 2 3 6 और x का x2 समझ में आ हरा है ना क्या हो जायगा 6x का x2 अब ये प्लस हमने क्या किया प्लस 2x का multi plus 3x में किया तो ये इतना हो गया अब प्लस 2x का multiple minus 4y में करेंगे ये दो चूक का 8 minus plus हो जायगा minus 8 x y यह प्लस, यह मैनस, इफ लिए यहां मैनस लगेगा 8xy, नमझ में आ रहा है न हो, ठीक है फिर, इसमें का इसमें भी हो गया, यानि हमने 2x का मल्टीपल इसमें भी कर दिया, इसमें भी कर दिया, अब आईए next, यह प्लस का 3x, यह प्लस का 3x, का है एक उल्टा, ये प्लस का 3Y है 3X तो भहिया हो 3 का 3 में तो 9 हो जाएगा X का Y में करोगे तो ये अलग-अलग रहे जाएंगे क्योंकि अलग-अलग जाती के है प्लस का 3Y और माइनस का 4Y तो प्लस माइनस माइनस 3, 4 का 12 Y का Y में करोगे जाती समान है भाईया जुड़ जाएंगे कुछ थोड़ा बहुत आया समझ में आया ना हो चलो देखो फिर आप देखिए ये क्या कोई एक समान है जो आपस में जुड़ घट जाए पहली बात तो जाती समान होना चाहिए दूसरा लंबर लेवल एक होना चाहिए जैसे मैंने अब एकजांपल वताया आप लोगों का अच्छा के सारी पाउन सिंग के साथ वाला वैसे ही देखिए जाती और कैटेग्री समान होने का यहां मतलब यह है कुछ लोग इसमें कर बढ़ा रहे हैं मोहित खन्ना जी नो अगर आया तो यह एक बार फिलहाल मैं बताई देता हूं सुनिए देखो भाईया इन में क्या है ना इनका पकड़ के इसमें पहले पूरे में गुड़ा करना एक का ऐसे समझिए इनको मैं नीचे लाके बता रहा हूं दो एक्स को पकड़ करके इसमें दोनों में पूरे में गुड़ा करना यानि insight माइनस चार वाई है इसे इसे कड़नो परिया कि और दो का में करोगे तो यह दो चौका 8 यकश्वाई क्यों का भलिए नaken के यह महने यही तो लिखा था यहाँ पर कि कुछ और लिखाथा यह हो गया पहला इस्टेप दूसरके में का करेंगे इनको पकड़ो छोटके चाचा को और इनमें दूनों में कर दो यह चार वाई तो तीन का एक्स में इसमें करोगे तो यह तीन तरीक का नो एक्स वाई और यह प्लस माइनस तो माइनस बारा वाई का इसक्वाईर समझ में आया अब ये भाईया जुड़े घटेंगे नहीं काए को नहीं देखो ना पहले ध्यान से अभी कुछ न कुछ होगा इसमें जरूर होगा जरूर होगा इसमें ये सोनाली संगीता सीला मस्य कौन है ये अक्यानंद कुमार जी है पी वी आरे स्टड़ी वाले कि इनका कोई जोड़ी है क्या इसमें साथी संगती नहीं है खोज लो चाहें जिसमें यक्स का स्क्वायर हो कोई नहीं है तो ये बचारें अकेले क्सक्राइल से मूलत का नीचे आजएंगे कुछ होगा नहीं इन में हें इनका देखो क्ugen है का आप यह मिल जान कि जोडोशन में थundet में चला कि प्लस में है या माइनस में है तो पिलस माइनस हमेशा घर जा जाते मैं आपको बताया था कि बताया था ना हमेशा क्या होते हैं सब्ट्रेक हो जाते हैं इसके आगे इस पर एक्स्प्लेन नहीं करेंगे नितिक जंपल बहुत आ रहा है यह घड़ जाएंगे तो प्लस यक्स वाई आएगा क्योंकि नौ में से आठ गटा होगे एक आता है यहां पर एक लिखा नहीं ज है नन्हा सा प्यारा सा है आप लोग बताएंगे कि क्या है रुक जाओ बारा अठारा और तीस कि क्या होगा कि बताइए इसको कितने लोग कर लेंगे आज रिवीजन कलास चलेगी आप लोगों का टेस्ट होगा एक परकार से आनलाइन में आप लोग जबाब देंगे जरूरी है रोज रोज सिर्फ पढ़ते रहोगे पढ़ते रहोगे तो मज़ा नहीं आता ऐसे जो पढ़े हैं उसको थोड़ा सा हो जाना चाहिए अभ्यास में नेहा कुस्वाहा बहुत अच्छे पंकर जी बहुत अच्छे बेरिकूर इसका जवाब सबसे पहले अगर किसी ने दिया था तो मुझे लग रहा है पंकर जी नहीं दिया था पाई एक पर्मिये संख्या है अपना इंडिया अपना इंडिया भाया आईसा नहीं है च estar सकेर कोई परमियख बता रहा है को यह पर्मियख रहा नंबर अगर सिर्फ ऐसे तो यह इंपर मीए तो याद रखो नटीक है और जीरो यह परमिय घुक हाए यह दो नों में कंबिने सन होता है अग्सर लोग दोनों में कंफूज हो जाता वहीं ठीक है कास्मा गुपता बहुत अच्छे बेरे गुड इन तीनों नंबर का जो लसी एम होगा वह एनेटी होगा 180 होगा आप लोगोंने निकाला ना ठीक है और एक बता यह सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है जबाब दीजिए फटा फट दोड़के चलिए तुशन एक और यदि संख्या ध्यान देना संख्या तीन से पूर्टा विभाज्य हो तो यक्स का छोटे से छोटा मान क्या होगा जबाब दीजिए फटा फट यदि ये फलानी संख्या तीन से पूर्टा विभाज्य है तो यक्स का छोटे से छोटा मान क्या होगा बोलिए हाँ question मुझे याद दिलाया करिए जिससे उसका answer भी साथ में हो जाए तो बाबु भाईया जो अभी मैंने पूछा था सबसे छोटी अभाज संख्या 2 है सबसे छोटी अभाज संख्या 2 है इसका correct answer होगा 2 क्योंकि 1 ना भाज्य है ना अभाज्य है याद रखना संख्या 1 भाज्य अभाज्य में से कुछ भी नहीं है इस सवाल में मैंने क्या पूछा भाईया इसमें पूछा मैंने बाबु कि ये संख्या 9831X2 अगर तीन से पुड़ता विभाज्य है तो यक्स का छोटे फे छोटा मान क्या होगा जबाब दीजिए फटा फट अखिलेश कुमार वर्सा ठीक है आदित्य बहुत अच्छा बच्चवा देखो मैंने कहा था कि पढ़ाया था तीन का विभाज्यता नियम ये दी गई संख्या के आंकों का योगफल तीन से पूरता विभाजित होता है तो वो संख्या तीन से पूरता विभाजित होती है यही पढ़े हो ना तो भाई साहब बाबू सबसे छोटा मान पूछा आयाद रखना इसे के कई मान हो सकते एक्स के लेकिन छोटे फे छोटा मान रखना है तो जोड़ लो 9, 8, 17, 3, 20, 20, 20, 22 हो रहा है न, तैइस के बाद अगली संख्या 24 है जो तीन से पुर्ता विभाजित होती है, यानि 23 में अगर हम एक जोड़ दें तो 24 आ जाएगा, यानि कह सकते हैं इसका मान क्या है, वन है, यक्स का मान वन है, जो छोटे फे छोटा मान है, वहीं सिंपल सा लात है कि तुम तू रखोगे तो 23 25 हो जाएगा कि तीन नमा सब ताइस तैस में कितना जोड़ो छे हो सकता है या तो वान या तो छे कि शे से कम होगा ही नहीं कि अगले कुश्चन पर आगे बढ़ते हैं इसी में कि अब चलिए कि सिर्फट नब्बे संख्या नो से पूरता विभाज्य है हाँ या नहीं बताईए जबादीजिये जल्दी से यास या नो ये संख्या नाइन से कम्पलीटली डिविजबल है यास या नो नो का विभाज्यता नियम इसमें पढ़े हो सटर्डे है आज रिपीट हो रहा है तो थोड़ा सा दिमाग खोल लीजिए यास या नो बोल न इसमें तो बस कुष्ण पेपर बना रहे तो मज़ा आता है न वैसे इसमें भी मज़ा रहे है ऐसा नहीं अख्यलेश सालू बहुत अच्छे बेरे गुट बेरे गुट सबसे पहला जवाब बाई कुमारी प्रियंका का है बहुत अच्छे प्रियंका जी प्रग्यां कास्मा गुड्डू नीरायच काब्या बेरे गुड चलिए नेक्स्ट कुश्चन पर आगे बढ़िए बीना भाजन क्रिया के इतने में छेसी जांच करें 449 अगला 449 संख्या छेसे पूर्ड़ता विभाज्य है या नहीं अगर है तो आप लोग हाँ बोलेंगे नहीं है तो ना बोलेंगे इसमें यस या नो नहीं बोलना है जब आप दीजिए क्या यह संख्या छेसे कंपलेट्री डिविजवल है अगर है तो हाँ नहीं यह तो ना सिर्फ हाँ ना बोलना है बस दूसरे स्टाइल में नहीं प्रियंका कुमारी और कोई एनिवन अपेक्छा रानी तिर्पाठी सिवांगी बाजपेई छोटा मैक्सिंग मिक्सिंग है मतलब जैसे बोलूं ऐसे बोलोगे तो मुझे समझ में आएगा हाँ या ना नहीं बोलना है तुना है ना बहुत अच्छे सबसे पहले गायत्री सिंग गुड्डू नीरतिवारी देखो भाईया यह 6 से completely divisible है नहीं काहे को नहीं है क्योंकि आपको पता है कि 6 से वो संख्या पूरी तरह विभाजित होती है जो 2 और 3 दोनों से विभाजित हो सिंपल सी बात है यह संख्या 2 से तो विभाजित है यह नहीं क्यों नहीं है क्योंकि इसका लाष्ट कांक 9 है तो 9 है तो यह संख्या तो है नहीं यह 2 से विभाजित होगी नहीं तीन से अगर ट्राई करें तो 3 से भी देख लो 4,4,8,6,14 14,23 यह 3 से भी भाजित नहीं है अगर कोई संख्या 2 और 3 दोनों से भी भाजित नहीं है तब तो यह कभी भी 6 से भाजित नहीं होगी समझ में आ रहा ना मेरी बात किसी को कोई डाउट है तो बता दीजिए बिल्कुल टेंसन नहीं लेना है आगे बढ़ते रहना है खटा कड़ चलो अपवर्ते और गुड़ाज आप सुने हो न बताइए कुस्चन है संख्या दो का पड़े से बड़ा गुड़ाज क्या होगा संख्या दो का बड़े से बड़ा गुड़ज क्या होगा पहला आप सने सो होगा दूसरा है एक लाख होगा बहिया सिफर का है अनन्त होगा आप सन बताना अब की बार चौथा है दो खुदी होगा आप सन बताना ए बी सीडी तो कर सबसे बड़ा मल्टीपल क्या होगा करसी को पता है का आईए एक और कुश्चन पर बढ़ते हैं खटा-खट क्या होगा प्रियंका कुमारी कह रही कि दो होगा अच्छा ट्राई कर लो भाई साहब काय को दिक्कत लेते हो चलो चलो चलिए रंख्या 28 के कितने अभाज्य गुड़न खंड है 28 के कितने अभाज्य गुड़न खंड है जबाब दीजिए जिवांगी साख्या बहुत अच्छे बेरी गुड़ इसका जबाब होगा ना इसको मिटा दो हटा दो यहां से ना नीचे जो कुश्चन है भाईया दो का सबसे बड़ा गुड़ज देखिए यह अनन्त होगा गुड़ज क्या होता जानते हो मल्टीपल क्या होता है जैसे दो का एक से गुड़ा किया तो दो आया ना तो वह सबसे चोटा गुड़ज है क्या है दो का सबसे चोटा गुड़ज दो है दो से गुड़ा करोगे दो में चार आएगा दो से तीन में करोगे छे आएगा दो से चार में करोगे आठ आएगा कुछ निश्ची थोड़ी है कि यहीं तक करो ज्यानन तक करो लाक तक करोन करोन अरप खरप चाजान तक करो ठीक है तुन रहे होना आप लोग किसी का कोई डाउट हो तो बता दो दीख तो रहे हैं न अच्छे सिख नहीं इंटरनेट ओगेर मस चल रहा है ठीक है आगे बढ़ें हटाओ यह सब लासा मास अटाओ इसको अटाओ चलो 36 और 90 का LCM 36 और 90 का LCM बताओ जल्दी से अगर आप DL8 का सिकेंड समेश्टर परिक्षा देने वाले हैं तो इनका सब का आंसर आपको खटा कटाना चाहिए अगर नहीं आ रहें तो कुछ जोल है नहीं आ रहा तो कुछ जोल है और वह जोल बड़ा जोल गड़बड़ कर देगा याद रखना या तो फिर आपको आना चाहिए पचीस में पचीस नंबर मिलेगा मैं बोलता हूं न हमारे जितने भी छात्रा होते हैं इसमें लेकिन उसके लिए उन्हें हर चीज में आगे होना पड़ता है तम मिलता है चार्जिंग लगा दिया मैंने इसे बड़ा यह डिस्चार्ज हो गया था चल भई इसका कोई आंसर दिया क्या अगला नेक्स्ट कुश्चन पर आगे बढ़ें कुछ नया नया इसमें मज़ा नहीं आ रही न वैसे भी सब पुराना हो गया पुराना होने बाद कहा मज़ा थी क्या आप लोग दसामलो संख्याओं का LCM निकाल सकते हैं दसामलो संख्या का LCM सबसे पहला सही जबाब राहूल का है राहूल बहुत अच्छे इसका करेक्ट आंसर होगा 180 आएगा कितना आएगा सांधिया कुमारी बहुत अच्छे 180 आएगा कि देखो सिंपल सब ऐसे भी तो आपको दिख रहा है यह सभी एक निश्चित संख्या से कट रहे हैं अगर इनको आप तीन से डिवाइड करके देखो यह सिंपल में कट रहे सब मुझे तो लग रहा है छे से भी कट रहा है क्या सिंपल साय चलिए ठीक है आगे बढ़ते हैं घातांक तथा करड़ी क्या क्या देदें इसमें तो बहुत कुछ है एक और बताईए यदि दो संख्याओं का ध्यान दीजिए दो संख्याओं का गुड़नफल 64 है यह क्या है गुड़नफल है 64 है ठीक है इनका महत्तम समापवर्तक दो है तो LCM क्या होगा कि तथा कि एक सीफ दो है तो LCM क्या होगा कि कितने लोग बता लेंगे इसका अंसर कि जब आप दीजिए फटा-फट और सेशन को लाइक नहीं कर रहे हैं आप लोग क्या चाहिए निवेदन है सेशन को लाइक जरूर करें और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें जिससे आप बिल्कुल फिरी पढ़ पाएं और तेक रात नौ से दस बज़े एक लास चलती है ना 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 रहे बाबा भूल गया नौ से दस नहीं दस से क्या रहा कि नौ से दस तो बेसिक होता है तिमला बहुत अच्छे बाई रंजीत गाजीपूर वर्सा मोहीत गुड्डु कोपल सिंपल है एकदम एकदम सिंपल है फिर भी कुछ लोग मरे जार रही थी में नहीं निकल ना है का करें कि इसको अटाओ LCM HCF इसमें लिखना बहुत पड़ता है चोटका-चोटका कुश्चन देंगे मज़ा आएगा अटाओ इसको अटाओ अगला एक और कुश्चन पाहले तो मुझको यह बताओ इसमेंसे कितने लोगों को सारे नाम पता है या इसे होता भया इसे यह अकेले किसी नंबर के उपर नहीं लगता है किसी आपरेशन के उपर लगता है जैसे 4-3 हो गया 3-5 हो गया ऐसे इत्रे चांदनी कुमारी जी बताइए इसका आंसर क्या होगा संख्याओं का गुड़नफल गुड़े क्यों आएगा क्यों आएगा इसके लिए आपको डेली क्लास में आना पड़ेगा नौ से दस और दस से ग्यारा भी दोनों टाइम हा तो मेरा सवाल यह नहीं था कि इनके नाम क्या है मेरा सवाल यह था कि कोई भी बोर्डमास पराधारी कोष्टन में अगर यह चारो प्राणी उपलब्द हैं तो सब से पहले किन कॉज्ब करते हैं बताइए अगर ये सभी उपलब्ध है किसी कोईश्चन में तो फिर सबसे पहले कौन सा कोईश्टक को हल करते हैं एक्टियाऊ रहो भाई देखाना इधर है यदि यक्स का पावर यम और एंटू में है भाईया यक्स का पावर यन ओके तो घातांक के नियम अनुसार इसमें कौन सा सही है यम इंटू यन हाँ न तहीं लिक देखाम है पहलिन बार में बहगवान जाने यक्स का पावर यम हो जाएगा और इसके खूपडिप चड़ जाएगा यन यक्स का पावर यम प्लस का यन या फिर D में हो जायागा यक्स का पावर या मियन यह कुशन नमबर 10 मान लीजिए ध्यान देना अगर आप लोग इनका जबाब देंगे तो आप साथ में 10A, 10B या 10C लिखेंगे जिससे की थोड़ा अलग दिखे ऐसे 10A, 10B या 10C सिवांगी बाजपेई जी कोशिस आपने किया बहुत अच्छे पताईए ना घातां के नियम के अनुसारिज में कौन सा सही है सुनाए ना यादो बहुत अच्छे सुनाए ना जी बेरे गोड प्रियंका कुमारी जी बहुत अच्छे सोनू कुमार भक्ति आपकी और कौन कौन है भाईया कुछ तो ऐसा चुपपा चुपपा ससुरा बोलना ही रहा है कहे को बहुत बहुत अच्छे जी बेरे गोड बेरे गोड बेरे लोग करेंगे नहीं तो लोग यहां निकल लेंगे पतली गली से कि अच्छे लोग इनको हल करने के लिए आपके पास में टाइम भी दे रहा हूं एक मिंत का वन मिंत का टाइम बेए चलो रेगुलर यह सब मैं सिखाता हूं अगर आप लोग हर दिन कलास में आओ तो सटर्डे को टेस्ट इसका मान क्या होगा हां इसमें मैं आंसर बता दूं सबसे पहले इसमें रेखा कोश्टक हल करते हैं अगर किसी में सब आते हैं तो एक चीज और इनमें वरियता होती है आपका इसका ऑप्षन यह है पहला आंसर इसका उन्नीस आएगा दूसरा आप्षन बाबु भीया सतरा आएगा तो इसरका भी आएगा चाचा 20 पचाउत का जीरो आएगा ग्यारा नंबर में जवाब दीजिए ग्यारा ए ग्यारा भी या ग्यारा सी कौन सा सही होगा एक बार कोशिस कर लो ना चलो फटा फट रानी तिरपाठी जी ने बहुत अच्छा कोशिस किया है राहुल कुमार जी नंबर दो पर आये हैं और वही सिवांगी बाज पैती फरे नंबर पर हैं अब बाकी सब भीड में हैं याद रखना भीड हमेशा साहस देती है लेकिन पहचान छीन लेती है समझ रहा हो ना अगर आप किसी मुकाम पर पूरे भीड के साथ पहुंचते हैं डोल मजीरा लेके तो आपकी कोई अलग पहचान बनेगी अगर आप अंखेले पहुंचेंगे तो आपकी पहचान बनेगी दुनिया हमेशा भीड वाले रास्ते पर जाती है दुनिया यह माना कि यह सच है कि दुनिया हमेशा भीड वाले रास्ते पर जाती है लेकिन यह बिलकुल सच नहीं है कि भीड हमेशा सही रास्ते प चलिए इसका आएगा 17 कि इतना आएगा 17 अब इससे ज्यादा इसे देखो भी मत आप सा नहीं मिटाना चाहिए बाइसाहर मारकर बड़ा महंगा आइए चलो जाने दो इसको मिटा दो लोग देखना पाएं ज्यादा देख रहें इतना भी ध्यान से मत देखिए पुर्सत चलो तो बोड मास के रूल के सारे कुश्चन आप लोग कर लेंगे भाईया बीर बाहदुर जी आ गया आप अप ही का तो था इंतजार आप ही के लिए तो दिल था वे करार इतना देर थे आप थे कहां कहां चले गए थे आप अगला कुश्चन दिवाइड वाई तीन तो सेस्फल कितना होगा चच्चा लोग बताओ न इसका आप्शन हिया लिखो एक तीर गाउं एक मिर गाउं पहला पांच साथ छे नौ अगर इसको भाग करेंगे तीन से तो सेस्फल कितना हैगा कुश्बू यादो आप आ गई नहीं मुझे लग रहा था थोड़ा उदर से कुश्च बैक रहा था कि यहां कोई आ रहा है चलो भाई हो गया आ रहा है सब का कितना आएगा कुछ लोग तो धान थाड़े जा रहे हैं लग रहा है आज मंजन की है पहली बार अगर देखिए अब मैं इसमें कुछ नहीं करने वाला हूं क्योंकि अब जो कुछ करोगे आप ही करोगे सही गलत अब बोर्ड मास का अगर हम पहले अच्छर का मान पूछें तब यह भी सरम की बात है बोर्ड मास के पहले अच्छर का क्या नाम है मतलब क्या फुल फार्म है ब्रांड बोर्ड ब्रेकट या इन में से कोई नहीं लिभा में से का अगर का कि अच्छा से क Земी अच्छा है को बोर्ड मास के पहले अच्छा बी का क्या मतलब है अच्छा आजाओ सुनी लेते हैं पूछी लेते हैं काई को मिला है मौका तो छोड़ने का नहीं उ ओड माफ ऐघेज़ पहले था मुझे इबताना यह ओका का मतलब होता है कि ओक क्या मतलब होता है दीख्षा सरमाजी बहुत अच्छे सरमाजी बेरे गुद सिवांगी बाच पैई गौपाल गुड्डू भी का मतलब रेकट होता है कोई बीबी नहीं बोलना नहीं तो मार पड़ जाएगी फिर ठीक है बहुत अच्छे इसका अंसर होगा छे इसको भाग करोगे तो सेस्फल छे आएगा हाँ ओ का मतलब यहां पर आफ भी होता है अधर भी होता है यह मतलब एक कह होता है चलो जैसे कोई रूट वाली नंबर है इसको आयर वाली है और बहुत सारी चीजें होती उसका अलग-अलग जगा अलग-अलग मतलब होता जब पढ़ाते हैं तो डीटियल में बताते हैं ठीक है आप अधर में से कोई भी आप्सन है तो आप लगा सकते हैं दोनों हो सकता है ओके अचा है भाई या एंड दी इधर सुनो न थोड़ा सा क्या और करने वाले है इधर देखिए नई नराज मत होई एगा जो आप सोच रहे हो वह ही साहिए चलो 25 प्लस अंडर रूट का तीन यह पर्मिय संख्या है या अपर्मिय है बताए न अगर यह पर्मिय संख्या है तो आप पी लिखके कमेंट करेंगे अगर यह अपर्मिय संख्या है तो आप आई लिखके कमेंट करेंगे सही रहेगा ना नाई पर्मिय है तो आर लिखिएगा स तुद। रहेगा रेफनल नंबर मीन्स पर्वियसंख्य। पर्मिए है आपर्मिए । बता और विंदाई जब दियए फटा फट कि और ऊपर दी गई संख्या पर्मिए है मांने से और यह रेफनल है यह वह कैस कि मंडेसे लेकर कर तक मैं लगातार पढ़ाता हूं संडे को बकैती करता हूं आप लोगों के साथ बात्चीत होती है और सनिवार को टेस्ट वगएरा हो जाते हैं तो थोड़ा रेड़ी दा करिए सबस्ए पहला इसका जो आंसर दिया उसे पकड़ो भाई जल्दि पकड़ो भागने ना पाए तो मेरे में जो कमेंट दिखा फोन में कौन है भाई लुक जारू के आपां अप भानू परताप ने बताया सबसे पहले मौद अच्छे बानू परताब जी बेरे कोड़ बेरे कोड़ बदाई हो बदाई हो बदाई हो बदाई हो इसके साथ में जो चाची लगी है न यह जान नहीं छोड़ने वाली है यह भाया क्या है यह इसमें से अलग भी नहीं होंगी और पर्मिय संक्या के गुण भी नहीं इनके अंदर तो कुल मिलाके सब आपर्मिय हो जाएगा यह इसके अलवा अगर इनकी पडोशन को देख लो जो की इनके जैसे ही थोड़ा थोड़ा है लेकिन थोड़ा सीदी साथी यह क्या है इनमें अंतर है इसका अंसर अलग हो जाएगा देखो काये को यह अगर पर्मिय संख्या है तो आप पी लिखोगे अगर आप पर्मिय संख्या है तो ए लिखोगे जब आप दीजिए अगर यह पर्मिय संख्या है तो पी लिखेंगे अगर आप पर्मिय है तो ए लिखेंगे यह कोड है इसका कोई मैच मत करवा ना रेफनल ए रेफनल से देखिए मैंने आपको जुकाड बताया था ना वो जुकाड आप लोग भूल गए तो हम खा करें मैंने कहा ना यह वड़ी खतरनाक पड़ोसन है यह सुदरने वाली नहीं है इसलिए सब अपर्मिय है कहने का मतलब इसका वर्गमूल एक पूर्ड संक्या नहीं निकलने वाला अठाइस को अठाइस बटा एक लिख सकते हैं चाचा की जान बची तो लाखों पाए यह पर्मिय संक्या बन गए तो समझ में है ना लिख लीजिए फटा फटा इस तरह से इनको पहचानते रहिएगा पहचानते रहिएगा इनको इसे इसे बस यह बताएए कि पूर्ड संक संख्या पूर्ड संख्या मेंस होल नंबर कहां से सुरू होती है कि सबसे चोटी पूर्ड संख्या क्या है कि जब आप दीजिए सेशन को आप लोग लाइक नहीं कर रहें बाई देखिए बद्दुआ लगे कि कले आप लोगों कड़बर हो जाएगा याद रखना समझ रहो आएंगे अगर रहेंगे सकुसल तो सकल दिखाएंगे जरूर कुछ नहीं कुछ होगा जरूर आगे बढ़ें चलिए फटा-फटा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कुश्चन पर इनको मिटाओं आप यह बताइए काओ तुनिये तो मैं बता रहा हूं इधर साइड में लिखने दीजिए एक अला कुश्चन है पर्मिय संख्या तीन बटा साथ है वाह नौ बटा चौदा के बीच में कितनी पर्मिय संख्या होगी इन दोनों के बीच में कितनी पर्मिय संख्या होगी जबाब दीजिए फटा-फट चलिए जल्दी करिए फटा-फट एनिवन कोई ठीक है एसके सिंगम अखलेस और कोई एनिवन कोई भी बताओ भाई कोई भी कोई भी एनिवन एनिवन अनेक अनन्त अच्छा ठीक है ठीक है बहुत अच्छा अच्छा एक ठीक और बताओ इसमें मज़ा नहीं आ रहा होगा तीनवा साथ के बीच कितनी पर्मिय संख्या होगी तीनवा साथ के बीच में कितनी पर्मिय संख्या होगी जल्दी करिए बताइए बोलिये न का है को सर्मार हो देखिए सिंपल सा कांसेप्ट है इसमें जितने भी कुश्चन है उपर नीचे सबका अंसर होगा इन्फाइनाइट मतलब अनन्त तीन वा साथ के बीच में या नीचे वाले दोनों नंबर के बीच में अनन्त पर्मिय संख्या होगी इन्फाइनाइट होगी इनकी कोई लिमिट नहीं के सुनिए कुछ लोगों के मन में थोड़ा सा अलग चीज चल रहा है समझिए कुछ लोग सोच रहे होंगे कि इसके बीच में चार पांच और छे यही तो तीन संख्या है और आनन्त जिनकी कोई लिमिट नहीं थिक है इनकी कोई लिमिट नहीं समझ रहे हो ना चलो यूपी अस्ट लवर अपेक चाई देखिए जिनको नहीं समझ में आया कैसे उन्हें बताया जाएगा सब डिटीयल में लेकिन वो रेगुलर हमारे साथ कलास में जुडेंगे रेगुलर जूडएंगे तब यहां पर ऐसे नहीं वता दिया जाता है सब कुछ फिरी में नहीं मिल जाता है ऐसे आसानी से उसके लिए आँखों की नींदें खोनी पड़ती हैं पैसा नहीं जमा करना फिरी का मतलब लेकिन नींदें खोनी पड़ेंगी अगला बताईए कुईस्चन है बारह वटा पांच को परसेंटेज में बदलिये कितना आएगा बताईए ना चलो जैपाल जी नंबर नीचे चल रहा बाबू उन पे आप फोन कर लो दिन में दिन में फोन कर लो भया जिनको भी बैच लेना है कलाफ लेना है कुछ भी लेना है फोन कर लो कि देखिए मैं इसको भी बताए रहा हूं ध्यान दीजिए बताऊंगा सब बताऊंगा सब बताऊंगा अगला कि 1.2 इंटू 0.5 का मान बताईए क्या आएगा रिपीजन होए रहा है न यहां पर राहुल जी का अंसर आ गया सबसे पहले और किसी का आयो का कोनो 240 बता रहा है किसका कि 240 किदर से आ रहा है इसे में तो मेरे को समझ में नहीं आने का एक हो आईए देखिए 12 वटा पांच इसको बताई देता हूं परसेंटेच में बदलने के लिए हमेशा सो से गुडा करते हैं हमेशा हंड्रेड से लगे बहिया इकटेगा और बीस आएगा ए भाई शाब ए भाई साहब यह तो इतना बढ़िया नहीं है यह 12 दूना 24 240 परफेंट आएगा अरे बाबाई 240 परफेंट आएगा कौनो 60 परफेंट बता रहा था मुझे लगा उसी का सही है कि एक साथ परसेंट कहां से आ रहा है कौन से लोक से आये हैं यह ब्रह्मा जी बेज़े इनको डारेक्ट का इस कलास में गलत उत्तर करने के लिए इसका देखिए मल्टिपल करोगे इतना गदहां है ना यह का कहीं है इसमें कौनो बकलोल परफेंटेज लगा के कमेंट कर रहा है इसमें तो कहीं परफेंटेज लिखा ही नहीं है यह बारा पंचे 60 हो जाएगा यह सही है अच्छी बात है अगे लिखो 60 लेकिन यहां एक और यहां एक दो अंक पर दसमलो लगाया चाचा लोग तो का होगा दसमलो यहां लग जाएगा यहां पर दसमलो लग जाएगा एक दो लेकिन यह दसमलो थोड़ा दिख नहीं रहा ह तो यहां पर जीरो एक लगा लोगे तापको दिखेगा जीरो पॉइंट सिक्स जीरो समझ में आया ना कि ओके आगे बढ़ें यूपी असी लबर जी लोबर जी अगर इस नाटक में सामिल होना चाहते हो तो अच्छी बात है नहीं तो निकल लो पतली कली से यहां से पटा पट निकल लो अगर यह नाटक में मजा नहीं आ रहा तो चलिए क्योंकि यह नाटक ही अपनी पहचान है आईए यह हो गया अच्छा एक और जीरो पॉइंट फाइफ हमने इसको लिखा न अगर इसको कहें कि पर्फेंटेज में बताओ तो क्या आएगा इसको मान पर्सेंटेज में चेंज करिए कितना आएगा सटड़े को पढ़ाई नहीं होती सिर्फ कुश्चन हो रहा है आप लोग अपने आपको ट्राई कर रहे हैं और आंसर दे रहे हैं तो जो लोग पहले दिन आए उनको यहां पर कुछ मजा नहीं आएगा कि बिल्कुल मजा नहीं आएगा कि इतना आएगा कि जल्दी करिए फटा-फट यह सब पढ़ाया गया है कि लेप्टाप बहुत तेज हीट हो रहा है दगेगा ना तो अभी आप लोगों को दिखे गाई से ब्लाग दे इतना तेज इसका फैन चल रहा है ना जैसे लग रहा लग लेते हैं काम करते हैं आदा गंटा बंद करके रह देते हैं इस अफुरा पता नहीं कौन लेका चलता ना दे रहता है यह लेप्टाप जब से लाया हूं आ बहुत गरी आ रहा मुझे यह इसका पंखा अंदर वाला जैसे कूलर चलता है खड़ख़़ख़़़ख़़ रुक जाए एक मिनट अब बीच बीच में हीट हो जाता है तो मैं क्या करूं इसका चली आगला एक और भी सवाल बताते जाएगा बताते जाएगा अभी मैं जा नहीं रहा हूं कहीं अभी और भी बहुत सारे कुश्चन होंगे बस थोड़ा इसे में अर्जस्ट कर दूं न यह राथ दिन काम करता है दिन भर एडिटिंग होता है रात में भी कलास चल जाती हैं यह यह बहुत है चलिए इसको फिर से मल्टीपल करोगे बाभू पर फिंटेज में बदलने के लिए मैंने बताया किसी भी संख्या को अगर फिंटेज में बदलोगे तो हमेशा सो से देखो तो पचास परसेंट आएगा कि इतना आएगा पचास परसेंट आएगा ओके आगे बढ़ें चलिए अगला नेक्ट्ट कुश्चन यह सब कर लोगे ना यह बताइए उत्र क्या बोलते हैं उसे सक्सीजर नंबर आपने सुना है सक्सीजर नंबर जिसे उत्तरवर्ती संख्या बोलते हैं है ना भया तो बताओ संख्या 25 की सक्सीजर नंबर बताइए उत्तरवर्ती संख्या बताइए कितना आएगा उत्तरवर्ती कभी सुने हो अनुवर्ती भी बोलते हैं इसे क्या बोलते हैं अनुवर्ती बताइए क्या आएगा अभी इसमें बहुत कुछ पढ़ना है अब एक छा जी बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे अच्छे बच्छे बहुत अच्छे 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 बहुत यह प्राशी वाला भी नहीं होता है तर्म की बात ऐसे लोगों को नहीं आती हिए तिखत यह तुनिए अब क्या देने वापसकी क्यों मायनस 5 की कि उत्तरवर्ति संख्यया जो सही बता देगा मन लेंगे वही धिलाड़ी कि इनाम मिलेगा तुरंध खटाखट लई जाना पढ़ेगा जोला भर का अफ़रा के यहीं है आregierung कोई बताया है उत्तरवरती मैंने पूछा है उत्तरवरती मों पूछा है माइनस 5 का कोणों माइनस चाह, अप्सर लोग बताए रहा, मुझे पता है, तो ची रहा है कि माइनस मतलब उससे बड़ा होगा, इनका यही मतलब है, बैयाओ, चाचाओ, इससे बड़ी संख्या जो है न, वो माइनस चार है, क्यों क्यों कि इसके पास 5 रूपय का करजा है इसके फ्लनमक पास में 4 रूपय करजा है तो जिसके पास जितना कम करजा उतना ही बड़ा है माइनस में संख्या जितनी ही बड़ी हो उसका मान उतना ही छोटा होता है माइनस 1000 से जादा बड़ा जीरो है जानते होंग नहीं यह माइनस 1000 है यह सुनने है यह बड़ा है चोटा है इसको भी याद रखिए क्योंकि बहुत से लोग इसमें कन्फूज हो जाते ं है कर दो कन्फूज नहीं होने का बढ़ने करा जाए काफी कुछ आप लोगों ने रिपीट कर लिया लेकिन अभी तो में पॉइंट बागी है अभी तो पिक्चर बागी है कि आईए आईए आपका इंतजार था जलिए यक्स का इसक्वायर इंटू वन अपान यक्स इंटू एक्स ओके और इंटू में एक्ठी अउर है भाईया यक्स का इसक्वायर इसका मान क्या आएगा सिमला और मंसूरी जी भाई बताओ जल दिश्व चलो परग्या जी कह रहीं कि каких हों कहें कहें को ही हो इसका अंशर बताओ इसंका यह ञिए इदर झाला जगा है तो इदर कि आओ कि कितना यह वह अपक्छा गलत यह गलत है गलत है बल्कुकल गलत है जिनको वन लिखना है सिर्फ एक बार वन लिखो 18 बार नहीं उसका मान फिर अलग हो जाता है यक्स स्क्वाइर माइनस 11 एक्स प्लस 28 में यक्स का छोटा मान क्या होगा क्योंकि इसमें यक्स के दो मान होंगे ना एक छोटा होगा एक वड़का होगा बताइए जब आप दीजिए मोईज जी कर रहे हां सायरी नहीं सुनाई मोईज जी यहां पर गाने का कोई सौक नहीं होता है कि आप गाना सुने हो ना मुझे पीने का सौक नहीं पीता हूं गंबुलाने के लिए अब मैं गाने लगओंगा आजा लोग भाग जाएंगो मोईल लग क्या वी अधिक इसमें यक्स का छोटा मान मैंने पूछा है तो कोई चार बता रहा है कोई दो कोई एक सालिनी सर्माजी तेली कराम जॉइन करा था ना अपने नोटिपिकेशन भेजा गया था नोबजे वाली मना किया गया था सारी थोड़ी इसमें यक्स का छोटका हुआ वाला मान जीरो आएगा किऊँ जीरो आएगा क्या कि नाई चाराएगा तहीं बात है चाराएगा है कि इसके दो मान होंगे एक चाराएगा एक साल आएगा तो पहला छोटा मान चार थे तुपिक देखिए दो पदों वाले बंजकों का तीन पदों में गुड़ा करना सीखेंगे सबसे पहले नीचे जैसा की दिख रहा है तब समी करन तथा सर्वसमिका में भेद यानि अंतर भी सीखेंगे अब तक आगे क्या होगा वह भी लिखा होता आगे देखें तो अब तक क्या हुआ है अब तक आपने यह चीज पढ़ा है भीया पढ़ा हो और नहीं पढ़ा हो बताओ हिमानदारिश इसको पढ़ा आपने अब क्या पढ़ेंगे उसे भी देख लीजिए आप लोगों मैंसे कितने लोग कर लेंगे कमेंट करके मुझे बता ओद कहां कर लेंगे उसके बाद हम फट से ऐगे बढ़ता हैं बिल्कुल भी टैंसन लेना है पईसे का पूटी का एंस लेना है लोगे ना है कि तो ठीक है कि आई एक बार मैं इसको करवाई देता हूं इसमें एक पद को पकड़ के दोनों में गुड़ा करते हैं फिर दूसरे पद को यानि जो थ्री है उसको पकड़ेंगे पूरे में गुड़ा करेंगे फिर जो हल होता है उसको हल कर लेते हैं बस काम खतम इतना ही करते हैं आईए पहले एक्स का मल्टीबल करोगे बाबू तीन एक्स में तो आपको पता है कि एक्स का तीन एक्स में गुड़ा करना जानते हो X की पावर 1 और ये 1 जुड़ जाएगा और 3 वैसे रहेगा 3X का स्कॉयर हो जाएगा हम लिख सकते हैं 3X का स्कॉयर देखो ये X भी प्लस में था 3X भी प्लस में था इसलिए क्या आंसर जो आया है वो प्लस में आया फिर X का multiple प्लस 1 में करोगे यानि ये चीज करना है यक्स का गुड़ा 1 में तो ये 1 आयगा प्लस में क्योंकि ये भी प्लस में है ये भी प्लस में है यहां कोई भी माइनस नहीं है तो इतना हो गया clear? अब आगे क्या करोगे समझेए हमने यक्स को लेके इसमें दोनों में गुड़ा कर दिया बारी बारी अब बीच में अगला आएंगे next step प्लस 3 तो प्लस चिन लगाओगे और फिर 3 का गुड़ा करोगे तीन यक्स में ध्यान रहे ये यक्स भी सौरी तीन भी प्लस में है इसके पहले प्लस का चिन है तीन यक्स भी प्लस का इसके पहले प्लस का चिन है इसलिए प्लस प्लस का मल्टीपल प्लस होता है यहां पर प्लस लगा है अब यह अंतर समझा दूँगा बाद में पहले भी समझाया हूँ अगर यहां से कहीं भी माइनस होता आओं आ एक जगा तेहां सर माइनस में आता अब दिन का जब टीन 9 देद्ग बूडए यहां से कर लो वन में तो प्लस तीन कि या इसमें कुछ जुड़े घटेगा या आंसर हो गया कि बोलिये हाँ या नहीं कुछ जुड़े घटेगा कि नहीं जवाब दीजिए फटाफट लाइक और कमेंट नहीं सा लाइक और शेयर करें सब्सक्राइद जुड़ेगा ना मैंने उसदिन कहा था इसमान समान पदों वाले में मित्रता होती है आपकॉलेज में पढते हो इस स्कूल में पढते हो आप लोगों में फ्रेंडशि Bluetooth होती है जिनके कुछ हावाम इलते हैं आप हैं तो इसमें समानता होनी यह dal जिसमें समानता होगी वही आपस में शुक्रूदाली देखिये कैसे यह 3X का स्कॉयर है न इसकी समानता किसी के साथ नहीं यह मतलब समान नहीं तो यह किसी में कुछ नहीं जूड़े घटेगा ऐसे लिख देंगे प्लस का वन देखिये 1 की समानता 3 के समान है कहने का मतलब यह है कि 1 भी एक अचर रासी है और 3 भी एक अचर रासी है constant है ये दोनों सेम कटेगरी के हैं आपस में जूड़े घटेंगे जो भी हो सकता है उची चिन्द के साथ तो ये प्लस में है ये भी प्लस में है जूड़ जाएगा प्लस का 4 हो जाएगा पालों ये इसके जैसा और कोई है तो क्या करेगा वह एक इसवापरि क्या करें लुद क्या है ये थो नहीं ये दैउन्यां यह अंसर हो गया लेकिन यह थोड़ा कम अच्छा लग रहा है तो का करेंगे अच्छा बनाने के लिए इनको थोड़ा सब भी तरीके फिल लिखेंगे यानि घटते हुए करम में इसकी घात दो है सबसे पहले इनकी घात एक है सबसे उसके बाद में इनकी एक को घात है नहीं ह को 2 इनको लाश्ट में समझ रही हो जिनके दो बच्चे सबसे पहले एक बच्चे वाले उसके बाद जिसके कोई बच्चा नहीं है वो सबसे वीशे रहेगा हम लोग जैसे तीरियल हो तो आप किस नंबर पे हैं कि फ़हले नंबर पर दूसरे पर तिसरे पर बताईये अब टॉपिक पर चलते हैं इसको मैं इसलिए समझाया क्योंकि बहुत से लोग इसको देखे नहीं तो गंद स्याम जी ठीक है समझ में आ रहा है न दो पदिये बेंजकों का आप तीन पदिये में गुड़ा करेंगे आप लोग देख रहे हो समझ में आ रहा कुछ ना तो चलो पाई का स्क्वाईर प्लस तीन वाई प्लस पांच अब बक्ति आपकी नीरज सुमन क्या गलबढ़े बताओं क्या एक्स्प्लेन करिए कि कप्तिफरेंट नंबर पर कोई पहला पर नहीं होगा इसमें भी सेम ऐसे होता है बस इसमें एक पद और बढ़ जाता है बागी और क पागल वागल है का यह है बोल रहा हूं क्या गलत है बोलो न कहें को तकलिफ हो रही है बोलो वाई का मल्टिपल किसमें करोगे पहले वाई स्कॉयर में तो वाई का वाई स्कॉयर में करोगे कितना आएगा पहले बताओ क्या आएगा देखिए बहुत सिंपल है मैं एकदम स्टब बाई स्टब बताता हूँ भले टाइम लग जाए इसकी घात कितना है भाई एक है न इसकी घात दो है तो कितना हैगा भाई एक घात है दो घात है final में तीन घात हो जाएगी यॏ ये य स्काइर में मुर्टीपल करोगे वाई का क्यूब हो जाएगा कि ये काम खक्थम आभ क्या करोगे कि वाई का मुंडिपल मैंने य में कर लिया यह में तेल कि आपके श्याक्राइब कर लोगे ने कि यह पहला वाला क्या लिखा था वाई एक मिनट इसमें कुछ छूटा था कि आप लोग यह कहना चाहते हो कि दिलाल मैंने ध्यान नहीं दिया लिखा क्या था वैसे छूटा तो नहीं था सायद कि एक मिनट मैं देखता हूं थोड़ा सा कि एक मिनट एक मिनट एक मिनट तीन एक का स्कॉर हो जाएगा फिर एक में करोंगे कहां है कहीं तो स्कॉर बनी नहीं रहा दो यक तीन एक स्कॉर बनेगा एक तीन का करोगे तो एक यक नो एक स्कॉर बनेगा यह तो है यार एक मिनट रुको इनकी बहुत ज़्यादा मुसीबत है इसको साइड में रख दो मैं पिछले वाले में फिर से क्लियर कर देता हूं वो सकता है कहीं मिस्टेक हो बाइचांस दीजिए मैं उसको क्लियर कर देता हूं रुकिए यक प्लस तीन और तीन एक स्प्लस फ्लस फन था था ना ठीक है ब्यान दीजिए मिस्टेर जिनको तकलिफ हो रही है समझिए समझिए न बता रहा हूं आए फिर से डिटियल में देखा देता हूं चलो आओ इसमें काफी कुछ तकलीफ में है Mr. Neeraj तुमन आओ सुनो X का गुडा 3 X में करोगे ध्यान से समझना तो X का 3 X में करोगे बाबू तो ये 3 X का स्कॉयर हो जाएगा ठीक है फिर X का मल्टीपल आप इसमें 1 में करोगे हाँ कुछ गडबड मुझे लग रहा है तो यक्स का वन में करोगे तो यह यक्स हो जाएगा हाँ यह यक्स का गुड़ा वन में करोगे तो एक्स हो जाएगा ठीक है अब तुनिये यक्स का हमने दोनों में कर लिया 3x का square हो गया यह x हो गया अब फिर 3 का 3x में करोगे 9x और फिर 3 का 1 में करोगे तो 3 हाँ ओके यह 3x का square प्लस 9x यह 10x होगा प्लस 3 होगा यह सही है उसमें यहाँ पर साइद 1 लिखा गया था ना अब बोलिए आप संतुष्ट है ना कभी कभी हो जाता है बाइचांस इसमें देखिए क्या हुआ था सौरी उसके लिए जो यक्स का multiple हम लोगों ने 1 में किया था इसका answer हमने 1 लिख दिया था है ना नीरत सुमन जी बहुत अच्छे हम सब की बात को समझते हैं देखने की कोशिस करते हैं जो भी कोई कुछ कहता है किसी को अंदेखा नहीं करते हैं फिलाहाल तरीका मैंने सब सही बताया था मानुवित रुटी अगर कहीं चोटी बड़ी होती है जोडने घटाने गुड़ा भाग करने में तो ऐसा हो सकता है ठीक है तो ध्यान दीजिए आप लोग अगर चौकने रहेंगे तो बढ़िया है वसे हमारी कोशिस होती है सब सही बताया जाता है लेकिन अब छोटी मोटी कि गलती हो जाती कहीं कहीं ठीक है सभी समझ पाइना चलिए इसको लिख लिजिए मिटाता हूं यक्स का मल्टीपल वन में करते समय यहां पर वन लिख दिया गया था यह गड़बड था बस बाकि सही है अग यह अब इसको क्लियर करते हैं जो चल रहा है अभी हर कोई सीख इसमें यहां है आप भी सीख रहें वहसे हैं सांसक दो चान्यलिक ओचुए चिक है यह संब तो यह इसमें चलते हैं वाई को मल्टीपल वाई में हुआ थी य का क्यूब हो गया घ्रमक्रोंती पेहले लिकн ओ smartestल्य तो ऐसे घड़बड हो जाता हर 찍न शीमist है आए अच्णि कोई सही ओगी इसमें है नहीं तो 3 का एककम 3 और Y का स्क्वायर ठीक है कितना हो जायेगा प्लस 3 Y का स्क्वायर अब हमने वाई का गुड़ा बाभू कर लिया इन दोनों में ठीक है अभी एक बचाया भाया एक बचाया ना वाई का मुल्टिपल अभी 5 में करोगे यह y का 5 में तो यह 5 y हो जाएगा ठीक है तो यह प्लस कितना हो जाएगा 5 y अब हमने y का multiple इन तीनों में कर दिया बारी बारी बाबलू समझ में हारा कुछ अब one को multiple करोगे इन तीनों में बारी बारी से ठीक है वन का multiple किसी भी चर अचर में करते हैं हमेशा वही माना आता है उसमें कोई बदलाव नहीं होता है हाँ चिंदे में फरक पड़ता है अगर कहीं माइनस प्लस है तो लेकिन पद नहीं बदलता है आए देखिए वन का multiple y square में करोगे तो y square होगा वन का multiple 3y में करोगे तो 3y होगा वन का multiple 5 में करोगे तो 5 होगा इसमें क्या हल होगा बताओ कुछ हो सकता है क्या कुछ हो सकता है क्या इसमें solution बताइए अगर ऐसा कुछ लग रहा है आपको तो हो सकता है तो बोलिए बताइए जबाब दीजिए सालिनी सर्मा अपको समझ में आ रहा ना देखिए सालिनी जी का अंसर आ चुका है वाई क्यूब फोर वाई स्कॉाइर और आट वाई और पांच देखिए मैंने कहा था कि जो लाइक टम्स है सजातिये पद हैं आपस में जूड़ घट जाएंगे जो सजातिये नहीं है वह ऐसे लटके रहेंगे आ व्याट यह become a कि क्यूब इसमें कोई नहीं है यह क상이ला तो यह विचला का यह यही ऑई का इसकॉाइर एक मद है दो मद हैं दोनों प्लस-फ्लस तड़ जाएगा भाई यह ओर वाई का इसवाईर इतना तो मैं आपको जीरो लेल में बताया पांच का कोई नहीं है अकेला है थी ऐसा ही रहेगा आप मुझे यह बताइए कितने घात का समीकरन है जिवांगी प्रियंका कुमारी प्रियंका जी बहुत अच्छे बहुत बहुत थैंक्यू कि आपने सबसे पहले बताया था इसके लिए आपको एक इनाम मिल जा रहा है आप आपका कमेंट जो है ना बुलू कलर में आएगा ठीक है अब माडरेटर बन गई है चलिए लिख लीजिए चाप लीजिए मिटाएं आगे बढ़ें अब एक बात बताइए किसको किसको समझ में आ गया है हाँ या नहीं आया समझ में मिस्टर पारस बोलिए नीरस सुमन दुए घात नहीं है चाचा तीन घात का है तीन घात का है चलो एक्स प्लस थ्री पोर एक्स स्क्वाइर प्लस फाइफ या एक्स माइनस का बन देखो यहाँ पर कुछ लोचा होगा कुछ लोचा होगा समझो का होगा अब कैसे होगा देखो जिन्द माइनस हो गया है अब कुछ गरबढ होगा इसमें जो समीकरण बना था वो तीन घात का था दिल्पी जी बहुत अच्छे बेरी गुट ठीक है तीन घात था इसको कौन कौन कर लेगा कर लोगे सभी न पहले यक्स का मल्टिपल फोर यक्स का स्क्वाइर में करेंगे समझ लीजिए यक्स का फोर एक्स का स्क्वाइर में तो भाईया गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है अगर उनके बेस समान होते है इसकी घात एक है इसकी घात दूई है जूड़ जाएगा क्योंकि ये समान जाती के हैं सजाती ये हैं तो फोर एक्स का क्यूब हो जाएगा फोर एक्स का क्यूब क्योंकि ये भी प्लस में था ये भी प्लस में था इसलिए ये प्लस में अंसर आएगा जो भी आएगा हुआ है कि आप यक्法 को मूल्टिपल फाइप एक रोगे को है कि को मैं फिक है तो यह हहत एक है ना ने हंट है ते यह हो जाए आपका 5-6 का स्कॉायर है गाथ 1 अफ जोह जब जाएगा समझते जाना में पॉइंट आ राब अभी तक तो मल्टीपल में बताइए कि आएगा एक बार बो लिए गोलू-गुडजर कुछ पा गया हो का थाटा ऑन जो परुह पा योगा कहीं नहीं हुआ घंट के चाणदे हो रहे हो काय को इतने चौड़े हो रहे हो यह प्लस में है यह माइनस में है मैंने उस दिन बहुत अच्छे फिर डीटियल में बताया था अगर ऐसी कंडिशन होती है तो माइनस में आता है तो माइनस में यक्स आएगा यहां पर लिखोगे वह माइनस का यक्स लिखोगे अब यक्स का काम हो गया खतम इसको अब चुट्टी भी बैच दो अगले को ले आओ इनको हटा दीजिए काम खतम अभी यह अंसर नहीं आया अभी तो ट्रेलर हुआ मूवी अभी बांकी है अब 3 को पकड़ोगे एक एक में गुड़ा करोगे तो 3 का गुड़ा जब 4 x का स्कॉयर में करोगे भी या तो 3 का 4 में होगा ति यह 12 हो जाएगा यक्स का स्कॉयर साथ में वैसे उतर जाएगा यह हो जाएगा प्लस 12 x का स्कॉयर ठीक है अब तीन का गुड़ा करोगे पांच एक्स में देखो बारी बारी सब में करते हैं एक बार तीन का गुड़ा चार एक्स स्क्वायर में फिर तीन का गुड़ा पांच एक्स में फिर तीन का गुड़ा माइनस वन में क्लियर तो मैंने तीन का इसमें कर दिया 5x में कर लो तो 3,15 रायक फिर तीन का गुड़ा माइनस 1 में करोगे प्लस माइनस माइनस हो जायागा माइनस का 3 बस काम खतम प्रियंका कुमारी बहुत अच्छे प्रियंका कुमारी जी very good very good कि आई ये समझ ये सीखिए और एक्स का क्यूब का कोई पद है इसमें बोलो हां या नहीं अरे चैस्मा निकाल के देखो नो दिख रहा हो तो है कहीं कहा यहां इतनी ज्यादा लाइट है सामने ना अगर चैस्मा नहीं लगाएंगे अगले दिन आई से टोए टोए लिखना पड़ेगा कहा गया लाइट बहुत ज्यादा जलानी पड़ती यहां पर क्योंकि आप लोकों के सामने जो गोरा गोरा दिखना अच्छा सा दिखना यह नहीं इसको बॉर्ड को को कि इसका कोई सही होगी नहीं है तो यह ऐसे लिख जाएगा इस पर कोई फरक नहीं पड़ेगा 5 x का square का देखो इसमें भी x का square है तो भाईया यह प्लस प्लस है जूड़ जाएंगे 17 x का square यह x वाला दो पद है यह प्लस है यह माइनस है हमेशा घट जाते हैं जब एक प्लस माइनस होते हैं यह प्लस का 14 x होगा क्योंकि 15 x से 1 x घट जाएगा ए भाईया सही जा रहा ना यक्स का एक में हुआ था ठीक है यह तीन चच्चां के लिए हैं लिख देंगे बस होईगा प्रुची साख्या आया समझ में सबको समझ में आया तेसन को लाइक करते चलिए आपकी जिम्मेदारी ही नहीं बलकि आपका कर्तब भी है यह थोड़ा बड़ा है थोड़ा दिमाग का इक्स्ट्राइवज होगा इसमें अगर आप लोग लगाओगे अच्छी बात है लगाईए कर लोगे ना सभी हां चलिए लिख लीजिए छाप लीजिए फटाफट अब अब आप लोग इस तरह के कर लेंगे क्विश्चन कर लेंगे लिखिए एक बात और सर्व टेली गराम चैनल का लिंक दीजिए इन लोग को आप क्या जानते हैं कॉपी करना आप लिए और चैनल पर जाके लिंक कॉपी करिए और पेस्ट करिए कमेंट में जो भी रेगुलर क्लाफ चाहते हैं वो टेली गराम पर जरूर जोइन कर लेंगे नहीं तो उन्हें सारी क्लाफ नहीं मिल पा रही होगी अब कुछ कुश्चन लिखिए इनको इमांदारी से लिखिए एक ज़से लिखो पहले हाँ जो नीचे है लिखिए फटा फट लिख रहे हैं सभी ना जो नहीं लिख रहा है वो कल्फे ना आना नहीं जानलो चुपे से भाग जाना है आप क्योंकि अगर आप कलास में आते हो तो यहां से कुछ ले के जाओ ना टाइम बेस्ट कर रहे हो कुछ तु ले के जाओ दिखाओ घर पे आज पाए हैं कि ममी का पाया रहे ला दिखाता हो दिखा देना कि कॉपी हुआ है है इतने ला बताए रूखो एक मिनट अ इनको गुड़ा करना है लिखिए फटा फट जल्दी से यह इसके क्लिक करते हैं इसके खुपडीव क्लिक करते हैं कि यहां दिंग पर किरिये कॉपी है है अब हो गया है अब यहां पेस्ट करेंगे है कि दे रहा हूं कि मैं आपको कमेंट में लिंक दे रहा हूं आप सभी कि प्र पर प्र जरूर ज्वाइन कर लो भाहिया जल्दी लिखो इमांदारी से हर कोई लिखेगा कि हर कोई लिखेगा इमांदारी से अगर आप टेली गराम पर जो आइन कर लेंगे जो लिंक दिया जा रहा है अभी तो जितनी भी कलास अब तक चली है और जो आगे चलेगी वह सब मिलेगी सब मिलेगी और एक चीज और बता दें सबसे प्लस पॉइंट सुन लीजिए इंपॉर्टन है जैसे आज बीस कलास चल चुकी न तो टेली गराम चैनल पे हम बीस कलास एक ही मैसेज में भीज़वा देते हैं जैसे पार्ट वन की लिंक पार्ट टू पार्ट तीन पार्ट च और ज्वाइन कर लीजिए जरूर कर लीजिए ठीक है ओके मिटाएं इसको चापिए फटा फट जितना ज्यादा आप भ्यास करेंगे इसमें याद रहे और हां एक चीज और जो टेली गराम ज्वाइन किये रहेगा वो टेली गराम पे अपना यह होम और चेक करवा सकता है म पे ही आपसेज करोगे वहीं पर चेकं वाटस आप बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि भीचा टाफ काम करता है था दो चट्वा टियूर वाइनस का सेबन वाइमाइनस का पांच माल्तिपल करोगे माइनस को यस्वाइर-3 मय और फलिसके वन कि अच्छा इसको भी कर लोगे नौ बटा पांच वाई माइनस का पांच मैंने इस तरह का बताया नहीं लेकिन आप कर लोगे कि मुझे पूरा उमीद है कि आप कर लोगे कि यह साथ नंबर कौन कौन कर पाएगा कि आप नंबर कौन कौन कर लेगा बोलो कौन भाई साहब कर लोगे सभी ना देखिए देर से आये लेकिन दुरूस्त आये कि यह कावस सुने हो ना कि कोर्स आपका थोड़ा ताइम भले लग जाए लेकिन बेहतरीन खतब होना चाहिए एक बार सिकन्ट समेश्टर पढ़ लोगे थर्ड समेश्टर की आदिस ज्यादा चीज़ें सिख जाओगे कि रोना नहीं पढ़ेगा आगे कर लेंगे ना यह भी वाला कि सिंपल है इसमें नव बटा पांच को पांच से गुड़ा करोगे पांच से पांच कट जाएगा फिर नौ आएगा लिखिए जल्दी लिखिए तो आज की कलाश थोड़ा छोटी ही बंद होगी क्योंकि आज जो टॉपिक था थोड़ा दरबर था कहते हैं बड़ा मजबूर टाइप इसमें आउट ज्यादा नहीं पड़ाने हजम नहीं होगा कि इसे काई ना कोई मजबूर चीज खाना चाहिए तो कम खाना चाहिए आइसा नहीं कि वह एक हमारे गुरु जी बड़ी कहावत कहा करते थे आन कदाना चपक के खाना मर जाना परवाह नहीं अब कितना सही कितना गलत इन सब्दों में क्या है लेकिन इंटर में गुरु ज कि मारे बताते थे तो मुझे याद है तो कि इतना भी नहीं कि हां गड़बर हो जाए तो यह मुफ्त में बहुत ज़्यादा मत पढ़िए नहीं नुकसान कर देगा क्योंकि बड़े-बड़े हैं आप लोग कि बहुत जादा नहीं करोगे साता दश्ट ही बहुत है चलो ठीक है थोड़ा इस का इस टाइप के थोड़ा बता देता हूं कुछ लोग कंफ्यूजन में हैं रूको बता देता हूं बता दे रहा हूं वह भी मुझे यादी आ गया है घ्रीक है चिन वाला बार देखेंई दधर नजर गड़ाही इदर फटा पट चलो चलो कि इधक बेसे बोलो जल्दी से औरन्त यस बोलो तब ही बताएंगे नहीं लो जल्दी से यह सिस्वासि यास यह जास आना चैहिए को अब राइली में नारा तो नहीं लग भा रहें हमापसे धान का धान में गुडा चिन्वाला देखो ओचाचा लोग अंटी लोग भी देख लें ऐसा नहीं देखें ओभी देखें जुनो करूंब को तो ध् lazio 466 5 में प्लस्का पांच में बुरा नहीं मानिये ऑपरस मज़ा लीजिए ये कि अगर डोनों चिन रही कि यह एक समान हैं दोणों चिन एक समान है तो आन्सर हमे helping माइनस का माइनस में गुड़ा जैसे माइनस का पांच और यह माइनस का पांच अंसर आएगा प्लस में पचीज़ इतना याद करना आपको कि दोनों चिन समान है तो आंसर हमें सब प्लस में आएगा बस अगर एक को चिन उल्टा कप अल्टा हुआ डिश्टर्ब हुआ फिर माइनस में आएगा जैसे देखो यह भी हो गए सी नंबर यह थी नंबर करने जा रहा हूं माइनस का प्लस में गुड़ा माइनस हो जायागा आगे देखो इड़ी नंबर प्लस का माइनस में गुड़ा प्लस का माइनस में गुड़ा फिर माइनस हो जायागा बस यही चार कंडिसन आती है इसमें मल्टीपल में समझ में आया ना ठीक है अगर आया तो फिर कलास को लाइक काय नहीं कर रहे हैं आप लोग सेशन को लाइक जरूर किया करिए रोज और एक चीज़ और करिए आपसे निवेदन है अगर आपका मोबाइल का टाटा बचता है या आपके घर में ब्रॉडबेंड लगा है तो रात कोई एक वीडियो चला जरूर दें पूरे राज चलता रहेगा सुबह हो जाएगी लोग क्वाल्टी करके चला दें आपका डाटा भी जादा नहीं जाएगा इससे वाज टाइम इंक्रीज होगा और जादा फे जादा लोगों तक पहुंचेगा आप लोग भी देखेंगे तो इसे जरूर करें ठीक है निवेदन है चिसन रोज एक लाटवाला आप जरूर चलाएं एक कलास बस वीडियो डाऊनलोड करी न करें अगर आप बाद में देख रहें लाइब के बाद में तो डांलोड बिल्कुल भी नहीं तो आपको अगली कलास दें यूटुब पर ब आईए तीन बटा साथ वाई प्लस वन अभी ये डाया था क्या अब तीन बटा साथ में करोगे इनको पहले बाहरे लेआओ तीन बटा साथ वाई का गुड़ा किसमें याद रहे ये बड़ा अच्छा टॉपिक है इसमें हाई स्कूल में लोग अंटक जाते हैं काफी मजबूर टॉपिक है कि दिवांगी बाच पर ही नंबर नीचे चल रहा इंक्वारी के लिए नंबर पर संपर्ख करिए कि देखो भया सिंपल है इसमें से हटा दीजिए पहले अभी बड़ी लड़ाई है छोटों कुन हटा यह साइड में अब क्या बनाएं है यह आन्समें है यह रमें यह कर जाएगा तीन बचर हखेर है इतना ाथ है तोलब खेया सदमे क्या था क्वाल से इल्ग बढ़ा कियोग हो जाएगाpine फाइनल में तीन वाई का क्यूब आएगा जिम्ला भारती पढ़ाई कर लिजिए मैं कमेंट किसी का नहीं देख रहा हूं किसी का नहीं देख रहा हूं मैं चलो कहो तो मैं आप लोगों का नाम जपूं पढ़ाना बंद कर दूं इफ लिए आपसे निवेदन है आप पढ़ाई पर ध्यान दीजिए नंबर पर संपर्क कर ये इंक्वारी करना है ये समझ में आया अगर देखा होगा दिल लगा कि इमानदारी से तो आया होगा अगर ध्यान बाबु जी के पास है बाबु थाना थाया होगा नहीं थाया होगा तो फिर नहीं आएगा अगर ध्यान इधर है कि क्या हो रहा है तो आया होगा आईए अब तीन बटा साथ वाई का गुड़ा चवदा वाई में करोगे तो भाया केवल बैरियेबल का मल्टिपल अलग कर ल इसके साथ भी वाई है इसको अलग कर लेंगे दोनों को अलग अलग कर लो तो यह साथ से कड़ जाएगा साथ दूना चवदा तेन दूना छे और चिन सब प्लस प्लस थे तो यहां पे प्लस में आएगा छे और यह वाई का स्कॉयर देखिया है कुछ नहीं थोड़ी सी बुद्धी मांगता इसमें बस दिमाग अब क्या करना है तीन बटा साथ वाई का गुड़ा है का इसमें करना है तो भाईया पहले मैंने कहा गिंती का गुड़ा अलग कर लो इसके साथ कोई बैरियेबल है नहीं तो वाई अकेले आ जा चैहि ऑफी कि अ Ao कि हमाई एब और अब हमने इसका गुड़ा सामें कर लिए खतरनाक वालशा वह क्या है वेन हे वेन का मुल्टीपल कर लोगे अगैशाब साभी कर लोगे बहल आएक हॉं का शेबनसे कर लोगे फॉरफ Nich स्कॉाआत राइक नहीं कर ए़ँखई कर रहा है कि यह जो जुड़ने घटने लायक है जोड़ घटा दीजिए हो गया फाइनल कि यह तीन घात वाला है तीन घात वाला कोई और है नहीं तो यह इतना ही रहेगा 6YSQAR में 7YSQAR जुड़ेगा क्योंकि इनकी जाती समान है मैंने कहा था समान जाती में आज कल के देश समाज में साधी बया हो जाता है प्यार मुअबबत भी सफल हो जाती है अलग जाती में होती है तो बड़ा बवाल होता है फिर सुप्रीम कोटे सहायता देता है है ना यह बताया था अगर यहाद है तो इसमें कोई बवाल ने इनकी जाती समान है घात समान है तो सब काम आगे हो जाएगा ओके यह साथ और यह छे तेरा वाई का स्कॉयर जुड़ जाएगा ना हम और तुम मिलके क्या कहते हैं वह दर्द दिलों के कम हो जाते मैं और तुम अगर हम हो जाते मतलब एक नया बन गया अब यह वाई और यह वाई वाला यह दोनों आपस में प्लस-प्लस चिंद में हैं सजातिये हैं जोने लाइक टर्म से बोलते हैं इंगलिस में यह भी जूड़ जाएंगे चाउदा छेबीस तीन तेईस तेईस वाई अगर कुछ बच रहा है तो यह कैस बच रहा है बस हो गया अब यह बताओ यह कितना घात का समीकरण है कितने घात का समीकरण बना एच अच्छा आये हैं वो नमस्ते करो सब लोग तुट्टी होने वाली यह तो आये हैं कह रहे हैं एक बार फिर से समझा देना भी कि अब इसके बाद कुछ नहीं होगा चाहें एक बार देखो चाहें थाइस बार देखो वीडियो को बैक करके पीछे करके देखिए अब हमें में जीने दीजिए थोड़ा आज का क्लास का टाइम ओबर होता है मैं बंद करने वाला था आधा गंटे में ही लेकिन बात फंस गई तो कलास आगे चल गई ठीक है इस तरह के सारे कोश्चन कर लीजिएगा अब आप यह मत कहिएगा कि जो आपने दिया था हो नही अब हाई स्कूल वाले इसको पढ़ते हैं यह आसान नहीं है आसान नहीं है लेकिन मुश्किल भी नहीं है कि भीच्छा सर्मा जी पूछ रही कि तीन घात का होगा कैसे होगा अब बेज़ती ना करो चाचा की इतनी भाग जाएं सौरी भाई कौन भी है जो भी है देखिए बुरा नहीं मानिएगा मैंने मजाक के उद्देश से कहा था क्योंकि आप देर में आये हैं तो आप वीडियो दुबारा देखिएगा सुनिए देखिए कोई भी समीकरने चाह परदान जी होते हैं कागजों में लेकिन अगर कोई डबंग टाइप का गाउं में है अच्छा पैसा रुपया वाला तो परदान जी रोज सुबर नमस्ते करने जाते हैं उसको होता है तो नाम किसका होता है जो सबसे बड़ा होता है अच्छी कि आए चाहिए आया अजा ना हमारे गाउं में एकजामपल है पिछली पंच और सीए में तो जो सबसे बड़ी घात वाला है वह समीकरन मना जाता है बस इसमें सबसे बड़ी घात कौन है तीन है इसलिए इसे कहेंगे तीन घात समीकरन है क्या क्या अथिस्वेश प्रग्यां बोल रहीं दोस्ती हो जाएगी मैथ से दोस्ती नहीं प्यार हो जाएगा जिसे एक और भासा में मोहब्बत भी बोलते हैं अच्छा आप लोग जानते हो प्यार और मोहब्बत में क्या अंतर होता है कौन-कौन जानता है कि बता कि जाना आप लोग बड़े एक्सपर्ट हैं हमें भी थोड़ा सिखा के जाईएगा कोई अंतर होता है गोगने कहीं सुना था फेस्बूक पे या कहीं मैंने बढ़ा हुए पढ़ा अगर क्लास में किसी को कुछ कहना है इस कलास के बारे में तो आप कह सकते हैं जैसे आखश प्लस 3 है इसका गूड़ा करना है 9x का isquire 7x और प्लस का 5 ऐसे कल मने करवाया था बहुत सारे कोशन कर रहा था खोड़ा साहेंग कर रहा है मुझे लग रुकना जाना नहीं और यह जाना नहीं बागना नहीं रुक के रहना बहुत गरम हो रहा है इसी कूलर बता नहीं कहां चला गया आई आ रहा ना भाई इंजू कुमारी मस्त चल रहा है न इनको पटेल जी को आप साइड में करिए आए बढ़ते हैं मतलब की चीज कोई दिक्कत नहीं ठीक है यह आप लोग कर लोगे तो आज साथ ही हम लोग एक काम करने वाले हैं कुछ नया कुछ नया क्या करेंगे मैंने आपको समीकरण और सर्बसमीका में अंतर बताया था बोली यह बताया था ना बताया था आप जरा ध्यान से एक चीज समझे और फिर मुझे बताईए समझते जाईए एक साड़ी बनाईए लिखिए बाया पक्छ दाया पच्छ और यक्स कमान उमीद है कि यहां पर आप बता देना कि यहां सम्मस्त है कोई टेंफन की बात नहीं है कि सारड़ी बनाना है आप से लोगों को टेबल को टेबल बनाना है पट्री लियो इसकेल कि पट्री नहीं लियो तो ऐसे खीचो बंदर की पूँच बनाओ चाहे कुट्टा की चलो खीचो खीचो चलो देखो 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 ऐसे कीचो इधर लिखो यक्स का मान इधर लिखो LHS ओके 2X लहस में क्या है बहिए 2X है ओके इधर लिखो RHS एक्स प्लस 3 मैंने इसके पहले समी करना और सरबसमी का बताया था जिसमें कुछ चीजें थोड़ा सा अपरयाप्त थी मतलब मैं बताया तो जो था ठीक था लेकिन थोड़ा अपरयाप्त था उसमें चीजें यहां पर पूर्ती करने वाला हूं अब थीख है इसमें यक्स के बिभिन्न मान रखेंगे और आपको इस्तितियां ग्याद करनी थीख है यह क्या है भाईया समी करन है यह हम लोग समिकरण होने की जांच कर रहे हैं यक्स का मान एक रखिए इसमें क्या आएगा मान बताईए जबाब दीजिए क्या आएगा आईए मैं बताता हूँ चुप़े फे देखिएगा मगर प्यार फे देखिए आईए यह दो यक्स है ना इधर हल कर लेते हैं साइड में यक्स की जगह पर एक रखेंगे भाईया तो ये दो एक कम दो कि ट्यांब cabin यहांपर दो आएगा इसमें आजाओ एक प्लस27 मैं इसमें यक्स की जगह पर एक रख के देखो विक्स कि इतना आएगा चाह दाना नहीं रज तिवारी आ रहा समझ में लिखो फिर हो राया यानि मैंने एक मान रखा वन तो यह आपका कितना आगया टू और यह आपका कितना आगया हो चलिए अगला परियोग करिए अब यक्स की जगा पर दो रखिए इसमें दो रखोगे भाया तो क्या आएगा सिंपल है दो रखो के यक्स की जगा पर बताई देता हूँ तो दो गुड़ा ये दो चार आएगा न यनि ये फोर आएगा अब यक्स प्लस तीन इसमें यक्स की जगा पर दो रखिए तो दो धन तीन बराबर पांच कितना आएगा फाइब इसमें यहां पर क्या आएगा भाई या बाबू फाइब पातपकी कोई दिक्कत नहीं नो चलो ठीक है अब तीन रखो ये देखो क्या कहीं ये दोनों बराबर आ रहें आपस में रखते चलो खटा कट चलो तीन रखो यक्स की जगा पर तीन रखेंगे जैसे अभी भी में बताया था वैसे ही दो त्याई छे यानि ये मान छे बवीता देवी शिवांगी बाजपेई सुनीता ठीक है कोशिस अच्छी है यक्स की जगा पर तीन रखेंगे क्यों भाया तो तीन प्लस तीन ये अच्छे हो जाएगा तो बराबर होईगा हो तो अच्छा लोग बराबर आया ना अभी और आगे देखते चलिए यक्स की ज जगा पर चार रखोगे चार तीन साथ यक्स की जगा पर पांच रखिए तो पांच दूना दस इसमें पांच तीन आठ यक्स की जगा पर छे रखिए तो छे दूना बारा और छे और तीन नौ यक्स की जगा पर साथ रखिए साथ दूना चौदा और साथ तीन दस ऐसे करत देचली यह क्या है है कमीक करन यहां पर मैंने आपको साथ ग्मान रखुआया तो पहति रखेखा नौध पहले में यक्त बराबर एक के लिए भांस पछ और दायांस ग्यास कमान कितना है कि देखिए और बताए है कितना है चलो बोलो यक्स बराबर एक के लिए bets दाया-भाया-पक्ष कितने-कितने है जल्दी से reply आ जाना चाहिए कि रावर धर दुकिलिए नहें है है जिनके लिए कितना है अगर आप 3 के लिए देखिये तो 2 नों बराबर है ना 3 के लिए 2 एक्कोल है यक्स और वाई दोनों क्या एक्कोल है जसमा निकाल के देखो ना भईया वेगतरीन दिखरा एक दम मस्त दिखरा नंबर वन दिखरा है ठीक है यहाँ पर पढ़ना क्या है समझना क्या वो देखिए जो मैं बताना चाहता हूँ ऐसे समानता सूचक बीजिये बेंजक चाहे तो लिख लीजिये नीचे लिखिये मैं जो बोल रहा हूँ मैं कमेंट में लिख दे रहा हूँ कमेंट में लिख दे रहा हूँ देख लिजी मैं क्या बोलना चाहता हूँ, कमेंट देखे में लिख रहा हूँ ऐसे समानता सूचक बीजी ये बेंजक जो चर एक्स के कुछ निश्चित मान या मानो के लिए संतुष्ट होते हैं, समी करण कहलाते हैं और चर का वो निश्चित मान समी करण का हल होता है ऐ भाई, हिंदी में लिखना था है यार ऐसे समानता सूचक बीजी ये बेंजक जो चर एक्स के कुछ निश्चित मान या मानो ठीक है? मैं इसको लिख के कमेंट कर रहा हूँ के लिए संतुष्ट होते हैं, समी करण कहलाते हैं और चर का वो निश्चित मान समी करण का हल होता है नोट कर लिजीए, मैंने कमेंट में दे दिया उसे चाहिए रोंक लिजीए, स्क्रीन साट ले लिजीए इस्क्रीन साथ ले लिजिए जो कमेंट में ने दिया है तभी लिख लिए तो एक बार बोलिए हाँ यस लिख लिए अगे बढ़ें बोलिए कुछ तो बोलो ना भाईया लोगा तभी लिख लिए ना चलो तो हम बात क्या कर रहे थे समीकरण की ऐसे बीजिये बंजक इसके पहले जो मैं बताया था उसमें थोड़ा चूक यह हुआ था मैंने यह कहा था कि समीकरण यक्स के सिर्फ एक निश्चित मान के लिए संतुष्ट होगा लेकिन ऐसा नहीं है कोई भी समीकरण एक से अधिक मान के लिए संतुष्ट हो सकता है लेकिन कुछ निश्चित अनंत नहीं इंफाइनाइट नहीं कुछ निश्चित मानों के लिए ही सटिसफाइड होगा जबकि सर्वसमिका परतेक मान के लिए संतुष्ठ होती है यहीं अंतर होता है अंजली मौर्या नीरच आचल पटेल सिवांगी ठीक है इसको में मिटा रहा हूं यह था समीकरण अब सर्वसमिका देखेंगे आप इसको तो फालतो मिटा दिया हम आज आपको यहां पर सिखा रहे है कि equation and identity में क्या difference होता है equation and identity में क्या difference होते हैं समीकरण और सर्वसमिका में भेद भेद मतलब अंतर हिंदियों बड़ी कठीन है चलिए फिर से बनाएए एक्स इंटू एक्स प्लस वन हाँ आप आईलें खीज दो आईलें खीज दो लीप दो एक्स इंटू एक्स प्लस वन और यह आपका हो जाएगा फिर एक्स का square प्लस एक्स ओके आईए एक्स के इसमें हम बिभिन्यमानों को रखेंगे और देखेंगे LHS की कंडिशन क्या दिखती है इनकी स्टेटस देखेंगे ओके आईए आपका इंतजार था एक्स कमान वन रखिए कि देखो यहां पर हम किसी को पाइचान नहीं रहें नहीं तो कोई बवाल हो जाए आपको पता है अभी जल्दी में एक बवाल हुआ था पता है एक गल्स फोन की थी वो बस्ती की थी छोटी सी कहानी बता रहा हूं किसी का नाम नहीं बोलने वाला हूं उनसे कलास के बारे में बताया गया जो भी चीज़े उन्होंने पूछा फिर भाया उनके बॉर्फ्रेंड को काफी टेंसन हो गई कि तुमने कहां बात कर लिया यह अब वो लगे फोन करने कब रात में आठ वाट बज़े अब आठ बज़े तो कोई फोन उठाएगा नहीं यहां पर क्योंकि फोन दिन में रिसीव होता है वो भी रिटन के जाता न मेरा फोन तो नहीं उठ रहा है आपका उठ रहा है आपको जानते हैं आप इनकी कुछ हो काफी बावाल हुआ उसके बाद मैंने का देखो बिटा बच्चा बाबू आजाओ तुम्हां मैं अड्रेस बता रहा हूं पहले आगा देख लो कि हम लोग करते क्या है क्या कैसे क्य सब्सक्राइब करते हैं तो कभी कभी कलास में कुछ बोलते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कहीं कोई ऐसा और संकीना देख रहा हो कह रहा हो तुम काहे को देख लिए समझ रहे हो न आप लोग तो अगर ऐसा कोई बवाल है तो भाई साइड में रहिए चलिए तो तो इस्टार्ट करें और जबकि होता है कभी कभी सनियोग मात्र मानली जीए फोन लिया कोई तो उठा लिया लग बात है बाकि कॉल दिन में ही रिसीव होती है गुरु जी बहुत बहुत प्रडाम ठीक ठाक है ना आप किरपा चल रही ना आपकी चलिए यक्स के मान क्या करेंगे आप वन पूट करेंगे मैं आपको समझाता हूँ एक एक अलग अलग तो एक दो बार बता देता हूँ यह यक्स इंटू यक्स प्लस वन है इसमें यक्स के मान आपको एक रखना है यहां पर एक और यह एक प्लस एक कितना हो जाएगा भाईया यह 2 हो जाएगा 2 का 1 में multiple करोगे तो 2 आएगा final में कितना आएगा यहां पर 2 यानि 1 रखने के बाद LHS कितना आया 2 इतमें रखोगे तो क्या आएगा इतमें x का square plus x 1 पुट करोगे तो 1 का square plus 1 यानि 1 का square 1 plus 1 equal to यह भी कितना आया 2 यह तो पहले ही बराबर जाने लगा आई अगला यक्स की जगा पर 2 रखिये यह LHS बताएगे कितना आएगा जब आप दीजिए जल्दी से कितना आएगा LHS देखें बहुत सिंपल है यह बेरी सिंपल है अब मैं फिर से लिख के नहीं बताओंगा इसी में बता दे रहा हूं देखें बाहर 2 रखोगे आप यहां पर 2 रखोगे तो 2 में एक जोड़ोगे 3 3 का 2 में गुड़ा करोगे 6 कितना आएगा भाईया 6 आएगा इधर साइड में यक्स की जगा पर जब आप 2 रखोगे तो 2 का स्कॉयर होगा मतलब वर्ग तो 2 का वर्ग 4 और यक्स की जगा पर फिर 2 रखोगे 4 2 6 कितना आएगा 6 यक्स की जगा पर 3 रखिए 3 रखिए एक्स की जगा बताईए प्राई करिए आईए एक्स की जगा पर यहां पर 3 रखेंगे बताई देता हूं करके तो यह 3 हो जाएगा इस एक्स की जगा पे 3 प्लस 1 तो 3 गुड़ा 4 बराबर 12 कितना आएगा 12 पहला है न ठीक है अच्छा यह कितना आएगा बाई साहब यह भी 12 आएगा बीना कुछ करे लिखतो मैंने एक इस्टार्टिंग में आपको बड़ा अजीब टाइब का था और मुझे लगता है कि इसमें सब समझदार लोग जुड़े हैं 18 प्लस हैं कोई शोटा बच्चा नहीं है न कोई गंदी बात नहीं थी फिलाल सही बात थी लेकिन कुछ लोग कई द्रिष्टी से देखते हैं समीकरण और सर्वसमीका में मैंने एक जांपल अच्छा सा बताया था जो आप कभी न भूले मैंने कहा था कि आप लोग देखे होंगे आज कल के जवाना में दो ऐसे प्राणी भी हैं जो जिनका नाम गल्फ्रें इस बताया था और कुछ ऐसे होते हैं जो निहायत एकदम चलांग चतुर और एक्सपर्ट होते हैं जिनका जहां मोका मिलता है वहीं बतलब समझ गया ना अब अनलिम्टेड रिलेशन होते हैं यह होता न दो चीज बताया जो मैंने तो मैंने इमांदार वाला जो पद भी द पर यतों सार्वशमिका को दिया था इस सर्वसमिका यक्स के परतेक मान के लिए बराबर होती है यक्स का कोई भी मान रखोगे स्वरी यहां पर यक्स नहीं आप बर्येबल बोल सकते हो क्योंकि यह बर्येबल बदल सकता है यह जरूरी नहीं है कि हर जगा यक्स ही मिलेगा आपको यह से लेकर के जड़ तक के कोई भी लेटर मिल सकते हैं तो जो आइडेंटी होती है सर्वसमी का उसमें बैरियेबल का कोई विमान पूट करोगे हमेशा दोनों पक्ष बराबर आएगा जो मैंने कहा था ना कि किसी के लिए भी रेडि और जो नहायत इमानदार वाले हैं बड़ा सब बड़ाव करना है कि समी करण में वह का जो समीकरण स्मूति के ओडिन करता है उसके आधिक सktitting लीकिन पीर कुछ मैं यह कुछ ही होती ही नहीं होती है यह यह होती है लो certainly कभी लोगों का चलता कई और रहता है गरबाले इसाधि का है कि कर देते हैं वेले मानदार क्यूंक रही इक दूसरे के पर लेकिन परीम दिर विम और 9-59 करना पड़ता है नहीं हो जाता ना तो बस वह से आप समीकरन में समझ लीजिए उमीद है कि आप लोग कि दिखें होंगे हमारा यही उद्देफ था कि आप यह जान लेजिए कि जो आइडेंटी यानी सर्वसमिका होती हो बैरियेबल के पर तेक मान के लिए दोनों पच्छ बराबर होगा इसमें कुछ भी र यह बताओ कितना मान बराबर हुए थे लचेफ आरचेफ में इमांदारी से बताएए अभी मैंने जब एक क्वेसन वाला किया था मैंने साथ तक मान रखे थे कितने मान बराबर थे बोलो पर यह गोलवा यादों को थोड़ा देर के लिए ब्लॉक करिए रोंक के रखिए इनको थोड़ा देर के लिए एक ही मान बराबर था साथ में लेकिन ये उसमें साथ में एक था इसमें सब के सब बराबर हैं क्लास थोड़ा थोड़ा रूक रही है क्योंकि गर्मी यहां बढ़ रही है इसलिए यह सिस्टम मेरा ना हैंक कर रहा है तो कहीं जाना नहीं हां जाना नहीं थोड़ा-थोड़ा अगर कलास फंस रहे तो कहीं जाना मत आप यह समझ गए शार्वसमिका में अब लिखना है इसकी परिभासा लिखिए डालके मैं बातें तो समझा दिया परिभासा लिख लिए रही समिका है है इसे ingles में आइडेंटिटी बोलते हैं पर्भाकर गुरुजी आप हैं या गए लिखिये मैं बोल रहा हूं अगला लिखिये ऐसा समानता सूचक बीजिये कथन जो चर के परतेक मान के लिए सत्य होता है सर्वसमिका कहलाता है लिखिये कथन लेकर लिख नहीं रहा है यह बीजिये बेंजक लिख लीजिये मैं कमेंट में वह लाइने लिख के आपको दे दे रहा हूं लिख लीजिये स्क्रेंसाट ले लिजिये क्या आपको दिख गया मेरा कमेंट की नहीं दिख गया न यह इसकी परिभासा थी तो आपने क्या देखा समी करण और सर्वसमिका की डेफनीशन देख लिया उसको एक्जांपल सहीद मैंने एक्स्प्लेन कर दिया कि एक्वेशन और आडेंटी की क्या विसिस्ताएं होती है देख लिया ना आपने आईए आगे बढ़ते हैं आदो आप लोगों को मैंने एक बात बताईए वो समी करण लिखवाया था कि नहीं सर्वसमिका जैसे a प्लस b का होली स्क्वायर a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर यह सब लिखवाया था कि नहीं यह बताओ पहले सबसे पहल यह कि मैंने लिखवाया था या नहीं जबाब दीजिए और हाँ एक मैंने यहां पर लिखा है इनको देखिए मगर प्यार से यक्स का स्क्वायर प्लस 3 यक्स मायनस 5 इक्वाल 1 यह सब समिका है या समिकरण है यह आईटेंटी है यह है अगर यह समिकरण है तो आप ई लिखके कमेंट करेगे करेंगे मदलब सर्व समिका बताइए यह आई है या यह है जबात दीजिए मैं इधर साइड थोड़ा थंडा होने का वेवस्था कर देता हूं पंक्का कुलर में तो थोड़ा सा आप लोग को सिस करिए इधर आज़ा थोड़ा सा तुढ़ यह चलो कि जट तुझे आज़ाद कर दिया अरे भाई काये को गड़बड हो गया लाइट है चली गई कि अधेना मैं उंट पर बैटके बाजार जाओं तब भी कुटा काड़ ले था है कि करने कुछ और गया था लाइट है चली गई कि अलिए ठीक है तो यह क्या है कुछ लोग इक्वेशन कह रहे हैं कुछ लोग आइडेंटी कह रहे हैं कुछ लोग कुछ भी कह रहे हैं इसमें आप एक काम करो कोई भी एक मान रख लो अगर दोनों पक्ष बराबर आ जाएगा तो आप कह देना कि यह आई है मतलब आइडेंटी है अगर दोनों बराबर नहीं आ जाएगा तो कह देना एक्वेशन है मतलब ए है तो यत की जगह पे 1 रखिए तो 1 का स्क्वाइर 1 थी का 1 में मिल्टीपल 3 मैंडिस का 5 एक्वाल 1 भ़िया हो बाबुध ये प्लस 3 जूड जाएगा व्वण फूर माइनस का 5 एक्वाल 1 मैंड़ इक्वाल 1 क्या ये बराबर है बोल ये लेकिन मुझे कुछ गड़बर लग रहा है काहे को गड़बर शाही है बिल्कुल शाही है ठीक है चलिए आगे बढ़ें ओके देखिए ये समीकरन नहीं है सर्व समीका नहीं है निचे लिखिए यक्स बराबर एक रखने पर यक्स बराबर एक रखने पर LHS और RHS दोनों मान बराबर नहीं है अता है ये सर्व समीका नहीं है समीकरन है बस हो गया यही सिम्पल सथा जो मैंने आप लोगों को कुछ चीजे लिखवाया था जैसे सर्व समीका की अगर बात करें तो सुनिएगा क्या मैं इसको लिखवाया हूँ आप लोगों को फार्मूला A प्लस B का होल स्कॉयर था या नहीं क्या कह रहा हूँ लिखवाया हूँ कि नहीं सुनिए ज़रा ध्यान से ये A का स्कॉयर प्लस B का स्कॉयर प्लस 2AB होता है न होता है सातियों इस पर कभी कभी कुष्चन पूछ लेता एकजाम उकजाम में एक छोटा सा एकजाम पल देखिए प्यारा अफा और हल करके दिखाना पड़ता है दो नंबर में पर समस्टर में लिखवाया हूं सायद सब लोग नहीं लिखे होंगे तो जाने तो आज में डारेक्ट नहीं लिखवाऊंगा उस पर एक एक कुष्चन भी करवाता चलूंगा साथ साथ में तो आप बहतर रहेगा सिर्फ सूत नहीं लिखवाऊंगा सुनिए ऐसे आज आता है कुष्चन कि ग्यारा का होल स्कॉयर को कि प्रब संका कि सहयता से हल कीजिए कितने लोग कर लेंगे कuned संपिश्च सहयता से हल कीजिए पिजित एक कितने लोग कर लेंगे हैं तोड़ान सा मारक्र में इंक डाल देता हूं आप लोग स्क्रिण करके मुझे बताओ आंसर ही नहीं बताना है कि मोबाइल लेके कर दुजल्दी से अगर इसमें सर्वसमिका लगानी है तो इसको चार लाइन में हल करना पड़ेगा दिलपा केसरवानी चंचल प्रकास नीरज तरबाद दीजिए कितना आएगा प्राई करिए एक बार कि अधाये को सिस्करिए कि देखिए बहुत आसान है इसको क्या करेंगे साथियों 11 को हम लिख सकते हैं 10 प्लस वन होल स्कॉयर हम इसको इस सूत्र के अनुसार बनाएंगे और फिर इसमें लगाएंगे बिसाल मौर्या को ब्लॉक कर दीजिए बिसाल मौर्या अगर यह दुबा कि इसको मानेंगे इसको बी ठीक है तो ए प्लस बी का होल स्कॉयर है अगर पता है ना आपको तो क्या करेंगे यह फार्मूला आप लगाओगे मैं लिख दे रहा हूं एक बार बार तो लिखूंगा नहीं फिर से इसको लिख लिजिए ए की जगा पर 10 बी की जगा पर 1 तू इंटू ए की जगा पर 10 बी की जगा पर 1 तैन का स्कॉयर हंड्रेड वन का स्कॉयर वन प्लस टू टेंजा 20 110 और यह 111 समझ में आया स्वेटा यादो बहुत अच्छे बेरे गुड़ को समझ में आप लोगों के दो नंबर में अगर आएगा तो आएगा कोई भी नंबर दे देगा उसका स्कॉयर करके कहेगा कि इसको सर्बसमिका की सहायता से हल कीजिए जैसे एक नया नभीला मैं द सुनिए गजरा कि आप लोग इसको कर लेंगे 99 का होली स्कॉयर कि सर्बसमिका की सहायता से ऐसे लगाना इसको बड़ा सा ऐसा नहीं है कि आप अगर कुश्चन में ऐसा दे दिया कि सर्बसमिका फिल लगाओ तुम बराबर 111 लिख दिये ना तिसमें कुछ नंबर नहीं मिलेगा अगर ऐसे लगा दिये तो 111 इसमें भी आ रहा सही है लेकिन यह पूरी कहानी करना है आपको जिससे उसे लगे कि हाँ पहले पढ़े हो फिर लिखे हो नहीं तो उसे लगेगा कि यह पहले लिखा है फिर पढ़ा है वीडियो थोड़ा थोड़ा रुक रहा है क्योंकि गर्मी यहां बहुत बिंदास हो रही लाइट है नहीं और इंवर्टर से सारी लाइट है और सारा सिस्टम नहीं चलता है तो सब कुछ बंद है तो गर्मी जितना ज़्यादा होती है सिस्टम उतना ज़्यादा हीट होता ह ठीक है अच्छा इसको कितने लोग कर लेंगे 99 वाला उसको मैं करवा दूंगा एक इस पर और करवा देता हूं पहले हां बहुत अच्छे भाईया पंकच पटेल जी बेरे गुड बहुत अच्छे पंकच जी आए देखिए ठीक है पहले इस पर एक और कुश्चन दे देते हैं जैसे देखिए एक जांपल के लिए कुश्चन वे देख लीजिए आप लोग माल लीजिए 101 का होली स्कौयर दिया इसको भी कर लेंगे ना आप लोग कि सिंपल है हर कोई कर लेगा लेकिन बताना मेरा फर्ज है इफले में बता रहा हूं आप ही सुन लीजिए कि 101 को हम लिख सकते हैं 100 प्लस एक पोल्य लिख सकते हैं कि नहीं कि लेक मुणा अ की जगा पर 100 और बी की जगा यहां से compare करते हैं ठीक है इसकी जगा मैंने ऐसा कर लियत कशेआ है और एका स्कौइर हैने सौका स्कौयर मान एप सटा एन बीका इसकौएर एन फब्न का स्कौएर कि ये मगर थोड़ा थोड़ा जैसे अगर सव काई स्क्वायर करना है कुछ लोगों को नहीं आता है उन्हें मैं बताव जुगाड सुनिए इसको आप 100 गुड़ा 100 कर फकते हैं और जितना ज्यादा जीरो लगा långुए उतना आसानों जाती चीजिंगे इसलिक्ती ना जीए है चार है टोटल तो जीरो जीरो सब लिख लीजिए और वन का वन में मल्टीपल कर दो वन है कितना हो गया यह पहले बताओ इस इतना पड़ेंगे इसको इसको पड़ेंगे 10,000 कि इतना पड़ेंगे 10,000 यानि यह आपका हो गया 10,000 और फिर वन का स्क्वाइर वन और प्लस तू का हंडेड में मल्टीपल करोगे ती हो जाएगा तू हंड्रेड अब इसको जोड दीजिए देखिए बहुत आफान है जोड़ना यहीं लोग गलत करते हैं लाश्ट में सब सही कर लेते हैं लाश्ट में दूबते हैं कोई बाड़ी हुई उफनाई नदी में तैर रहा है पूरी नदी तैर के चला गया और लाश्ट में जाके लुड़क गया तो कितनी बुरी बात है वैसे कुछ होता है यहां पर आईए देखिए तुनिये इनको जोड़ना है अगर लाश्ट में हम एक जोड़ें तो यह लाश्ट में एक हो जाएगा ठीक है आंसर तो मैं लिख देता हूँ अभी आंसर मैं बता हूँ कितना आएगा देखो तीन आंक पीछे निकालो यहां पर दो आएगा वन जीरो टू तिछ जीरो वण यही आएगा क्या देखो अब मैं बताता हूँ कैसे जोड़ेंगे बता नहीं सही एक गलत है देखो चार जीरो फिर वन फिर टू हंडेड इनके उपर जीरो लगा लीजिए बराबर करने के लिए नेचे उपर कर कैसे जोड़ते हैं वन में जीरो जुड़ेगा वन जीरो ये टू ये जीरो वन दस दोसो एक साही है अगर आपके पास भी अनुभों हो जायेगा ना एक्सपीरियंस जिसे बोलते हैं तो आप भी बिना उपर नीचे करें अंसा निकाल लोगे और जब तक अनुभों नहीं होगा तब तक आपको उपर नीचे करना ही पड़ेगा इसको ऐसे तब ही समझ में आएगा आपको समझ में आ रहा है एकदम समझ में आ रहा पूरा बढ़िया से राजपुताना इंगलिस अगेडमी गुरुजी आपको भी आया इंगलिस वाले गुरुजी या मैम जी जो भी आप साम को साथ बजे हाइस्पूल की मेंथ कच्छादस की NCRT साम साथ बजे में कच्छा नौ के NCRT मेंथ साम को 6 बजे यूटूब नोटिफिकेशन नहीं देता है तो PVR स्टड़ी का टेली गराम चैनल ज्वाइन करें क्यूंकि टेली टेली गराम पर हम नोटिफिकेशन देते हैं सबको तो टेली गराम पर जरूर जोइन कर लें नाम है हर जगा पीवीर स्टड़ी एक ही नाम हर जगा है पीवीर स्टड़ी आई आगे बढ़ते हैं यह तो हो गई एक छोटी सी बात इस तरह के कुश्चन आप लोग कर ले जाएंगे कभी यस पक्का टाइम भी काफी हो रहा है तो कुछ कुश्चन आप लिख लिजिए और आज मैं एक ही आइडेंटी पर कुश्चन बता पाया क्योंकि समझाना पड़ता है आप लोगों से भी जुड़ना पड़ता है i1105 का वोल square क हाइड के दूसों थीन का हॉल इसक्वाइर कर से आर्ट का हॉले सकायर एक से एक्सौ आप्ड हका हॉली सक्वाइड एक सब्सक्राइकBeart Yay कहुरी की लिख रहा हाना अनी ऐसे अटापर लिखते चलिये यह आप लोग करेंगे, कुछ और भी अलग तरह दे दे रहा हूं, इनको करेंगे या ना करेंगे तब भी ठीक है, यह मैं बताऊंगा, इसको मैं आज नहीं बताया हूँ, A, B, ठीक है, इनको मैं आपको बताऊंगा, इस्पेसली, क्योंकि इसको अभी मैं बताया नहीं, इन सभी को आपको समिकरण, सर्व समिका की सहायता से, सिंप्लिफाई करना है, हल करना है, सर्व समिका की सहायता से, तो साथियों, आप पहले मुझे यह बताये, कमेंट करके सब को समझ में आया, हाँ, यस या नो, आया, अच्छे से आया पक्का एकदम, लिए लेड कि आपको इसका फुलफाम याद है या आपको डियलेड का फुलफाम याद है डिप्लोमा इन इलिमेटर एजुका इसान जी गुरुजी भारती दिबांग गुरुजी जी बहुत बहुत प्रडाम आपके दर्थन हो गए आप लोगों को बता दें कलास के बात में की जुबाती दिब्दंग नाम से कमेंटर आप लोग इस चैनल को खूब सब्सक्राइब करें क्योंकि यही गुरुजी पीवी रस्टडी की निव रखे थे समझ रहो ना आप लोग इनी की वज़ा से आज पीवी रस्टडी में 4 लाख सब्सक्राइबर बने हैं प तो आपका योगदान हम भूले नहीं है गुरू है चलिए फिर भी वक्त है दूर कर दिया है आगे बढ़ते हैं आप पिक और सर्वसमिका यानि आइडेंटिटी हम लोग पढ़ रहे थे न यहीं पढ़ रहे थे तो उसमें हमने आपको एक सूत्र पर आधारित कुछ कुश्चन बताये थे और सिकेंड आज मैं बोला था कि आपको बताऊंगा ए माइनस बी का होल स्कॉयर कितने लोगों को यह सर्वसम अजी बताइये जब आतीक even call तो कोते सर्वसमिक खेंगर कितने यह नहीं होगा इसक कोई नहीं सुएं इसको बहुत है करता हूं हम सुए कि यह 98 कल आपको दिया था कि इसको आपको क्या करना है सर्वसमिका की सहयता से हल करना है कि सर्व समिका की सहायता से हल करना है इसको इंगलिस में आइडेंटिटी बोलते हैं इस पेलिंग हो सकता है कहीं गड़बड़ों लेकिन बाते सही है ठीक है साथियों जो इस तरह के नंबर होते हैं इनको अपने आगे के एक ऐसे नंबर से रिलेट कर देते हैं जो एक प्रकार से जैसे 100 हो गया 1000 हो गया 10,000 हो गया या 10 हो गया उसमें से करके फिर इसको हम एक फर्मूला का रूप दे देते हैं जैसे इसको हम आयसे कर देते हैं 100-1 कर सकते हैं कि नहीं बताइए 99 को हम 100-1 कर सकते हैं इसमें तो कोई बुराई नहीं है किसी को ना मतलब कोई समस्या तकलीफ नहीं है इसको ऐसा कर सकते हैं तो इफले क्या करते हैं इसको ऐसा कर देते हैं अब यह फार्मूला इसमें फिट वैड़ता है क्या कहता यह सूत्र एक i2 इसमें देखिए सूत्र में आपको एक चीज समझना है कि ए भी प्लस में रहेगा बी भी प्लस में रहेगा माइनस में सिर्फ 2a भी रहता है बस समझ में आया बस यह फार्मूला हो गया इसी में मान रख देंगे कलनी सर्मा जी एक बार मोबाइल को फ्लाइट मोड में लगाईए चलने लगेगा अगर जीयो का फोन है आपके घर परिवार में यार दोस्त भाईया भावी किसी को कॉल कर दीजिए अगर फोन चलता रहेगा तो इंटरनेट बहुत के चलता है यह गाओं का ट्रिक है कभी कभ ठीक है यह लगा थकते हो गाओं में आईए हंड्रेट रखोगे एक की जगा पर बी की जगा पर वन रखोगे यह हो जाएगा हंड्रेट माइनस वन का होली स्कॉयर इक्वल हंड्रेट का स्कॉयर प्लस वन का स्कॉयर माइनस टू इंटू एक जगा पर हंड्रेट बी की करोगे चार्ठी 0 हो जाएगा क्योंकि 20 है उसका स्क्वाइर है अब क्या करोगे प्लस यह वन और यह माइनस 200 कि इसको आप हल कर लीजिए कितना आएगा जबाब दीजिए अब अच्छी दिक्षिर जी बहुत अच्छे बेरे कुट अंजली मौर्या संध्या भारती जबाब दीजिए देखिए सिंपल है भाई प्लस प्लस एड होता है माइनस वाला घट जाता है तो यह प्लस में है यह भी प्लस में इनको जोड लोगे फिर इसमें से 200 घट जाएगा क्यों यह सब सही जा रहा है न एकदम आईए जोड के दिखा देते हैं यह 4 0 वाला है ही रहेगा यह 8 हो जाएगा इसमें से गुधार गया था नौ भाई साहब यह 9801 आएगा सही है क्या कि करके देखिए और हां इसका आप 99 का वैसे भी स्कॉायर कर लिजिए 99 का वैसे भी स्कॉायर कर लिजिए इतना ही आना चाहिए कुछ और नहीं आना चाहिए ति आपका यह हो जाएगा भाईया इतना हो जाएगा बवा बराबर 9801 अखिलेस परभात मिली ठीक है यह है सर्वसमिका का यूज मैंने कहा था कि आपकी कलास आज बहुत चोटी चले करेंगे क्योंकि आज मुझे बहुत सारा काम है अप्लिकेशन के अंदर आपकी दस तारीक से एक नई बैच सुरू हो रही बेसिक वाला उसके लिए हमारी कोशिस हैं जल्दी ही आपके लिए समय निकाल लेंगे डियलेड वालों का समय नहीं कारता हूं इसे मैं कभी फिलहाल चलिए कर लेंगे इसे नोट करिए इसक्रीन साट लीजिए जल्दी करिए ओके अब सभी जो इसे समझ गए यस लिख के कमेंट करें इस पर आधारित सारे कुश्चन आप लोग कर लोगे की नहीं हाँ या नहीं चलिए इधर साइड में मैं लिखता हूं ए यह है वन नाइन नाइन का होली स्कॉयर बी समझते चलो साइश समझते चलो 90 सेबन का होली स्कॉयर सी इसको सर्वसमिका से हल करो डी कर लोगे ना भहिया कर लोगे ना अच्छा पक्का कर लोगे ना एकदम कंफर्म चलो फिर 9.5 का होली स्कॉयर यह दसमलों अलवी कर लेगे क्या आप लोग कि अंत्राम जी मैं आपको देख रहा हूं लेकिन आप देखने लाइक बनो तो पहिले हैं कि देखने लाइक बनो अच्छे नहीं लग रहे हूं मुझे प्रॉब्लम यह है उंदर मतलब नहीं बोल रहा हूं कि ब्यूटिफुल बन जाओ उत्तर बताओ कुछ सही तब अगला इनमबर नाइनटी नाइन पॉइंट फाइफ का होल स्कॉयर देखे यह थोड़ा अलग है यह थोड़ा अलग है राकेश कुमार जी कह रहे हैं डी वाला नो दसमलो वाला भी मैं बताए देऊंगो काहे कुछ टेंसन लेते हो चलो एक ठी अवरा लिख लो एफ नाइ कि देखो या एक चीज़ समझे लो थोड़ा सा पर अग्या जी बोल रहे हैं टी वाला नहीं कर पाएंगे आए सुनिया और समझे आप मैंने जैसे कहा था कि भाईया बाबू 99 को हम इतना लिख सकता हूं लिख सकता हूं ना तो वैसे जो 99.5 है यह 10 के लगभाग है ना भाई साड़े 9 है नहीं इसको छोड़ो पहले इसको ले लो 99.5 तो 99.5 को हम क्या लिख सकते हैं 100-0.5 की नहीं अरे चाचा लोग 55 कम है ना यह 100 रुपया में रुपया से कंपेर करें तो 50 पैसा तो कम है इसको घटा के देखो सही जा रहा है यह नहीं है फिर क्या है फिर है का अगर तुम पांच का स्कॉयर 25 कर सकते हो तो 0.5 का स्कॉयर भी तो कर सकते हो कि नहीं पहले यह बताओ कितना है जल्दी जबाब दीजिए जबाब दीजिए अनुभो बच्चा कच्छा 9 का साम 6 बज़े चलता है कच्छा 10 का साम 7 बज़े कर लेंगी न सभी क्यूं हो चच्छा लोग कर लोगे की नहीं देख सा बर्मा देखे 5 का स्कॉयर 25 होगा भाई स्कॉयर और यह 0.5 दो अंक पर 10 हम लो एक यहां एक यहां दो पर 10 हम लो लगेगा तो 0.25 आएगा एक अच्छा लोग धाई नहीं आएगा वैं पता नहीं कहां से आगे यह 25 आगा ठीक है एक एक दो अंक पर 10 हम लो बेसिक बहुत पढ़ाया हूं बहुत पढ़ाया हूं फिर भी ठाई लिख रहें पता नहीं कहां पैदा हो गई है जीर जीरो लेवल जिंदगी भर पढ़ाऊंगा और जीरो लेवल ही पढ़ना उसके आगे नहीं जाने देना मुझे ना जाना इस तरीके से आप लोग कर लेंगे आज मैंने कहा था कि आज मैं बहुत बिजी हूँ फिलहाल आप लोग ये सारे होमर करेंगे नहीं कर पाएंगे तो मैं कल सब करवाऊंगा आज की क्लास यहीं पर खतम होगी किसी को कुछ कहना है तो बता दीजिए हर कोई कर लेगा अंडर रूट 144 यह पर्मिय संख्या है या पर्मिय यह टेस्ट है एक प्रकार से ठीक है आज यह लाइप टेस्ट हो रहा है आगे नहीं पढ़ाएंगे रिवीजन करवाएंगे और बहुत जरूरी है बताइए जबाब दीजिए यह पर्मिय है या अपर्मिय है फटा फट बताइए जल्दी से खटा खट अगला कुश्चन है अब गुडातमक परतिलों माइनस छे बटा साथ का गुडातमक परतिलों बताईए यह अभी सारी बातें क्लियर करूंगा सब कुछ बताऊंगा बस थोड़ा सा आपको इंतिजार करना है ठीक है थोड़ा सा बेट करना मैं सब बताऊंगा अब लस्वाव सेर कर दीजिए ट अब आरे में भाई टेलीग्राम है नहीं हमारे इसलिए आज सायद वाटसप नहीं बेजा जा सका टेलीग्राम से लेकर सबीक्रूप में बेज दीए और इसको चार्ज में लगा दीए यह अधिक है इसको बात में लगा देंगे हम फिलाहल अधिक है मैं बता रहा हूं बता रहा हूं बता रहा हूं हाँ टेस्ट है प्रग्याजी बिल्कुला टेस्ट है देखे साथ हैं चीज समझना है जो मैंने रेशनल पूछा था उसमें क्या है उसमें यह है कि इस संख्या का कंपलेटली वर्गमूल निखल जाता है वह से थर्टीन इस निखल जाता है न यह इसका एक वर्गमूल आएगा बारा तो इसे आप प्रेल अपान वन लिख सकते हो यह नि हम कह सकते हैं प्यापान क्यू के रूप में लिख सकते हैं तो यह रेफनल नंबर है ठीक है गुडात्मक पतिलोम क्या होता है तो इसमें इसको इंगलिस में मल्टिप्लिकेटिब बोलते हैं क्या बोलते हैं मल्टिप्लिकेटिब यह पलट जाता है बस साथ बटा छे लेकिन चिन नहीं बदलता है यह याद रखना ठीक है चिन नहीं बदलता है बस आप इसको याद रखना ओके अच्छा अगर इसका योगात्मक पतिलों पूछे तो क्या होगा योगात्मक पतिलों क्या होगा बताईए देखो योगात्मक पतिलों में सिर्फ चिन बजल जाता है बस एडिटिव जिसे बोलते हैं एडिटिव एडिटिव इनवर्स बोलते हैं क्या साइड हाँ अगर इसका हम गुड़ात्मक के बाद धना योगात्मक यानि एडिटिव इन्वर्स की बात करें तो वह छे बटा साथ हो जाएगा बस पंद्या भारती समझ में आ रहा है यह एक एक नंबर में कुश्चन पूछ लिया जाता है फिर काफी मुसीबत होती है परिक्षा में आगे समझिएगा बस सारी बातें यहां पर क्लियर करता जाओंगा बस आप इंडे तक हमारे साथ बने रहिएगा ठीक है ओके तुनिए है वह अनन सर उठा लीजिए फोन देखिए क्या बता रहें सुमिश सर नीचे स्थोड़ा जुक के जाईए ले लेजिए कर लेंगे ने सभी उठाइए देखिए कर दीजिए कलास उठाइए जल्ड़ी पारा होगो अब और भी कुछ कोईश्चन पर यह बताइए ध्यान से इमांदारी से आप लोगों ने पढ़ा तो सब कुछ है पढ़ा है ना मने सब पढ़ाया है कोईश्चन नमबर तीन या चार है जो भी डाल दीजिए यह फिगर आपको दिख रहा है ना दिख रहा है ना समझीए इसमें अगर यह चोडाई तीन मीटर है लंबाई पाच मीटर है इसका एरिया क्या होगा बताओ चेत्रफल क्या होगा कर लेंगे कोशिस करिए और बताइए क्या होगा अब मालूम है क्या बोल रहे हैं आये समझिए यह क्या है तीन मीटर और पाच मीटर चेत्रफल और एक क्या है परिमाफ अब कि दोनों चीजे फाइंड करनी है समझे कोई बताया है निमन इसका अंसर भाई 16 बता रहे है इनका क्या नाम है चंचल गलत है पूरा गलत है वाई कौन सी दुनिया से आयो आप 16 तो होगा ही नहीं कितनी बार बताऊ नहीं कि दिवारों द्वारा घेरा गया छेत्र ही होता है तो इसका परिमाफ है उसके अंदर है पूरा ना जितना इसके अंदर छेत्र है कैसे निकालेंगे कैसे बहुत सिंपल है लंबाई चोड़ा कर देंगे बस यहीं होता है यह आयत का परिमाफ बराबर लंबाई गुड़ा चोड़ाई लेंथ इंट्व रीथ और फाइप इंट्व थ्री बराबर यह 15 सेंटीमीटर का स्कॉयर अगर यह सेंटीमीटर में था तो यहां पर सिर्फ मीटर स्कॉयर कि आया समझ में एनी डाउट किसी को नहीं न अच्छा इसमें से कोई परिमाफ बताएगा इसका पेरिमीटर कि बहुत सिंपल सा कुश्चन पूछ रहा हूं क्योंकि आपके सिंपल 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 सब कुछा है इसलिए मैं सिंपल सिंपल पोश रहा हूँ बताये जब आप दीचेश्या i mean जर्वीजन हो रहा है प्रेक्टी इस नीचे बना रहा हूं इस जड़ा ध्यान से देखना कोई देखना मगर प्यार वे मगर जिश्यों देखना मुझे नहीं डिब्बा नहीं इसे बोलते हैं अच्छा ही नाम है इसका ऐसे बनता है न कि इसे इंग्लिस में क्यों बोलते हैं और घन भी कहते हैं कि समझ रहा हो ना भाईया लोगा लंबाई चोड़ाई और उचाई इसमें चाहिए अगर अधिसरे लंबाई चोड़ाई उचाई की बात करें गश्यां कि घन रहा है और तो construct की आपको आपको पुए लंबाई चौड़ाई उचाई में कोई अन्तर नेरा आ रहाber किया नहीं लेकिन ये चीजज अगर मैभी बता दू तो तो सही रहेगा कि नहीं पहले सिंपल सिंपल कर लिजिए अभी इसको रहने दीजिए नहीं तो यह 3D में हो जाएगा थोड़ा सा आप लोग गरबड़ा जाओगे चलिए सीरियल से चलते हैं बताने वाला था मैं सोचा पूछ लेता हूं लेकिन थोड़ा सा महेंगा पड़ जाएगा हाँ परिमाब की बात करें इसका क्या होगा किसी भी आकृति का परिमाब उसके चारों भुजाओं के जोड़ को कहा जाता है यानि all side का sum equal perimeter of this figure ओके English है यह मेरी थोड़ी थोड़ी आ रही चलो तो परिमाप यानि क्या होगा चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते है चारों भुजा को जोड़ लीजिए पांच है ये पांच है ये तीन है इधर की भी तीन होगी तो पांच पांच दस्था सोला मीटर परिमाब कितना आया सोला मेटर जो लोग तीस बता रहें उनका गलत है जोनाली बर्मा विपिन कुमार आएगा बिल्कुल आएगा पता हो जाएगा आपको टेंसन मत लीजिए बस समझते चलिए निति बर्मा समझ में आ रहा कुछ आपको समझ में आ रहा है न ठीक है बहुत अच्छा इसमें कल्कुलेशन ही सब कुछ होता बाकी कुछ नहीं है अगर यह इसकी चोड़ाई 1.5 हो जाए और यह 2.5 हो जाए तो इसका पेरिमीटर कोई बताएगा एंड एरिया कि अप्ध्यास प्रस्न हो रहा आज याद रखिएगा क्या हो राज अब्भ्यास प्रस्न हो रहा है!" आज अब भ्यास हो रहा है लाइव टेस्ट में कहीं लिखा था मिटा दिया लेकिन ठीक है मैं बता रहा हूं एनिवन कोशिस कर लिजिए आप लोग बता रहा हूं इसमें भी वही लगेगा कुछ दूसरा नहीं होगा कुछ दूसरा नहीं होगा इसमें भी वही लगेगा जो मैंने बताया हुई बस कल्कुलेशन आपको आना चाहिए गुड़ा भाग आनी चाहिए नहीं तो आप गड़बड हो जाएंगे इसी में अफने हाती बारी बहुत अच्छे बाई अभीपिन कुमार, अंकित बेरी गुड छेतरफल हो जाएगा लंबाई गुड़े चोड़ाई यानि लेंथ इन्टू ब्रीथ यल इन्टू बीजी से बोलते है यल इन्टू बीजी देखो इसमें ये गंदा हो गया लीप पोद दिया इसी तो कर लो भाईया पहले इनको साइड कर दो 2.5 को 1.5 से मल्टिपल गुड़ा करना आता है 15.5 का 5 समझ ये तरीका कैसे होगा पहले ये नंबर बीना दसमलो के लिखके गुड़ा कर लेंगे दोनों बाद में दसमलो का हिसाब करते हैं तो 15.5 का 5 हासिल 7 और 15.29 साथ 37 इसको यहाँ पर लाके लिखेंगे इज्जत के साथ एक अंक पर दसमलो एक अंक पर दसमलो टोटल दो अंक पर दसमलो हो जाता है तो 3.75 समझ में आया लेकिन अभी ये पूरा आंसर नहीं है क्यों क्योंकि ये सेंटीमेटर में था तो ये भी सेंटीमेटर में था तो चाचा ये सेंटीमेटर का इसको है लगाना बहुत जरूरी है बीना मात्रक के आंसर गलत है उसी तरह से जैसे कोई बराद जा रहे है उसमें दुलहा ना हो बताओं बराद पूरी है नहीं न तो वसे अगर यह आंसर लिखे हो आप छेत्रफल कहीं निकाले हो अगर आप यहां सेंटिमीटर या मीटर जो भी वहां पर इकाई दी गई है कुश्चन में नहीं लिखे हो तो आंसर अदूरा है सुसिल कुमार प्रग्या कुछ लोग 37.5 बता रहें उनका गलत है 37 वालों का गलत है अगर यहां परिमाप की बात करें तो देखो भाईया लंबाई बराबर है चोड़ाई भी बराबर है इसको हम कह सकते हैं टू इंटू यल प्लस बी यह फार्मूला हो सकता है परिमाप का आयत के लिए हो सकता है न तो फाइनल में इसे हम टू इंटू एल प्लस बी यहनि इन दोनों को जोड करके गुड़ा कर सकते हैं टू पॉइंट फाइव वन पॉइंट फाइव नीचे दिख रहा है जोड लीजे दो एक तीन और एक चार आठ सेंटीमीटर अंसर आएगा यह सेंटीमीटर में था सेंटीमीटर स्कॉयर नहीं आएगा बच्चो एक चीद ध्यान रखिए पारिमाप में कभी भी इसकॉयर नहीं लगता है क्यों क्यों यहां पर कहीं भी बर्येवल्स का मल्टीपल नहीं होता है जबकि छेतरफल में यह भी मीटर में यह सेंटिमेटर जो भी दिया हो है और यह भी है दोनों का डारेक्ट गुड़ा हो रहा है इसलिए इसक्वायर लग जाता है लेकिन यहां इनका गुड़ा नहीं हो रहा है यहां पर जो दो है इसके साथ कोई मातरक नहीं था दो के साथ क अकेले इफलेस में गुड़ा हुआ तो यह इसक्वायर नहीं होगा अगर आपने परिक्षा में यहां इसक्वायर लगा दिया तब आपका गलत है थोड़ी से चूक बड़ी मुसीबात और हाँ इतना ही नहीं अगर चच्चा लोग ही यहां कर इसक्वायर हटा दिये ना तब भी आंसर गलत है यह उत्तर गलत है याद रखना इस्क्रिंसाइट ले लीजिए थोड़ा सा मेरी भी फोटो आने चाहिए बगल में हलका सा बस चाहिए एक हैं आखाए चलिए आगे बढ़े हो गया इसमें किसी को कोई डाउट कुछ भी कहना है बोलो विपिन कुमार कुछ पूछना है किसी को कुछ बोलना है नहीं अच्छा यह बताइए मैं बार बार पूछता हूं आपको आना भी चाहिए सबसे चोटी भाजे संख्या क्या है इसमालेस्ट कंपोजिट नंबर इसमालेस्ट कंपोजिट नंबर क्या है मैं आज को ले करके इसको पची सो बार पूछाओंगा इसलिए कि हर किसी को आना चाहिए पुस्पा का नाम सुनके तो बहुत कुछ याद आता आज कल के जो यह मूवी और चलता है कि यहां पर जुकना भी पड़ता है चलो चोड़ो वह सब बाते फिलहाल कुछ याद आ रही थी तुन करके हाँ तो इसमें आप लोगों ने अनुपात भी पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है कि रेखिक समीकरण पढ़ा है ना इमांदारी से बताना सबसे चोटी कंपोजिट नंबर मैंने पूछा था चाचा लोग क्यों भाज्य संख्या पूछा था ना अगर मैंने भाज्य पूछा था तो सबसे चोटी भाज्य संख्या चार होगी फोर यह देखी देखा जो लोग कि दो कमेंट करें उनका गलत है अगर मैंने अभाज्य पूछा था यानि प्राइम नंबर तब दो होगा याद रखिए भेड़ सहारा तो देती है लेकिन पैचान छीन लेती है अगर तुमको ठंडी में परबत पर चढ़ना है को मुचा पहाडियों पर जाना है और एक हजार की विंड में जाओगे ठंडी तो नहीं लगेगी लेकिन तुम्हारा कोई नाम भी नहीं होगा लेकिन अगर अगले चले गए तो अगले दिन पेपर में फोटो आई गए फलान यहाँ तो एक्स है एक्स प्लस चे अ है बराबर कंसा है तो आए म्धिक शमिकरण है यह है कि बताइए जबाब दीजीह मिए और एक शम्मी कर्ण चस्क्राइए और बताइए यह चिर्स करिया फ्यों प् keinen कि दिफज लिनीर िकोइसन ही जिदिफ लिनियर कोईसन कोसिस यस या नो प्राई कर यह यस या नो में अगला एक्स माइनस 5 इक्वल 0 देखिए लीनेरी क्वेशन होता वो है जिनकी मैक्सिमाम पावर 1 हो 1 से अधिक ना हो वो लीनेरी क्वेशन होता है रेकिक समिकरन होता है तो अध्यान से समझों यह आइक्स बढ़स। आफtak यहाद I कुल्मिला के जोभी बंद आई हैी हमें मिल गया इसका अफली चहरा पहले ही डिग गया कि इसमें दो घस है कि गात नहीं है कि इफ ले का है यह लिनेरी कवेशन नहीं है कि बात समझ में आई न सभी को किसी को कोई डावट इसमें नहीं नहीं न कि ओके कि ये इसमें कुछ घुड़ा भाग नहीं हो रहा है देखी एक समीकरणों में अगर आपको किस तरह का समीकरण है समझना है तो इसमें ये विशेश रूप से ध्यान देना है कि कहीं इनका जुगार लगके घात बढ़ तो नहीं जा रही है अगर बढ़ जा रही है तो फिर वो जो कुछ होने वाला कर लीजिए तब उनको डिसाइड करिए कि हां क्या है अगर किसी इंसान को पैचानना है ये कौन है तो उसका अफली चेहरा पहले देखिए अगर उसने नकाब पहें रखा है तो उतार के कौन है भाई फलाने एक फला अगर का हुआ था यह दिखने रहा था क्या है यह वास्तों में आप दिखने लगा यह था तो अगर अच्छा एक और बताईए यह इंटू वन अपान एक इंटू यह और प्लस वन इक्वल जीरो जीनियर एक्वेस्टन है हां या नहीं यह रहेखिक समीकरण है हां या नही नहीं बोलिए इमांदारी से बोलिए है या नहीं क्यों भई है या नहीं है एक चीज़ और समझ यह आपके किवल तीन-चार चैप्टर लाइस्ट की बचे हैं बस चैप्टर नमबर नौ से बचा है मैंने लगबग सारा मैत पढ़ा दिया सीकेंड समेस्टर का पिछली से मक्यों सीजय कोई क्या कि शाहता है कि यह डूनियर एक्वेशन है काहे को है चाचा लोग यह अक्स से एक्स कुर्ण जायागा यह बराबर 0 आएगा इसका असलीच यह आहीं है इसको रिदे करसंद है क्योंकि इसकी मैक्सिमम पावर वन है को रिदे दोरा लीजिये लगवाग पूरा कोर्स खतम हो गया है हमारी कोशिस है कि आपको बहतरीन से बहतरीन कलास मिले लेकिन आप लोग कलासों को सेयर नहीं करते हैं पता नहीं क्या कमी है हमारी तरफ से माफी चाहते हैं इसके लिए ब्यूज बहुत कम आते हैं इसलिए यूटूब पर बहुत कम टाइम दे पाते हम हमारी कोशिस है कि एक नया बैच एक बहतरीन तरीके से आपके लिए और उसी में हम लगे हैं काफी इंटरनल अपडेट कर रहे हैं और जिस दिन हो गया हम आपको दिखाएंगे तो आपको दिखाएंगे बिल्कुल दिखाएंगे तो आज वक्त इजाजत नहीं देता है इतना ही छोटी सी कलास चलेगी माफी चाहते हैं आप लोगों को यासुविधा के लिए पीछे की सारी कलास आपने देख लिया कि नहीं पहले यह बता के तो जाईए अब तक की बाइस कलास आपने देखा है कि नहीं मैं कमेंट में एक पोलिंग करवा ले रहा हूं आप लोग उसमें ओड कर दीजिए जल्दी से मैं जानना चाहता हूं कि मैंने जो पढ़ाया कि आपने सब पढ़ लिया कि नहीं क्या आपने आल 22 लाइव देखा यास या नो पोलिंग मैंने कर दिया है कमेंट बाक्स में उसमें आप सोच समझ के एक पर टिक करिए जल्दी करिए सभी फटा फट इमांदारी से कोई जानन नहीं क्या आपने इसके पीछे की सभी 22 कलास देख लिया कि नहीं हां या नहीं अगर नहीं देखा तो भईया मैं लिंक अभी कमेंट बाक्स में दे दे रहा हूं भईया बाबू देख लीजिए जरूर देख लीजि नहीं पता नहीं का है नहीं देखोगी तो मैं अभी तुरंद कमेंट बाक्स में लिंक दे रहा हूं किलिक करके तुरंद बाग के जाओ यहां से उसको देखो पहले जाके सारी कलास तुरंद जाओ खटा कर जाओ चलो आधा मिनिट बस मैं तुरंत लिंक दे रहा हूं कमेंट बाक्स में DL8 का सिकेंट समेस्टर वाला तुरंत दे रहा हूं जा करके आप भी सभी कलास देख क्या आओ तुरंत जट से जाओ फट से आओ चलो ए रुकजा भाई रुकजा सिकेंट समेस्टर एडेड निवेस्ट लिंक दे रहा हूं कमेंट बाक्स में जाना नहीं कोई तुर्चल परजा पती जी नंबर तो देखे स्क्रीन पर चल रहा है आप उस पर संपर कर सकते हैं इसके अलावा अगर कोई बात आप लोग डारेक्ट हमसे ही कहना चाहते हैं हमारे एसिस्टेंट साथियों लोग से बात नहीं करना चाहते हैं आप लोग तो फिर आप अभी नंबर ले लिजिएगा में लास्ट में दे दूंगा आप लोग डारेक्ट हमें मैसेज कर सकते हैं ठीक है आधा मिनेट रुकियेगा दे रहा हूं प्ले लिस्ट प्ले लिस्ट का लिंक मैं कमेंट में कर रहा हूं इसके अलावा हां और आप सभी पीवीर स्टडी को टेली गराम पर जरूर जोइन कर लिजिएगा ठीक है तो आप लोग इन्हें जितना भी 22 कलास है देख लिजिए धेरी धेरे एक एक कलास उसको एक्स्ट्रा देखिए साथ में जो मैं पढ़ा रहा हूं इसको भी पढ़ते चलिए इसलिए मैं इन कलासों को छोटा कर दे रहा हूं मैं इनको 20-20 मिनट पढ़ा दूँगा और जाके बाकी 20 मिनट आप उसको पढ़ लेना पुरानी वाली बराबर हो जाएगा ना बोलो सही रहेगा ना जिनका छूट गया जाके पढ़ लीजिए जिन्होंने सब देखा है उन्हें कोई दिक्कत नहीं है वो डिविजन कर लेंगे दूसरी बात कोर्स खतम हो गया कोर्स 10 दिन में खतम हो जाएगा कोई बड़ी बात कोर्स में है नहीं तंगीता कुमारी यानि कोई नहीं देखा है 30-60% लोगों ने पीछे की कलासे नहीं देखा है तो बाबू कमेंट में लिंक जा रही किलिक करके तुरंट जाके देख लो ऐसे ऐसे इस क्राल करोगे सब दिखेगा रूची गुड नाइट जी बेरी गुड नाइट दिब्या देवी जो भी नहीं देखा है मैं कमेंट में लिंक दे दे रहा हूँ उस पर क्लिक करके जाके तुरंट देख लीजिए सारे भाग देख लीजिए निवेदन है बार बार निवेदन है पढ़ना है तो देख लीजिए एक तरप से नीचे स्क्राल करते जाओगे तो उल्टा फाइट से दिखेगा 23 फिर उसके नीचे 22 होगी उसके नीचे है कई से कला से घटेंगी ऐसे से खीचते जाना इसे पटा पड़ क्लास को खूब सेर किया करिए अपने साथियों के पास अपनी उसके पास उनके पास हर जागा प्रेदिया करिए